मैं लगबग साथ दिन के लिए आपके नगर में आया और लगातर साथ दिन तक आपको व्याक्षान के माद्यम से, संबाद के माद्यम से कुछ ऐसे विश्यों पर बात करूँगा जो आपके जीवन में बहुत काम के हैं दिन बदिन आपकी अपनी जो समस्याएं हैं परेशानिया हैं उन्में उनकी बहुत सारी उप्योजिता हो सकती है आज से और लगबग साथ दिन तक लगातार जो बात में करूँगा उसकी भूमिका के मैं दो तिन आपको माहिती देना चाहता हूँ पहली माहिती तो यह कि आप सभी जानते हैं कि मैं बहुत अच्छे से मराटी भाषा नहीं बोल पाता इसलिए हिंजी मराटी मिला कर बात करूँगा जहां भी आपको समझ हुए ना आए मेरी कोई बात आप उसको तुरंद रही नोट कर सकते हैं काजच पहन लेकर आएं फिर व्याख्यात के अंत में हर दिन आदा घंटे प्रश्वत करी के लिए सकत रहेगा तो आप उसके अपनी शंका का समाधान कर सकते हैं प्रश्व को पूछ सकते हैं जो बात समझ में नहीं आई उसको किन से मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा दोसरी माइटी जो मुझे आपको देनी है depends कि आज को और फिर आगे अगले एक दिन तेम लगातार मैं आपके शरीर के स्वास पिके विश haven में बात करूँगा उसके बाद एक दिन आपसे राम कथा पर बात करूँगा एक दिन क्रश्वी कथा पर बात करूँगा और फिर भारत कथा के बारे में भी आपसे बात करूँगा लेकिन जो शुरुआत है आज से और अगले दो-तीन दिन तक वो आपके चिकित्सा और स्वास्ति के विशे में है ताकि आपकी अपने जीवन की बहुत सारी समस्या है काफी कुछ रेतीन दिन के अंदर हल हो सटी है ऐसा मेरा मानना है विश्वास है मैं वेट्टी का तुरूप से होमयोपैटी का डॉक्टर हूँ अग्यों साथ आहिंरोवेट्sy का भीत अभ्यास करता कि पिछले कई वर्षों के आहिरोवेटिक अभ्यास वेशर होमयोपैटी के अभधात जेंगता के बाएन सरभिमाहिटी जिस जिसको आप अपने घर्म घाठकर कर सकते हैं दे सकने के लिए मैं पूरी कोशिश करूगा इसलिए मेरी अहज़सभी से विलिंती है कि आप काज़च पैन लेकर बैखेंगे कॉपी या नोट मुक लेकर बैखेंगे तो आप बहुत सारी चीज़े नोट कर सकेंगे क्योंकि बाद में ये सब माहिते आपको कोई दूतरा वेक्टी देगा इसके लिए मुझे मालूम नहीं इसलिए अगर आज आप कॉपी पैन नहीं लाई हैं तो कल से लाने की कोशिक जरूर करें एक नोट बुक अपने साथ में रखें एक शोटा सा पैन रखें और आपकी जो मातरवाशा है उसमें आप स्वहम नोट कर सकते हैं जोरूरत पढ़ने पर प्रश्ण के रिए में उसे पूछ के चाहते हैं आज के विशयकी में शुरूरात करना चाहता हूँ आपके अपने जीवन का सबसे महतुपूर विशय हम सब के जीवन का सबसे महतुपूर विशय स्वास्त के बारे में चिकिप्सा के बारे में कर्देश 110 कोटी कि लोग संक्या का देश के और भारत सरकार कि बहुत बड़ा watt wallsी अ mankind सबइख्द ़ौन्ट आ लखरी हाथ गूको को एकनी एल्ग औरहे जब लिखा था उससमें स्वास्त मंत्री थी श्रिवती सुष् UP सब्सक्राइब भारत में एंटीए की सरकार चलती थी प्रदान मंत्री के उस समय मैंने स्वास्थ बंत्रा लेको दिल्ली में जो केंद्र सरकार का है एक खत लिखा था और उनको ये पुरश्टी किया था कि भारत में 110 कोटी नागरिकों की जो लोकसंक्ता है इसमें कितने को कोई भीमारी में जिनका शुरीर भी स्वास्थ है मन भी स्वास्थ है मत मस्तिश को उनका विक्दम स्क्र है और वो कह सकते हैं कि हमें कोई तकलिफ नहीं ऐसे लोगों की संक्रा पूरे भारत में कितनी है यह मैंने स्वास्थ मंत्रा लेको एक बार परश्ट में लिखकर प्रश्ट के उत्तर के रूप में लिखा गया था वो ये जो प्रश्ट आपने किया है इसमें बहुत सारी माहिती देशगर में से एकत्रित करनी पड़ी है इसलिए समय बहुत लगा तो प्रश्ण का उत्तर आया तो उसमें पता ये चला कि 110 कोटी की जो लोक संध्या है हमारे देश में इसमें से लगबद 60-70 कोटी लोग ऐसे है जो किसी न किसी बीमारी और रोग के शिकार किसी को एक रोग है, किसी को दो, किसी को ती और कई तो ऐसे भी लोग हैं जितको एक साथ बहुत सारी लोग हैं, बहुत सारी बीमारिया फिर उस प्रश्ण के दूसरे उत्तर के रूप में लिखा हुआ था पत्र में वो ये, कि लगबद भारत में 30-40 कोटी लोग ऐसे हैं जो ये माद सकते हैं कि वो स्वश्ट है, जिनका शरीर काफी ठीक है, मद्मी ठीक है, मस्पिष्ट भी ठीक है, बुद्धी भी उनकी सही जब्य काम कर रही है, वगड़ा वगड़ा अरथार, हमारे देश के यो कुछ लोग संख्या है, इसमें से 7 तका लोग संख्या, किसी नदक्सी वीमारी से ध्रशित है, कोई नदकवर नोग उनको है किसी को बाइडिकीज है तो किसी को अर्थराइटिस है किसी को ब्रॉंकाइटिस है किसी को अस्पमा है किसी को दमा है किसी को ब्रॉंकियल अस्पमा है किसी को अर्थराइटिस है किसी को रुमेजिट अर्थराइटिस है किसी को उस्कियो अर्थराइटिस है लगब 148 बिमारियां हैं जो 7 से 70 कोटी लोक संसा में फैली हुई थे इन बिमारियों पर खर्चा इतना होता है पूरे देश का एक और प्रश्ण मेंने स्वास्त मंत्राले को पूछा था तो उन्होंने अलग-अलग बिमारियों का कुछ खर्चा मुझे बताया जैसे स्वास्त वंत्राले की माहिटी के अनुसार इंदुस्ताट में दर वर्शी हर साल पच्पन लाख लोगों को हिर्वे का ओपरेशन होता है तो अगर एक ओपरेशन में 2-5 लाख रुपए का खर्चा मान लिया जाए एंगियो प्लास्टी हो या बाईपास सर्जरी हो तो एक ओसदन खर्चा अगर मान लिया जाए 2-5 लाख रुपए तो अगर आपकी हिसाब गोड़ेंगे तो पच्पन लाख में 2 लाख का गोड़ा करना पुड़ेगा और अगर ये आतरा आप निकालेंगे तो इतनी वरी रखम आती है कि कैलकुलेटर में आप लिख नहीं पाई कैलकुलेटर में मातर वारा इंक आते हैं और पच्पन लाख में 2-5 लाख के दोड़ा को करेंगे तो भारत से जादा अनताय जाते हैं एक और दूसरी माहिती भारत सरकार में 5 कोती भारत सरकार की माहिती क अनुसार 5 कोती लोग इस दोश में ऐसे हैं जनको डाइबिटीज है मद उमे शक्कर करो अगर डाइबिटीज के किसी भी साधरम मरीच को इुलाच कराते आप देखेंगे तो इंसुलिन का इंजेक्शन अगर वो लेता हो रोज तो महिने का खर्चा कम से कम 500 से 600 रुपए और साल का खर्चा ओसतन 5000 रुपए और वो डाइविजीज के मरीज को आप जानते हैं जीवन परियंत इंसुलिन लेना भी पड़ता है तो अगर वो 20 साल जिन्दा रहा तो 20 साल में 5000 का गुणा कर्मी जे और उसके बाद 5 कोटी नागरिकों के हिसाब से गुणा कर्मी जे तो 70-80,000 कोटी रुपए का पर्चने करता है इसी तरह से अगर गुड़गे दुखते हैं कमर दुखती हैं संदी बात हो गया है ऐसे मरीजों की संख्या पूरे भारत में आप जोड़ेंगे तो 10 कोटी के आसपास लिखन के इनका अगर रोज का खर्चा 20-25 रुपए से लेकर 226 रुपए तक आप मानें तो 50-70,000 कोटी रुपए इसमें खर्च होता है इसी तरह की और बीमारियों का हिसाथ बोड़ता में गया और सरकार की महिती के अनुसार अंत में मुझे पता चला कि हमारे भारत के लोगों के स्वास्त और चिकित्सा का ही खर्च एक वर्ष का 5,42,000 कोटी रुपए आपको सुनकर आश्यर होगा कि भारत सरकार का बजट भी 5,000,000 कोटी के आसपास है नागरिकों का बजट बने खर्चा एक साल का वो सरकार से भी जासती है एक साल में भारत की सरकार जो बजट बनाती है पांच लाग कोटी का है भारत के नादरिकों के चिकित्सा और स्वास्त का खर्च एक साल का पांच लाख ब्यादीस हजार कोटी रुपए आप बरसाल खर्च करते हैं लेकिन गारंटी कुछ भी नहीं है कि आप उस बीमारी से बाहर निकल आईएगे डाइपिटीस के किसी भी मरीच को कोई भी डॉक्टर ये नहीं कहता कि मैं आपको ठीक कर दोगा तो कहता है कि इंसुलिन लेते रहो जिंदगी चलाते रहो जबी इंसुलिन बंदो जाएगा तो जिंदगी भी खत्म हो जाएगा अगर गोगे दुखने वाले कमर दुखने वाले किसी मरीच से बात करो और दॉक्टर के पास जाओ तो वो भी कहेगा पेन किलर है जिंदगी बर खाते रहो जब तक आपकी जेद देती है पैसे तब तक खाते रहो नहीं तो दर्ग इतना ऐसा है नहीं हो कि आप मरने की ही प्रांपना करो कोई भी एक बीमारी में ऐसा नहीं है कि आपको कोई गारेंटी दे आपने एंडियोपलास्ती कराया है दोक्टर को आपने धायलाग रुपय दिया है तुससे पूछो को डॉक्तर गारेंटी कितनी है तो कहेगा कोई गारेंटी नहीं है कल दुबारह भी हरकäterक का सिसा है आज हैंडियोपलास्ती कराया तो दूसरा अटक है और चुछ भी डॉक्टर हूं। तो ऐसे बहुत सारे मरीज मेरे पास आते हूं, जिब को मैं देखता हूं के एक बार ने दो बार कराए, दो बार ने तीन बार कराया, फिर भी तक्लीफ वहीं की वहीं थे हैं। और बहुत तक्लीफ और परिशानी से तो कभी किसी ऑस्पिटल से आते हैं मेरे पास की राजी भई अभी आप ही हमारी कुछ मदद करो आप ही हमारे लिए कुछ रास्ता रिखा है ऐसी तक्लीफ की स्थथी संपोर भारत देश पे बनी हुई है मैं आज आपसे विनम्रता पूर्व के एक बात कहने आया हुई है कि हमारे जीवन की जितनी भी बीमारिया है तो डायदिजीज हो या गुड़गे दुखना हो कमर दुखना हो या कन्ने का अत्रास हो या मंटे का अत्रास हो यह जितनी भी बीमारिया है जिनको आप जानते हैं अपने जीवन में इन ऐसे नमवर टका बीमारिया ऐसी है नाइन्टी परसेंट बीमारिया ऐसी है जो आपकी स्वयम की गलती से होती है मात्र दस्टका बीमारियां ऐसी हैं जो दूसरे की गलती से आपको होते हैं मात्र दस्टका बीमारियां दूसरे की गलती से आपको होने वाली बीमारियों की संचा सिर्फ दस्टका है इसमें viral disease भी है bacterial disease वाइरल और bacterial disease जो होती है विशाडों और जीवाडों से होने वाली जो बीमारियां होती है उसमें आप भी गलती नहीं है वो प्रकरती का प्रकौप है उसमें आप प्थ जाते हैं तो वो हो जाती है ऐसी बीमारियों की संच्छा और दूसरों भी गलती से होने वाली बीमारियों का एक उधारन तो आप 40 गाओं में किसी सड़क पर चुपचाप जा रहे हैं पीछे से आके किसी स्कूटर वाले ने आपको टक्कर मार दी अब इसमें आपकी कोई गलती नहीं आप अपने रास्ते से चल रहे थे स्कूटर वाले का बैलेंस भिगड़ा उसने आपको टक्कर मार दी अब आपको पाओं में फ्रेक्शर हो गया या हाथ में फ्रेक्शर हो गया ये बीमारी जो आई वो दूसरे की गलती से आई इसमें आपकी गलती नहीं इसी तरह से आप अपने रास्ते से चले जा रहे हैं किसी कार वाले में आपको टक्कर मार दी तो आपको जो बीमारी आई वो दूसरे की गलती से आई इसमें आपका कोई दोश नहीं तो दूसरों की गलती से आने वाली बीमारिया जिनमें जीवानों और जुशानों वाली भी बीमारियां है अंग्रेजी में जिनको वाइरल और रेक्टिरियल डिसीज कहा जाता है उनकी संख्या और दूसरी दुर्गटनाओं से होने वाली बीमारियों की संख्या उन बीमारियों में मात्र दस्ट टका है बाखी नमबटगा बीमारियां 90% रिसी जो है वो आपकी स्वयम की गलती से होती है इसका क्या हुआ इसका सीधा वार्थी है कि हम अगर अपनी जिन्दगी में गलतीयां करना बंद कर गए हमारी पर चूख हो रही है उसको सुधारना करना उसको सुधारना सीख ले उसको ठीक कर ले तो नमबटगा बीमारियों से हमारी जिन्दगी मुख्ष हो सकती है और ये बात पिछले दस साल के अभ्यास के बात मैं बहुत दावे से कह सकता हूं कि कोई भी व्यक्ती जो आप मैंसे यहां बैखा हुआ है अपने जीवत की नवट टका बीमारियों को स्वयम ठीक कर सकता है जिसमें आपको डॉक्टर की जादा जरूरत नहीं है बस आपको थोड़ी माहिती की जुरूरत है अगर वो माहिती आपको मिल जाए तो आप स्वयम अपनी बीमारियों को चीख कर सकते हैं पड़िवार की बीमारियों को चीख कर सकते हैं आप से जो गलतिया हो रही है जिन गलतियों के कारण बीमारिया उत्पन हो रही है आप से जो चूप हो रही है जो चूपके कारण बीमारी उत्पन हो रही है वहां अगर आपने दुरुस्ती कर लिया तो जिंदगी आपकी बिना दवा खाए और बिना डॉक्टर के पास जाए बीच सकती है ऐसी गारण्टी में आपको दे सकता हुआ हमारे जीवन में सबस्त होना बहुत ही आसा कि बहुत हैं और बीमार पुलकर auक्टर के पास जाना दवाएं खाना और जिंदगी को बिताना यह सबसे मुश्किल का जहीं फिर्फ मुश्किल है तो बख़ए कारीबूर्य उसमें कष्ट तो रिखेना ना फूरी अबमस्तैन का कन दूसरा बदाख्ट यह दूसरा आप आपके जीवन से दूर हो सकें, आप अपनी गलतियों को सुधार सकें, आपके जीवन में होने वाले भूर को चूप को चीद कर सकें, इस द्रश्टी से आज, कल और पर सो टीन दिन, मैं आपसे चिकित्सा के विशे पर बात करूंगा, और इसको हमारे मित्र शरी गुलाब भा है स्वास्त कथा, मने आपके शरीर के स्वस्त रहने की कहां, कहानी या कथा, मैं आपसे कभीएगा, हमारा अपना शरीर, इसके बारे में भारत की सबसे महान चिकित्सा पद्विति आयरुवेद में, जो कहा गया है, वही बात मैं आपसे कभीएगा, आयरुवेद में सबसे नाम से तो सुना वोगा उनका नाम भागवत लिए फ़ाइवेत करते महान विट्टी हुए एक जिए चरक अगते शुषुषुष एक बागवत यह तीन महां जिए इनको ऐसा कह सकते हैं आयुर्वेट, चिकिटसाटे, ब्रह्मा, विश्णौ और महेश। जैसे हम सब मानते हैं न हमारे तीन मुख्य देवता ब्रह्मा, विश्णौ, महेश। ब्रह्मा दीने सारे जग्ती उटपत्ती कर भी विश्णौ की उसका पालन करते हैं और महेश के हाथ में संधार करने की ताकत हैं तो हम जैसे हमारे धर्म में ब्रह्मा, विश्णौ, महेश। का इस्थान देखते हैं वैसे ही आयूर्वेद चिकितसा में चरग, शुशुरुद, और बागवट्ट का इस्थान है आपके मन में एक प्रश्णा आ सकता है कि क्या चरग, शुशुरुद, और बागवट्ट के अलावा आयूर्वेद में और खोई नहीं हुआ, बहुत हुए, बहुत हुए बाव प्रकाश हुए, निगंटु हुए, काश्यक रिशी हुए, आत्रे रिशी हुए, ऐसे एक नहीं हजारों हजारों नाव लेकिन इन तीन का इस्थान सबसे उचा है, कारण क्या है? ये चरग, शुशुरुद और बागवट्ट का इस्थान सबसे उचा इसलिए है कि इन तीनों ने आयुरुवेट्ट शास्त्र की जितनी भी मूलभूत मानने काये हैं और सिध्धान्त हैं, वो सब इनों ने प्रकिपाजित की बाद के जो लोग आए, जैसे मैंने नाम लिया एक भाव प्रकाश थे, लिगन्टू थे, एक आश्यफ ते, आत्रे थे, इन लोगों ने इन तीन महान विश्यों के बनाए हुए सिध्धान्तों का बहुत बार अवलोगन किया, अब्जर्वेशन किया, किये, प्रयोग किये, परिणाम देखे और उसको फिर विश्यों करके लोगों को समझाने का काम बड़े पूमाने पर किया, लेकिन मूल सिध्धान्त और मानिताएं बनाने वाले ये तीन ही थे, चरक, शुष्रुत और बाद्वेश, चरक ने शुष्रुत में और बाद्व बाद्वट में कुई बिलाकर जो सिध्धान्त बनाएं और सुत्र लिखे उनकी संख्या 21,000 से ज्यादा है, अकेले बाद्वट रिशी ने साथ हजार से ज्यादा सुत्र लिखे हैं, शुरुक लिखे, और ये सभी शुष्रुक और सुत्र आप सब के जीवन के बहौत मैं ऐसे सुत्र बताने की कोशिश करूँगा, जो आपके जीवन में हमेशा काम आए, आयूर्वेद चिकित्सा का सबसे प्रथम सुत्र है, जो प्रथम श्लोक है, और ये है कि आपका जीवन सुखी हो, निरोगी हो, और लंबी आयू हो आपकी, ये ऐसी भावना के साथ आय सुत्र मिखी है, आपने कभी-कभी सुना होगा, कभी शाहिद आपस में चर्चा भी की होगी, एक सुत्र अक्सर हमारे मुझ से निकलता है, श्लोक हमारे मुझ से निकलता है, सर्वे भवन्त सुखने, सर्वे संत निरामया, सर्वे भद्रान पश्वन्तु, मा कश्चिक सर्वे भवन्त सुखने, मने सब सुखी हो जाएं, सर्वे संत निरामया, सब निरोगी हों, सब निरोगी हों, ये जो कल्पना है और ये जो भावना है, ये दुनिया के किसी भी दूसरे शास्त्र में नहीं है, सिर्फ आयरुएट में, आज तक ऐसा कोई सूत्र, कोई लिख सुखने वाला नहीं आया, जिसकी भाव ऐसी हो, कि सब सुखी हो, सब निरोगी हो, कहीं भी नहीं है, अगर आप ध्यान से धूबने की कोशिश करेंगे, तो आईरुवेट को छोड़ कर, दुनिया की किसी भी पहत्ति में नहीं है, एक ही सूत्र, सरवे भवन्त सुखने, निरोगी हो जाएं, यह हम ईश्वर से ब्लापना कर रहे हैं, आयूरुवेट में से निकला हुआ है, तो अगर सब सुखी हो, सब निरोगी हो, तो इसी के लिए आयूरुवेट की लचना की गई है, आयूरु माने आयू, और वेद माने ज्ञान, आपकी लंबी आयू हो, न निरोगी हो, लंबी हो, सुखी हो आपका जीवन, इसके लिए कुछ ऐसी माहिक्ति उनमें दे गई है, जिसको हर व्यक्ति अगर अपके जीवत में पालन करे, तो उसको जीवन भर ही कोई रोग ना आयूरु जब इनके शास्त्रों का अभ्यास कर रहा हूं पिछले कुछ व काश्य अप्रशी 148 वर्ष जीवित रहे, खुद बागवाट का आयू, 127-128 साल का रहा, शुश्रुद का लगवग 132 साल का आयू, चरख का लगवग 136-137 साल का आयू, और हैरानी की बादी है कि 120-125-130-135-140 वर्ष का वए और बिना किसी रोग के, सम्पूर निरोगी, तभी कोई आउशदी लेने की ज़रूरत ना पड़े, ऐसा जीवन और ऐसा शरीप, ये सब लोगों ने अपना जीवन बिटाया, और उन्होंने अपने जीवन पर जो कुछ अब्जर्वेशन किये, जो परिनाम उन्होंने देखे, जो कुछ उन्होंने सीखा, वही उन्होंने फिर सूत्रों में लिखा, भागवत रिखी तो एक जगे लिखते हैं, कि मैंने कोई भी सूत्र लिखा है, कोई भी श्रोग लिखा है, उसके पहले बार-बार उसका अब्जर्वेशन किया है, बार-बार उसको चरखने का काम किया, लगातार उब्जर्वेशन में से जो निकलता है उसी को विज्जान किया, साइन्स भी वही होता है, तो इन महान लोगों के जीवन में से उन्होंने जो कुछ निचोड निखाला वो सूत्रों के रूप में शास्त्र में लिख दिया उसी को आयरुवेट के शास्त्र के नाम से जाना जाता है चरक विश्टी ने एक शास्त्र लिखा जिसका नाम है चरक सहिता शुष्षृत जी ने लिखिया उसका नाम शुष्षृत सही था बागवक्ति जी ने लिखा दो शास्त्र लिखे उन्हों ने एक का नाम अश्टांग जिर्दयप दूसरे का नाम अश्टांग संग्रहां फिर आत्रे ने काश्यम ने लिगंटू ने भाव प्रकाश ने अपने अपने अलग-अलग शास्त्र लिखे इन सभी शास्त्रों को पिछले आप दस वर्शों से लगातार अभ्यास करते करते हैं मैंने इसमें से कुछ सूत्र कुछ श्लोग निकाले जो साधारण मनुष्य के जीवन में आपके जीवन में मेरे जीवन में हम सभी के जीवन में बहुत मदद कर सकते हैं संपूर जीवन को निरोगी बनाने में निरामय बनाने में वो सूत्र वो श्लोग मैं आज कन परपर सूं तीन दिल लगाता आपको बताओं और चौद्धे दिल इन सूत्र और श्लोग पर आधालिक चिकितसा आप कैसे कर सकते हैं अपनी जिन्दगी की उसके बारे में कुछ महिती दो आज मैं आपको कुछ ऐसी महिती देता हूँ कि जो इन तीनों महान लोगों की तीनों महान से मतलब भागवट चरफ और शुष्टू तीनों ने जिन बातों को सबसे ज़्यादा महत दिया है तीनों ने जिन सूत्रों को श्ट्रों को सबसे ज़्यादा आधार भूत माना है ऐ आज में आपको इसके आज के जयख्वान मादूंगा सबसे अधार पीलों रिश्वी कहते हैं कि शरीर निरोगी लेना चाहिए और अगर शरीर आपका निरोगी है स्वस्थ है तो आपका जीवन बहुत सुखिए हो अगर आपका जीवन सुखिए तो आप दूसरों को सुख दे सकते हैं, और अगर आपका जीवन सुखी नहीं है, तो आप किसी को सुख नहीं दे सकते हैं, यह सामनिम सिध्धान है, कि आप अगर स्वयम दुखी है, तो दूसरे को सुख नहीं दे सकते हैं, और अगर आप स्वयम सुखी है, तो दूसरे को सुख की जो परिभाशा है वो हमारे अपने जीवन में आज के हिसाब से थोड़ी दिन है हम सब आज सुख की परिभाशा करते हैं वो कैसे कारवस गाड़ी है क्या पेर कंडिशनर है क्या बड़ा मंगला है क्या अच्छा बेंग बैलेंस है क्या कोड़ी गोटी रुपए है क्या पहनने को अच्छे कपड़े है क्या आदी आजी ये सब चीज़ों को देखकर हम सुख की परिभाशा तै करते हैं लेकिन मागवच रिष्टी कहते हैं कि ये हम गाड़ी होना बंगला होना एसी होना कुलर होना या माइक्रोगेम उबन होना ये सुविधाएं हैं सुख नहीं ये सुविधाएं तो हैं गाड़ी सुविधा है लेकिन जरूरी नहीं है कि उसमें से सुख मिले एसी सुविधा है लेकिन जरूरी नहीं है कि उसमें से आपको सुख मिले बहुत बड़ा बंगला होना यह सुविधा की बात है लेकिन जरूरी नहीं है कि सुख में ले वैं ऐसे बहुत सारे केश्टेंज को जानता हूं वरीजों को जानता हूं जो मेरे पास किसा के लिए आते हैं सब्सक्राब अनके गर मैं एक एक गादी एक एक व्रूपई की है और मुझे दवा ऑनागते हैं नीद दाने कि को महीं करते हैं एक लाग census कि घुदी여 भाजी कि आपको दिस विए तूब quiet कि नहीं आती नाथि रात पर नरि श कपर सश्ट ने रहते हैं कंपोस की गोलिया खाते हैं एक से नीब नहीं आती तो दो खाते हैं दो से नहीं आती तीन खाते हैं तीन से नहीं आती तो चार भी खाते हैं पिर कहते हैं सबेरे तीन बत जाते हैं तब थोड़ी गेर के लिए नीद आती है एक लाख रुपई की गादी है एक और वो जापांग से लाई हुई है नीद नहीं आती तो वो जो एक लाख रुपई की गादी है वो सुधा तो है लेकिन अगर उस पर नीद नहीं आती है तो उसमें सुख नहीं है उससे अच्छा ये है कि किसी के पास एक लाख की भी गादी नहीं है ऐसे ही जमीन तो सो जाता है लेकिन रात भर उसको साथ घंटे अच्छी जोब होती है तो उसको सुख है उसके पास सुविधा नहीं लेकिन सुख है अच्छी जोब का नीद का सुख उसके पास है हम अपनी जित्गी में सुविधाओं को वो सुख से अलग करना सीख लें तो बहुत अच्छा होगा हमने आजकल सुविधाओं में सुख ढूंता करूं किया है वो नहीं मिलता है सुख जो है मन और शरीर की एक विशेश अवस्था है जो बिना सुविधाओं की भी हो सकती है में ऐसे एक नहीं आपको सेख़ो अधारन रे सकता हूँ मेरे पास कई ऐसे लोग हैं जिनके पास 35 लाख रुपए की गाड़ी है उसमें वो सबेरे से शाम तक चलते हैं लेकिन मंट्चे का क्राफ इतना जबर्ज़क्त है कि आप दिन परिशान रेते हैं अब 35 लाख की गाड़ी उन्होंने लाई है सिर्फ इसलिए कि कमर को थोड़ा भी जट्टा ना लगे फिर भी उनके मंके का क्राफ जाता नहीं है तो 35 लाख की गाड़ी सुविधा तो है सुख नहीं और उससे ज़्यादा अच्छा ये पास ऐसे भी मरीज है जो मजदूरी करते हैं बेली थेला चलाते हैं मजदूरी करते हैं और कम से कम पीठ पर सौसो किलो वजन के दिज़ बर में पचास ताग बोरे जर से उदर ले जाके रखते हैं उनको कोई मनके का प्रास नहीं है उनके पास सुविधा नहीं है लेकिन सुख है बिना मनके के प्रास के उनका जीवन है तो हम इस बात को ज्यान से समझ लें कि सुविधा बहुत हो गर में जरूरी नहीं है कि सुख आजाए सुख आएगा तब जब आप निरोगी होंगे तब आपके शरीर को कोई प्रास नहीं, कोई रोग नहीं, कोई आपको तकलीफ नहीं, मन में, तन में, शरीर में, मस्तिश्क में, बुद्धी में, सब तरफ से निर्मन और मिरा में जीवन हैं, बले आपके पास पैसा नहों, तो आप सबसे सुखी विप्ति होंगे यह आयुरुवेट की परिभाशा है तो आयुरुवेट यह कहता है कि आप सुखी हो निरोगी हो निरोगी होने के बाद ही आपको सुख मिलेगा तो निरोगी होने के लिए आयुरुवेट ने बहुत सारे सूत्र दिये हैं बहुत सारे श्ल आई रुमेट की तरफ से और आप अपनी जिन्दगी की छोती-छोती गलतियां भून या चूक जो माप कर दे या उनको छीक कर ले या उनका कोई करेक्शन कर ले तो भी मैं आपको गारेंटी देता हूं कि आपका जीवन निरोगी होगा, निरामय होगा और आप बहुत अच्छा जीवन बिताएंगे, लंबी उम्र पाएंगे और दूसरों को भी ये ग्यान देकर सुखी बनाएंगे क्या है वो छोगी चोटी सी बातें जो सुत्र के रूप में अगर वेद की अलेगलेक शास्त्रों में लिखी गई है, मैं आपको आज इनको कहना चाहता हूं सबसे पहला सुत्र, अगर आपके पास काज़ पहन है तो जरूर लिख लीजे, नहीं है तो दिमास कोई लिख लीजे, ये आपका मस्तिश्क है ना, ये कम्प्यूटर से भी जादा सुखा, कम्प्यूटर कही बार गरबर कर देता है, वाइरस आजाता है तो सब कि उसमें से चला जाता, इस मस्तिश्क मैं से नहीं जाएगा, अगर ठीक से सुनेंगे, ध्यान से सुनेंगे, तो मस्तिश्क पही नोट हो जाएगा, कल ये रात को घर जाके काज़ पहले इस नहीं से लिख लीजेगा, पहला सुत्र, जीवन को निरोगी रखना है, निरामय रखना है, तो अपने शरीर का ध्यान जिरा करें, आपका शरीर, आपका शरीर उस पर थोड़ा ध्यान दीजिए, और ये बताईए कि आपके शरीर का सबसे महतुपूर भाग कौन सा है, अंगों की बात नहीं कर रहा हूं, अंगों रुपांग को छोड़ दीजिए, कोई कहेगा हिरने ब इसकी बात नहीं कर रहा हूं, शरीर के अगर दो-तीन हिस्से करना हो, नीचे का एक हिस्सा, मद्य का एक हिस्सा और उपर का हिस्सा, इसमें से बता दीजिए कौन सा समय तुपूर है, जी, उपर का मस्तिश, ये सबसे महतुपूर है, आप मानते हैं सब लोग, मस्तिश की सबसे महतुपूर है, बिल्कुल नहीं है जी, पेट, आपके शरीर का जो मत्य भाग है, यही सबसे जादा महतुपूर है, अगर ये ठीक से ना चले, तो मस्तिश भी नहीं चलेगा, मस्तिश को चलाने के लिए उर्जा चाहिए, उर्जा देने का काम को पेट ही करता है, शरीर के सारे अंगों को, शरीर के सारे उपांगों को उर्जा देने का काम, इनर्जी देने का काम पेट करता है, शरीर का पद्जभाग करता है, ये पेट ना हो, तो आपके शरीर में र जब सब्सक्राइब और लिए उतना बवंकराइब निगहें कर लिए तो पूरा शरीर आपका ठीक रहने वाला है पूरा शरीर ठीक रहने वाला है अब मद्धिका भाग आपका सबसे महत्युपूर्ण है यह अगर आपके समझ में आजाए क्योंकि हम जो कुछ भी खाते हैं वो पेट में ही जाता है पेट में से उसका पाचन होता है पाचन होने के बाद उसमें से रेक्ट बनता है मास बनता है मज्जा बनती है वीरी बनता है उसी में से शरीर के लिए पोशकत्त्त मिलते हैं अंग्रेजीव जिनको माइक्रो म्यूट्रियंस दोते हैं उनी पोशकत्त की ताकत से शरीर के बिमिन्द तरह के हार्मोंस बनते हैं जिससे मस्तिष्पी चलता है बाती सब कुछ ठीक ठीक चलता है कि इसलिए ध्यान देने की बात यह है कि हमारे शरीर का सबसे महत्वपूर भाट जो है वो मतिभाग है इस पर हमेशा ध्यान रखिए पेट आपका सबसे महत्वपूर है क्योंकि जो कुछ आप खाएंगे तो पेट में जाएगा पेट में जाके उसका पाचन होना है पाचन होने के बाद ही सब कुछ आगे बगना है तो इसका अर्थ यह हुआ कि हम जो कुछ भी खाएं वो ठीक से पाचन हो यह हमें ध्यान देने की ज़रूरत है अगर आप खा रहे हैं और उसका पाचन नहों तो खाना बेकार है कितना भी अच्छा है आप जो कुछ भी खा रहे हैं अगर ठीक से पाचन नहीं होता तो कितना भी अच्छा खाना है वो करोर रुपय का हो या दस करोर रुपय का बिल्कुल बेकार और इसके विप्रीद आप जो कुछ भी खा रहे हैं अगर ठीक से पाचन होता है तो भले कितना ही सस्ता हो वो सबसे अच्छा है तो खाना सस्ता है या महेंगा इसमें मत फस्ये खाना पाचन हो रहा है या नहीं इसका ध्याद दीजिए अगर आप कुछ भी खाएं और आपको ठीक से पाचन हो जाएं तो आप बहुत दुरुस्त और पंदुरुस्त रहने वाले और जो आप ठीक से पचा नहीं पाएं भले ही कुछ भी खाएं तो जिन्दगी भर बीमार रहने वाले से तो आप अपने शरीर के बद्यभाद जिसको हम पेट कहते हैं इस पर ध्यान देंगे मराठी में शाहिद पोट कहते हैं हुंडी में पेट कहते हैं इस पर अगर ध्यान देंगे तो जीवन आपका बहुत आसान सुखी नेरोगी और आगे लग बढ़ाने वाला होगा आयुष्ट बढ़ाने वाला होगा अब हमारा पेट ठीक रहे इसका मने जो कुछ भी कहें उसका ठीक से पाचन हो जाए इस द्रश्टी से आयुर्वेन में कई सूत्र लिखे चरक रिशी ने लिखे बागवट् क्योंने लिखे उनमें से जो कॉमन हैं जो मैं आपको बता हूँ हम पहले एक छोटा सा उधारन हैं तो हमको समझ में आए आपको ऐसी एक बात मैं आपसे बोलता आप सभी माता हैं यहां बैठी नसोई गर में स्वयम्पाक घर में आप लियमित रूच से काम करते हैं आपके पास अगर दूद है और आपके पास चावल दी और खीर बन दूद भी है चावल दी लेकिन अग्द नहीं अग्नी नहीं तो खीर बन सकती है इसी तरीके से आपके पास पानी बहुत अच्छा है चावल भी बहुत अच्छा है अगनी नहीं है भात पकेगा नहीं मैं आपके धियान माना चाहता हूं कि स्वेम पाक घर सबसे महत्भ्हों जो अगनी नहीं है अगर स्वेम पाक घर मैं अगनी नहीं राकि सब कुछ है तो स्वयम पाग घर किसी काम का नहीं है कुछ भी आप नहीं बना सकते आप इस बात को अगर ठीक से समझ ले कि स्वयम पाग घर में कुछ भी खाना बनाना हो दोजन पकाना हो तो अगनी सबसे आपश्चक तक तो है अगर ये बात आपको समझ में आती है तो आपके शरीर के लिए भी बात बहुत आसान से समझने आएगी कि जो अगनी स्वयमपाद घर के लिए सबसे महत्वों है वही अगनी आपके पोट के लिए भी सबसे महत्वों है अगर आपके पोट में अगनी नहीं है तो आप कुछ भी खाईए, कभी भी नहीं पचेगा स्वयंपा घर में अगनी नहीं है तो कुछ भी लाईए, कभी भी भोजन नहीं बनेगा तो जैसे स्वयंपा घर की अगनी महत्वपोन है ऐसे ही पोट की अगनी महत्वपोन है अगर आपके कोट में बराबर अगनी है तो आपको भोजन बहुत अच्छे से पक्चेगा और भोजन पक्चेगा तो मैंने आपसे कहा कि उसी मेंसे मास, मज्जा, रख, वीर, मल, मूत्र और उसके जो सुख्षों पोशक्तत को सब उसी मेंसे बनेगा अब जो शरीर के कामका है, वो शरीर में रह जाएगा और जो बिकार है, वो शरीर से निकल जाएगा आपके शरीर के जो कामका नहीं है, वो मल है और मूत्र है तो वो मल और मूत्र तो निकल जाएगा बाकि जो कुछ है वो शरीर के कामदा है तो शरीर में रह जाएगा अब आप ध्यान दीजिए इस बात पर के हमारे शरीर में पेट इस्थान, मद्दिस्थान सबसे महत्व हूँ और इस मद्दिस्थान में वो इस्थान जहां भोजन पच्चता है वो और भी ज़्यादा महत्व हूँ और जहां भोजन पच्चता है उसमें अगनी अगर है तब तो सबसे ज़्यादा महत्व हूँ जैसे आप दूद में चावरी मिलागर अगनी पर रखते हैं और थोड़ी देर में खीर तयार हो जाते है आप कुछ भी खाइए आगनी उसको आगे के रूंप में लेके जाएगी पहले क्या होता है आप कुछ भी खाते हैं तो वो सब कुछ पेस्ट में बदलता है पेस्ट का तरीका आपने देख भा है पेस्ट मने ना तो सॉलिड है और ना तो लिक्विड है ना तो द्रव रूप है ना तो ठोस रूप है द्रव और ठोस के बीच की अवस्था है जिसको हम पेस्ट कहते हैं हमने कुछ भी खाया तो वह पहले पेस्ट में बदलता है और पेस्ट थोड़ी देर के बाद रस में बदलता है और रस के आगे की जो इस्थिति है फिर वह सब है जो मैं आपको बार बार कह रहा हूं मास मज्जारक तबीर मल मूत्र ये सब उसी के आगे आगे निकलता है तो आपने कुछ खाया है वो आपके पेट में जाए ठीक रूप से पचे और पचने के बाद उसमें से मास मज्जारक तबीर मल मूत्र सम्यक मात्रा में बने माने जितनी जरूरत है उतना उतनी मात्रा में बने तो जीवन परियंता बिना किसी रोक के निरोगी रहते हुए अपने जीवन को बिताएंगे आयुष्य आपका बहुत अच्छा होगा यह सूप्र है अब इस सूप्र के लिए बागवत्र विश्टी ने सबसे ज्यादा मेहनत करके खोच किया है सबसे ज्यादा बागवत्र विश्टी ने इस एक छोटी सी बात पर कि हम जो कुछ भी खा सकते हैं खाने केब ऊसका जो पांचन होता है फाचन के बार्ग वा खर्याएं मैं सबसे ज्यादाम इस लिए उनके शास्त्र जिसका नाम होजे कि उस TOP तो दो तीन सूत्र बताता है, कि आप वो खा रहे हैं, वो ठीक से पचना चाहिए, उसके लिए अगनी प्रदीत थोनी चाहिए, इसके लिए सूत्र है, सूत्र क्या है? आपकी अगर पेट में अगनी अक्षे से प्रदीत हो रही है, आप वो कुछ भी खा रहे हैं, अक्षे से तो है जिन से अगली बादित हो सकती है अब मैं आपसे एक सरन प्रश्ण पूछू तो आपको तुरं दिये ध्यान में आएगा आपके स्वेंपा गर में आपने भोजन बनाना है पानली के खीर बनानी है आपने गूत और चावन दोनों मिलाकर रख दिया आपकी गैस जल रही है बर्नर ऑन है और वो फीर बन रही है आग्शन को जंटे हुए पानी डाल दो आप की फीर पक रही है आ जल रही इस बर्नर को पानी डाल है ऐजा होगा दूंश्च ऑर फिर पके सिर्वान कई में मैं पनृ डाल सिस्का और कर सण्यक्स लुर्ट सर onion अगनी तक्त्व का पानी के साथ दुश्मनी है अगर अगनी के उपर पानी चोडेंगे तो अगनी शांत हो जाएगी तो खीर नहीं बनेगी तो चावल और दूद दोनुद खाने लायक नहीं रगेगा खीर बने तो चावल और दूद खाने के योग ये होगा घीर बनेगी ही नहीं तो चावल भी खाने लाइब नहीं दूद भी पीने लाइब मे इसका महझत उच्पा बात जो समझने का आप हूँ यह कि अदमी तप्तु के ऊपर पानी ना आ जाए इसका ध्यान हम रखते हैं कि नहीं स्वाइन पाट जर्मन अगर ये ध्यान आप रोज रखते हैं तो पोट में क्यों नहीं रखते इस तद्यान आप बुलेगे जी हम क्या गलत करते हैं पोट में आप गलत ये करते हैं कि आपने भोजन किया भोजन करने के बाद उसको पाचन होना है पाचन होने के लिए अगनी प्रदीफ होगी जैसे आपने भोजन किया पिर गट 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 लोटे पर लोटा पानी पिना शुरू कर दिया अब क्या होगा अगनी बुझेगी क्योंकि पानी और अगनी की दुश्मनी है अब लोटे पे लोटा पानी पीते जाएंगे तो अगनी तो बुझ गई अब भोजन कैसे पचेगा स्वाइब पाद गर में भोजन कैसे बनेगा अगर अगनी बुझ गई पानी डाल दिया तो वहाँ जो इस्तिती है वोई फोट में हो जाएंगे और अगर भोजन नहीं पचेगा तो फिर क्या करेगा सरेगा और सरा हुआ भोजन बागवत विशी के अनुसार एक सौतीन लोग पैदा करेगा एक नहीं एक सौतीन मतलब सीजी से बात यह है कि जो लोग भोजन के बाद गड़ट लोटे पर लोटा पानी सीएंगे उनको जिन्दगी में एक सौतीन लोग जरूर आएंगे अगे एक सौतीन लोग आएंगे तो डॉक्टर के तो मजे आएंगे और आपके घर का पैसा जाएगा आप रोट पती हो जाएंगे डॉक्टर करोड पती हो जाएगा यह एक सौतीन लोग कौन कौन से आएंगे उनकी सूची है बागवत्य सहिता इसका नाम है अश्टांग हिर्दयम उसमें पूरी सूची है कि जो लोग भोज़क के बाद गड़ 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 पानी पीते हैं उनको एक सौतीन रोग कौन कौन से आते हैं सबसे पहला रोग पेट में जलन होना जिसको आप कहते हैं ऐसीडिटी जो लोग भी खाने के तुरन बाद पानी पीते हैं अज नहीं तो कल नहीं तो परसों जो साल बाद पात साल होने ही वाली है एसीडिटी तो होने ही है पेट में जलन तो होने ही वाली है और ये पेट की जलन आगे बढ़ते बढ़ते छाती तक आती है पिर छाती में जलन और आगे बढ़ते तो गले में जलन इसी को यहां बुर्खे में जलन पूरा शरीर में आग दी आग आग और यह अगर आग पहल गई तो पित बिगड़ता है और पित बिगड़े तो शरी में बिगड़ता है और शरी बिगड़े जिन्दगी बिगड़ती है इसलिए ध्यान इस बात को भीना है कि सुयम पाँ घर में दूध और चावल को पकाते समय आग का जलना बहुत जरूरी है ऐसे ही हमारे श्रीर में खाना खाने के बाद आग का जलना बहुत जरूरी है ताकि भोजन ठीक से पके इसके लिए पानी का और आपका मेल नहीं है तो मतलब सिधासा यह है कि खाना खाने के बाद पानी मत दो बागवट रिशी सुत्र को संस्कृत में कहते है भोजनांते विशमवारी भोजन के अंत में पानी पीना विश पीने के जैसा है विश माने जहर जो लोग खाना खाने के बाद पानी पीते है बागवट कहते हैं कि वो जान लें कि जहर पी रहे है और यह जहर उनको जिन्दगी में इतना प्राज देने वाला है इतनी तकलीव देने वाला है जिसकी वो खूद कल्पना उस समय नहीं कर पाते जिस समय वो पानी पूते। मैंने वो सूची पढ़ी रागवाट रिश्वी के लिखे हुई तो उसमें ऐसे विदी माने पेट की जलन पहले नंबर पर है और आखरी नंबर पर उसमें जो भीमारी है वो है कैंसर। माने पेट की जलन से जो शुरू हुआ तो वो कैंसर तक जा सकता है। माने पेट का कैंसर भी आपको हो सकता है। अगर खाने खाने के बाद पानी पीना आपका है तो और बीच में तो सब बीमारियां बसी परी होई है। तो यहां से आज से बाद शुरू होती है कि आप अपनी जिंदगी में एक छोटी से चूप कर रहे हैं। तो बनकर दुआस के बोजन के बाद पानी नहीं पीना है। बोजन के बाद कभी भी पानी मत पीजिए। बोजन के बाद पानी अगर पीएंगे तो तैयार रहे हैं एक सोतीन रोग आएंगे। उन मैंसे कई रोग हैं जो आपके गुड़ों के तरास से संबंदित होंगे, पेट से संबंदित होंगे, रक्त से संबंदित होंगे, जीरी से संबंदित हो सकते हैं, मस्तिष्टी से संबंदित हो सकते हैं, कई तरह की बीमारिया, जो पित्प के बिगलने से हो जाते हैं। मतलब यह है कि खाने के बाद अगनी को जलने दीजिए पानी गिरातर शांत मत करें अब मैं आपको एक और उधारन दीता हूं तो जल्दी से आपको इस पाद समझने आए आपने पशुओं को देखा पशुओं को जानवरों को गाए को मशी को गधे को घोड़े को बैल को इन सब को आपने देखा है अच्छे सा देखा है आप देखिए कि कौन सा पशुओं है जो खाना खाने के तुरन पाद पानी पीता है नाम बताएगे किसी एक का कभी गाय को देखा खाना खाते ही पानी पी लेती है वशी को देखा मशी को मशी सबसे मूर्ख मानी जाती है सबसे मूर्ख उसको भी इतनी अकल है कि वो बोजन के बाद पानी नहीं पीती है मैंने देखा है वमशी सुबें सुबें ठाना ठाती है छे वजे summer और पानी ग्यारे वजें 12 मुजेी ही पिटी है मैंने खाना खाने के चार पास बात पानी पिटीएằं मशी इसको भी इतने हखल है मनश्चो को नहीं है मनकी मशी से भी गया हुग कुटे को देखे, मशी को देखे, गाय को देखे, बैरी को देखे, गधे को देखे, घोडे को देखे, हत्ती को देखे, किसी भी जानवर को देखे भोजन करने के साथ कोई भी जानवर पानी नहीं पीता कम से कम चार पास अधिक से अधिक पाँच पास के बाद ही सब जानवर पाने पीटे हैं इसलिए किसी भी जानवर को बुर्गे का तरास नहीं होता किसी भी मश्री को डाइवचीज नहीं होती किसी भी बैन को मन के का तरास नहीं होता सुनाए बैल, एक दिन मैं तीन तन बोजन लेके जाता है, तीन हजार किलो, और कम से कम साट किलों की जब चलता है, किसी भी बैल को आज तक नहीं सुना कि मन के कत्रास हो गया, और ये मनुष्ट दस किलों का एक पोता उठाए, तो मन के कत्रास हो जाए, नाइविटीस हो अस्थमा हो जाए, 148 रोगों की लिस्ट है, जो कभी भी हो जाए, तो मुझे बागवट रिशी के ये सुत्र को आपके ध्यान में लाना है, बागवट रिशी कहते हैं, भोजन आंते विशमवारी, भोजन के अंत में पानी पीना, तो जहर पीने के जैसा है, विश पीने के जैसा है, मतलब मेरा आपको एक छोटी सी सूचना है, कि बोजन के बाद पानी मत्री हो, तो क्या होगा, आप जो मुझ भी खाएंगे, अगली प्रदी भोगी, अगली से उसका पाचन हो जाएगा, पाचन के बाद उसमें से मास मज्जा रट्वीर मलमूत्र ठीक से बन जाएगा, इसलिए बोजन के बाद पानी मत्री हो, तो आप पूछेंगे कब तक नहीं के, पशू तो चार घंते नहीं के चार पास, आप, अभी मैं आपको एक साथ हिमाई के दे ले तो फिर आप तरह कर सकते हैं कि कि फितने घंते बाद के हैं, हम जो कुछ भी खाते हैं, म ना तो थोस है, बीच की अवस्ता है, ना तो सॉलिड है, ना तो मिक्विड है, बीच की अवस्ता पेस है, तो जो कुछ भी खाया, वो पेस्ट में बदलता है, इसको लगपद एक तास लगता है, और पेस्ट के बाद अगला जो चरन है, वो है रस बनने का, पहले पेस्ट भोजन फिर बात नरस में बदलता है और रस बदले का जो समय है वो एक तास से शुरू होता है और दो तास तक चलता है आप जानते हैं कोई भी छीज रस बने तो उसमें पानी का होना आवशत है नहीं तो रस नहीं होगा तो जब भोजन रस बनना शुरूँ करता है उस समय पानी पेना सबसे अच्छा होता है तो कम से कम एक तास बाद जास्ती से जास्ती दो तास बाद पानी पेना आप बोलें यह अरे यह कैसे होने वाला है हमारी तो आज़र ठोड़ी ओड़ी है बहुत लोगों को मैंने देखा है कि भोजन कम पानी जादा पीते हैं एक लोटा नहीं दो दो लोटा लगता है उनको, तीर तीर लोटा लगता है यह आदब पदलनी पड़ेगी, नहीं तो आप स्वस्थ नहीं रहे सकते अगर आपको स्वस्थ होना है पेट के रूगों से मुक्ती पानी है तो भोजन के बाद पानी पीना तो बन करना ही पड़ेगा तो आप यह पूछ सकते हैं कि कुछ और पी सकते हैं क्या कुछ और पी सकते हैं बागवत विश्वी ने एक सूत्र लिखा उसमें पहला सूत्र तो यह भोजनांते से शम्मारी भोजन के अंद में पानी पीना विश्वीने के बराबर है मने पानी मत पियो एक पास से देड़ पास के बीच में पानी पियो दूसरी बात उन्होंने यह लिखी है कि अगर कि थी फल्का रस पीशाय पानी नहीं पीशाय पाक पीशाय है अब आपकी मनत तुरंत एक प्रश्णा है इस आप पीशक्टे में पानी पानी क्यों नहीं पी सकते ताक में भी तो पानी ही है और दूद में भी तो पानी ही है और रस में तो पानी ही पानी है तो रस पी सकते हैं ताक पी सकते हैं दूद पी सकते हैं तो पानी क्यों नहीं पी सकते हैं इसका उत्तर मैं, सरल तरिए से देता और. आपने कोई फिल्म का गीत सुना, मुझे फिल्म का नाम याद में इह पानी तेहल रेज पांई तेरा रन्थ कैसा? जूस्वन मिला दूर उस जिस हैं уже, यह न यह वी मैं आपके शरीकि फिलस्फुथी है. पानी ने पानी तेरा रंग कैसा, रंग से मतलब गुण उसके गुण कैसे हैं पानी के पानी पे अपने गुण कुछ भी नहीं है जिस चीज में आप मिला देते हो वैसा ही है पानी को दही में मिलाया, ताथ बनेगी तो उसमें पानी का गोर नहीं आएगा, दही का आएगा पानी को दूद में मिलाया, तो पानी में पानी का गोर नहीं आएगा, दूद का गोर नहीं आएगा अगर आम का रस निकाला आम में और उसमें पानी मिलाया तो उसमें पानी का गुर्ण नहीं आएगा आम का गुर्ण नहीं आएगा संद्रे का रस निकाला उसमें पानी मिला गिया तो पानी नहीं रहेगा वो संद्रे का गुर्ण उस पानी में आजए तो पानी पीने का तो निशेद है लेकिन रस पी सकते क्योंकि रस में जो पानी है वो फल के गुड़ो वाला है पाक में जो पानी है वो दही के गुड़ो वाला है दूद में जो पानी है वो दूद के गुड़ो वाला है को आप गोजन के बाद अगर कुछ पीना चाहते हैं तो तीन चीजों का आपको पर्मिशन है आप या तो रस पीजिए या तो भूट पीजिए और या तो पाफ पीजिए पाने में पीज़े पाने कप पिना है कम से कम एक टास 30 फिनेट के बाद पानी पीज़े दोड़ टास के बाद पानी पीज़े अब चलेगा पिर कुछ लोग कहेंगे गले में भस गया तो बोजन गले में फस गया तो बोजन गले में कप फसता है इसके लिए भी एक कारण है अगर आप बोजन जल्दी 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 खाएंगे तो जरूर गले में फसेगा लेकिन धीरे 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 खाएंगे कभी भी नहीं फसेगा मरागी में एक वो सूतरा ना सावकाश गया, हरू-हरू गया, ये तो बहुत बड़ा सूत्र है, जिस महाद्व्यक्ति ने ये सूतर मरागी में लिखा, उसको मैं बंदन करता हूँ, उसने बागवत सहिता का सारा निचोड एक सूत्र में लिख दिया सावकाश गिया बडू हरू गिया बागवत निश्वी को ये बताने में साथ हजार सूत्र लगे और जिस मराधी महान व्यक्ति ने ये लिख दिया सावकाश गिया बडू हरू गिया वो जरूर बान घट का पक्का चेला रहा होगा गुरू की सब माहिती लेके उसने एक सुत्रमन लिखिया धीरे धीरे खाओ जल्दी जल्दी मत करो तो जल्दी जल्दी नहीं करोगे तो गले में नहीं फसेगा तो कोई लिमिट होगी कोई मिनीमम कोई मैक्सिमम तो इसको लिमिट में बहुत अच्छा एक सूत्र में आपको बताता कितना धीरे खाना आप सब के लिए अपना अपना समय बोजन का निकालना हैं तो एक सरल सूत्र बताता आज रापको नहीं को कल सुबह आप अपने घर में आरसे के सामने खड़े हो जो और मुझ को लिए औ कर अपने दात पिनिगे फौर के घर जावे आरसा लगा है उसके सामने खड़े होकर मूख खोलकर अपने दात गिनिए आपके चितने डात हैं तो आक भूच कहेंगे 22 कोई कह बातीस कोई कहhen गाे अथाइस और ऑछ पाटइस ऐसे सब के अलग अलग होगे जरूरी नहीं है क सब को 28 वोगे तो सभी व्यक्तियों के लिए भोजन का समय भी अलग-अलग तह होगा तो आप पहले कल गिल दो अपने अपने दाफ़ बत्ना है उसके हिसाब से आपके भोजन का समय नक्ति न framework आप ने बाघर्डी का एक तुपड़ा रहा dudसा दात है उतना समय लगाई तो बातरी का एक टुपड़ा पूमे रखिए 32 वार चबाई गिंकर चबाई जिसको 28 है वो 28 वार चबाई जिसको 26 है तो 26 वार चबाई कोई कहेगा जी दाती नहीं है तो ऐसा भी हो सकता है ना दाती नहीं है तो उसके लिए बागवत रिशी ने ग्वास्ता की वो ये कहते हैं कि जिनको तात नहीं है वो ऐसा भोजन खाएं जिसको चबाने की गरज ना हो जैसे फल खाए फल खाए उसको चबाने की जिसादा गरज न आम खाएं खेला खाएं चबाने की गरज न की नहीं तो फल का रस पीजिए नहीं तो बासुन दे खाएं बासुन दे उसको बिल्कुल मासुन दिखाईए नहीं तो आप दही खाईए ताक पीजेए दूट पीजेए खिचुडी खाईए शीरा खाईए शीरा चुवाने की बिल्कुल गरज दिखाई तो ऐसी चीजें जिनको दात नहीं है खिचुडी खाईए शीरा खाईए बासुन भी खाईए दूट पीए जूस पीए फ़ल खाईए ये व्यमस्था है और जिनको दात है वो चबा चबा के भूजिन खाईए कितनी बार चबाना सूत्र मैंने आपको बता दिया आप अपने आतसं के साबने आज रात नहीं तो वखंसों में दात गिल लीजे जिसको जतने दात है उतनी बार आपको चबाना है भाकरी का एक टुपड़ा रोटी का एक टुपड़ा मुं में रखना 32 बार चवाना गिन कर चवाना शुरू में 2-3 दिन आप गिनेंगे बाद में गिननी की जरूरत नहीं पड़ेगी ये दाथ अपने आप सेट हो जाएंगे और ये उतनी ही बार चलेंगे जितना आपने आपट डानी है ये 2-3 दिन गिनना पड़ेगा उसके बाद इतना ही नहीं पड़ेगा अब ये चवाने का नियम ऐसा प्षो है बात ऐसी है आपका जो भू है इसमें सतत लार बनती है हम सब जानते हैं ये जो लार है ये छारी होती है छार पन इसमें होता है अंग्रेजी मैं कहूं तो ये बेसिक है छार पन इसमें है छार पन आप समस्ते है एक अम्लपन होता है और एक छार पन होता है ये मूगी जो ला रहे है ये छारी है छार पन इसमें और पेट में जो आठ बनती है न वो अम्ली होती पेट में जो है वो अम्ल है है अगर ज्यादा टेमिस्ट्री की बात करूं तो हाइडोफ्रोरिक ऐसे हैं तो पेट में अमल है और मूं में लार जो है न यह चार चार और अमल जब बिलते हैं तो नीट्रल हो जाते हैं और उसी को लवड कहते हैं शरीर आपका हमेशा नीट्रल रहे तो बहुत लंबी आपका हमेशा नीट्रल रहे तो आपका सब कुछ नीट्रल रहेगा तो इसलिए है यह जास्ती से जास्ती लार चार के रूम में पर जानी चाहिए और यह जास्ती से जास्ती अंदर तभी जाएगी जब आप उसको चबा-चबा के खाए इसलिए आईयरुवेद में कहा है कि भोजन को चबा-चबा के खाइए धीरे-धीरे चबा-चबा के खाइए ताकि जास्ती से जास्तिलार भोजन के साथ मिले पेट में अंदर जाए पेट कामल और मूखी लार का च्छान दोनों मिलकर न्यूट्रल बने तो शरीर आपका जीवन भर मेरोगी रहे जिनकों शरीर में न्यूट्र रहने की रहती है उसको दूसरी भाशा में मैं कहूँ वात पित्त कफ तीनों का संतुलन रहता है न्यूट्रल होने का माने वात पित्त कफ तीनों का संतुलन होना और आईरवेद ये कहता है कि शरीर में वात पित्त कफ का असंतुलन होना ही रोग का कारण है तो वात पित्त कफ तीनों का संतुलन होना ही निरोगी होने का अधार है तो वात पित्त कफ तीनों आपका निरोगी मैंने वात्पित तक तीनों संचलित रहे आप जीवन पर निरूपी रहे इसके लिए जिसूत रहे कि भोजन को धीरे धीरे चबा चबा टेकाईए अंक संख्या मैंने जो बताई है आरसे के सामने खड़े ओकर दाथ दिलिए तीन-चार दिन दाथ की संख्या के हिसाब से चबाना करिये आज़त पढ़ जाएगी उसके वाद अपने आप जिन्दधी वरिये चलता रहे पानी पिने की जरूरत नहीं पड़ेगी अब आप आखरी कोई इस शिशन प्रश्न कर सकते हैं तो अज्चा है लेकिन कोई मिशेश परस्त्ति आपके साथ है मानगो आपको कोई ऐसा रोग हुआ है आसानी से खाना उतरता ही नहीं, पानी पीना ही पड़ता ही, तब ही खाना उतरता है, ऐसी एक उस्टति हो सकती है, या कोई और कोई बिप्रीत परिश्टती बन वही हो शर्रीर में, तो ऐसी इस्तति में आई-द इखिता है, कि जब कोई मर्यादा आपके साथ लगी हुई है, और current बिना किसी कारण कर नहीं सकते उसको तोड़ने का साहस तो ठीक है फिर आप थोड़ा पानी पी सकते हैं लेकिन वो पानी भी कौन सा गरम किया हुआ गरम किया हुआ पानी थोड़ा पी सकते हैं लेकिन सब के लिए नहीं है कोई विशेश परिस्तिती किसी व्यक्ति के साथ है उस के लिए है तो बात समझने आ गई एक सूत्र मैंने आपनों बचा दिया एक सूत्र जो बागवट रिश्ए ने लिखा चरक ने भी वहीं लिखा आत्रे ने झढे उसको कहा है काश्यप ने भी उसको कहा है सारे आहिर्वेक के महान विश्वी इस एक सूत्र पर सहमत है दोजनान देव शमवारी भोजन के अंत में पानी थीना जहर पीने के बरादर है अर्फाज भोजन के अंत में कभी भी पानी ना पिये पानी के इस्थान पर पाक पिये जूद पिये फल का रश पिये पानी कभी भी न पिये पानी पीने का समय उन्होंने भारित किया है बोजन के कम से कम देव टास के बाद पानी पिये आप कर सकते हैं इस सूत्र का पालन कर सकते हैं कौन कौन कर सकते हैं जरा हाथ को उठा देजिए वो इधर से बहुत कम हाथ उठी चलिए जितने हाथ उठे हैं अगर इनौ ने कल पालन इसका करना शुरू किया तो साथवे दिन जब मैं जाओंगा आप प्लीज मुझे इसके परिणाफ बता दे इतने अच्छे परिणाफ आने वाले हैं कि कल से आप उसको शुरू करेंगे और साथ दिन लगातार अगर आपने इस सूत्र का पालन किया तो जितने भी आपने से गैस की बीमारी से पीवित हैं जिनको भी जलन होती हैं पेट में आँग लगती हैं गैस्ट्राइजिस इनको हैं पेस्विजी जिनको हैं मैं गारंटी देता हूं साथवे दिन सब खीक होने वाले हैं बिना किसी दवाके मात्रिट्टे से सूत्र का पालन करके देखाने की बात पानी नहीं पीए अब इसमें थोला समय एक जानकरी और जोड़तू कि पानी तो ना पीया ये तो इसपश्ट हो गया पानी के इस्थान पर आप ताट पिया दूट पिया जूस पिया यह बाद है पी सकते और कमी में जूस भी नहीं पी सकते और कमी में दूद भी नहीं पी सकते तीनों का समय निश्चित है तो आप बोलेंगे क्या समय निश्चित है सबेरे का नाश्चा अगर किया है तो नाश्चे के बाद आप जूस पी सकते हैं दुबहर का भूजन किया है तो उसके ब इसी को ध्यान में रखना आगे पीछे नहीं करना इसको मतलब सुबह दूर नहीं किना कभी दूर शाम को ताक नहीं किना और दुपहर को जूस नहीं किना यह समय जो नफका किया है ना इस पर मैंने बहुत अब्जर्वेशन किये कई मरीजों को मैंने कहा कि यह आगे पीछे कर दो सुबह दूर नहीं है जूस पीने का वो शाम के करवाया मैंने कुछ मरीजों का और राख को दूद पीने का सुबह करा दिया मैंने देखा कि उनकी बीमारी में कोई भी कमी नहीं आई जैसी पहले की बीमारी वैसे ही रही लेकिन जैसे ही इस नियम को ठीक किया सुबह जूस पीना, राख को दूद पीना, उपहर को ताख पीना उनकी बीमारी 6-7 दिन ने जड़मून से चली गई और आज तक स्वस्ते हैं दुरुस्ते हैं तंदुरुस्त तो आप भी इसका ध्यान रखना सुबै का नाश्टा उसके बाद जूस पी सकते संत्रे का रस, भुसम्नी का रस, उस का रस, आम का रस, तर्बूज का रस, तर्बूज का रस, द्याक्ष का रस, तमांगर का रस, लाजर का रस, पालक का रस, जो पीना है सुबै और दुपहर का जो खाना खाया है उसके बाद ताख और राप्तुरी को जो किया है खाना खाया है उसकी बात पूर इसको एक और समय के बात मैंने कल मैं भब विस्तार से बात करूँगा कि दूद और ताक और जूस इनका समय क्यों निश्चित है हमारे शरीर में हमारे शरीर में तीन दोशु का हमेशा प्रभाव रहता है वात का पित का कफ का वात का प्रभाव जो होता है वो सुबह होता है सबसे ज़्यादा पित का जो प्रभाव होता है वो दुपहर को होता है सबसे ज़्यादा और कफ का जो प्रभाव होता है वो रात को होता है सबसे जाना तो सुबह के समय शरीर में बात बहुत होता है वायू बहुत होती है और सुबह के समय वायू बहुत आवश्यक है शरीर में अगर वायू का प्रकोप ना हो तो आपको संदास नहीं होती है और सुबह जिनको संदास नहीं होई उनकी जिन्दगी तो बहुत ही तकलीफ में आने वागी है तो वायू का प्रकौत होने से ही मल और मूत्र दोनों शरीर के बाहर निकलते हैं वायू है उसके वेग से ही ये बाहर निकलते हैं अगर सुबह वायू का प्रकौत ना हो तो ये मल और उम्त निकलें ये ही नहीं और ये नहीं निकले तो शरीर में जहर ही जहर हो जाद harvest इसलिए प्रकरती ने बहुत सुन्र लिवस्ता की सुवह शरीर में वायू का प्रकोप बहुत है तो वायू के प्रकोप को संतुलित रखे एसी चीज पीना सुवह सबसे अच्छा होता है तो आप जानते हैं वायू को कौन संतुलित रख सकता है देवुदानिंसे समझाता हूँ मान लीजे चालीज गाओं में बहुत तेज आभी चलती है अंदर चलता है और अचानक से बारिश हो जाए तो शानती आएगी तो वायू को शानत करने की ताकत पानी में है तो सुबह चुंकि शरील को वायू का प्रकूर बहुत है तो उस सुमें आप जूस पीएगी जूस मे सबसे जादा पानी है तो वायू शानत रगेगी इसलिए सुबह का सुमें जूस पीने का है और दुपहर का सुमें क्या होता है पित्त की प्रकूर्टी होती है शरील को दुपहर को क्योंकि सूर बहुत तेज होता है दुशार को सूर का पित्त के साथ सीधा संबंद है सूर जिना नतीम होगा दciażीं की अगनि वह उतनी मेल and our यांगी फिद रिदु को शांथ करें 김ी कुई ची प्रות करने उस्ट सबसे ज्यादा होगा एक तो गाय के घी में और दूसरा दजी की ताखती है इसलिए आयुवेत में कहा है कि दुपहर के धोजन के बाद आप ताखती है और रात का समय है वो शरीर में कफ बहुत होता है तो कफ को नियंद्रित करने की जो ताकत है वो गाय के दूद में है मशी के दूद में उतने नहीं मशी का दूद कफ बढ़ाता है गाय का दूद कफ को शांत करता है तो रात को हमेशा दूद पीने की बात पही है तो सुबह जूस पीना दुपहर को ताख पीना रात को दूद पीना दूट जबी मैं कहूंगा तो हमेशा ध्यान रिखना गाय का दूट आयुर्वेट के किसी भी शास्त्र में मशी के दूट की विवस्था नहीं है क्योंकि जिन लोगों ने आयुर्वेट के शास्त्र लिखे हैं किसी ने भी मशी पालन नहीं किया चरक के पास दायती, शुशृत ने गाय पाल vision थी, भागवच्ति के पास शास्यपर प्रुश्यपर बातर लिखे है मुध्रिशी के पास गायती सबने गवभाय पालन गीया है शीपालन सिर्फ यम्राज ने किया है और यम्राज ने कोई शास्त्र नहीं लिखा ज़िए वो तो गप्त्यू के देवता है इसलिए जहां भी दूद की बात आएगी आप ध्यान देना वो गाय का ही दूद है तो राप को पीना है वो गाय का दूद पीना है मष्य का नहीं पीने नर ये तो मष्य जैसे ही ओने वाई है मष्य कैसी है आप देखलो फिर दूद दी वो उसका सबक माँ मष्य खड़ी है सामने से फ्र कर अईगा पीछे से बस आएगी दोलू हवरम में जाएगी बस हटेगी, ट्रक हटेगा, मशी नहीं बुद्धी नहीं, क्योंकि मशी का बूप रहसा है, बिना अकल बुद्धी बाद, और आप ध्यान दे लो, कहीं कीचर है, गंदगी है, मशी उसी में घुझ जाएगे, और घुझ के आराम से जाट जाएगे, फिर दंदेवारों के तो मशी नहीं घुझ जाएगे, मशी को कभी जी आप देखो, वो अपनी बच्चे को नहीं पहचानता है, और उसकी आई भी उसको नहीं पहचानता है, फिर क्या हुआ, दूर एक ग्यारवी मशी पर खड़ी को उसके पास चलाएगे, और वो मशी भी उसको लेगे अपनी अप मशी को आई और बच्चे नहीं थे, लेकिन वो लेगे उसको अपने सा, ऐसी बूर खैमा है, और मशी जो घर से निकल गई, तो अपके से नहीं आते ही, पकड़ के लाना था, जो कि उसको समस्ता ही नहीं है, खुझ में नहीं समस्ता उसको, आई की उसका बहुत लो है, तो मशी का बच्चा जन्म येता है ना, तो जमीन पर घर जाता है, चार शे जिन तो ऐसी पढ़ा रहता है, हिलता भी नहीं है, इतना आलसू होता है, जो गाए के बच्चे को देखो जनम लेते ही, आदा गंटे में खड़ा हो जाता है, अगले आदे गंटे में जंपिं होती है, तो दूद माने गाय का, मशी का ने, तो आप बोलेगे कि चालीज गाओं का तो मशी भी मशी है, तो मेरी आपको इस घुदंती है, जो चालीज गाओं का मशी आ सकती है, तो गाय भी आ सकती है, आप बोलेगे कि हमारा तो दूद का ही धंदा है, धंदा करो, अपने पीने दो उनको जाता है ना चालिस गाओं का दूट सारा तो अपने घर के लिए गाय का दूबला और गाय भी देशी गाय का लाओ तो रात को दूट पियो दुपहर को ताख पियो और सबेरे जूस पियो बोजन के बाद पीने के लिए जो है वो तीन चीज़े हैं पानी पिना है तो एक गटे 30 मिनट के बाद पीना सबसे अच्छा होता है ये एक सूत्र है बागवत विशी का चरक का शुश्रुत का भाव प मैंने आपको ये सबसे पहले बता रहा है तो आपके शरी का स्वास्त अच्छा रहे जीवन भर आप निरोगी रहे रोग मुप्त रहे तो इसके लिए पहला सुत्र पालन बोजन के बाद पानी नहीं पीना है बोजन के बाद अगर सुबह कुछ पियेंगे तो जूस दुप कि हम जब पानी पी मेरे हैं मेरे गए याद रखें लेकन पानी कैसे पीना है ये बहुथ महरे क्ततिकी बाद है। आप अभी सामन में रूप से पानी कैसे पीत है एक गिलाफ पानी मरा लूंगे लगाया बड़ यदध गड़ बड़ उतार लिया गिलाफ सभी वाकर आता है जब पानी खतम होते है यह तरीका है सामन में रूपकर। हुई नूढ़ के पीते हैं कुछ हैते होज के उपर से गिराते हैं लेकिन पानी लगातार गुटक पूंए यह तरीखा सबसे गलब है अगर आप गट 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 लगातार पानी पी रहे हैं तो आपके शरीर में तीन लोग तो जरूर आने वाले हैं अपनिसाइटिस यहां पेट नदर हर्मिया हर्मिया आप सब समस्के हाथों का उतरना यह बहुत परेशान होते हैं बहुत सारे लोग के हर्मिया है हर्मिया हर्मिया यह हर्मिया सबस्थो ज्यादा उन्हीं लोगों को आता है जो पूरा गटक के एक साथ पानी पी जाते हैं और तीसरा थोड़ी उंगर के बाद एक बीमारी आती है हाइड्रोसिल विश्व फुरूप से यो पुरुशों में आती है हर्णिया तो बाताओं में भी आ जाता है हाइड्रोसिल पुरुशों की बीमारी है खास फुरूप से तो हर्णिया हाइड्रोसिल और तो आप बोलेंगे तिर पानी कैसे पीना है पानी पीने का नियम है आई रुवेद में उस तरह से पानी पीना है जैसे आप चाए पीते हैं जैसे आप कॉफी पीते हैं और जैसे आप गरम दोग पीते हैं चाए कैसे पीते हैं सिप करके एक सिप पीया फिर थोड़ी बेर बार दूसरा सिप पीया फिर थोड़ी बेर बार तीसरा सिप पीया इस तरह से सिप सिप करके चाए पीते हैं ऐसे ही आप कॉफी पीते हैं और ऐसे ही आप गरम दोग पीते हैं तो जैसे गरम दोग पीते हैं ज तो थोड़ी दिल के बाद एकसिद कीजें थोड़ी दिल के बाद एकसिद कीजें आप पेंगे क्या पानी पीने में बहुत समय जाएगा जाने दीजिए इस चाले तो नहीं तो यही बचाया हुआ समय हॉस्पिटल में जाएगा और पैसे लेके जाएगा समय तो जाएगा पैसे भी लेके जाएगा प्रोसक्तार पंदर देन हॉस्पिटल में एग्वंट रहना पड़े या एक महीने रहना पड़े तो पैसे भी जाएगा समय भी जाएगा तो अभी समय क्यों बचाने के चक्कर में है सिप सिप करके पानी पीजे, आराम से पानी पीजे आपने कभी छोते बच्चों को देखा पानी पीते हुए वो तो बहुत अच्छे तरीके से पानी पीते है कभी छोते बच्चों को आप देखिए तो आपको ऐसा लगेगा वो मस्ती कर रहे हैं लेकिन वो मस्ती नहीं कर रहा है, वो बहुत ज्यानिक है, वो क्या करते हैं, पानी लेते हैं, मूँ में बर लेते हैं, ऐसे करते हैं न बच्चे, फिर मूँ में कई बच्चों को गया देगा, ऐसे करते हैं, ये सबसे अच्छा करें पानी करें, तरीका तो ये ही सबसे इदर गुमाईए इदर गुमाईए क्यों गुमाना है? मूमे लार गो है न वो पानी के साथ मिले और शरीर में अंदर जाए ज्यान हमेशा ये रखना है कि लार छार ये है एक में जो है वो अमल है अमल और छार मिलते रहे तो शरीर न्यूटर रहे तो पानी के साथ जितनी जास्ती लार जाएगी उतना ही अमले के साथ उसका मिलन अच्छा होगा शरीर में न्यूटरैलिटी आएगी इसलिए पानी पिने का एक बार मुमे भरिये थोड़ी देर उसको गुमाईए लार इसमें मिले तब नीचे उताइए ये सबसे अच्छा कर तो पानी और पानी पीना है तो हमेशा सिप सिप करके पीना है गूट गूट करके पीना है एक साथ पूरा गट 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 नहीं उतारना आप अगर ध्यान देंगे जो जानवर इतना धीरे पानी पीते हैं वो उतने ही ज़्यादा छुस्त और दुरुस्त हो आप ले देखा है कही जानवर है कि जीव से चाट कर पानी पीते हैं जीब से चाट चाट कर पानी पीते हैं और इनकी चुस्ती और फुर्पी इतनी तीवर है कि चीता आप जानते हैं राजदानी की स्पीड सो दो सकता राजदानी 140 किलो मीटर घंटे की रफ़तार से बहुती है चीते की भी मिनीमम स्पीड 140 किलो मीटर घंटा है क्यों चाट कर पानी पीते हैं चाट कर पानी बीने से शनीमा चुस्ती और फुर्पी सबसे ज़्यादा है लेकिन आप बोलेंगे हम तो नहीं पी सकते तो चाट कर पी सकते तोड़ा थोड़ा तो पी सकते हैं सिपञें इसे पाजिव चुड़िया जितने तरह की चुड़िया एक ब्रॉब पानी का उठादिया पूरा पानी का बरतम रखा भरा हुआ है लगातार उसमें बहुत अच्छी एकसर वाफस पानी पीती है बहुत पानी थोड़े लगात बढ़ोंगे अधर बुमाईयो फिर उटाएगी बहुत अच्छी एक्सरफाइज है इसके तीन फाइदे तो मैं तफ्काल लेका देखा अगर आप सिप करके पानी पी रहे हैं तो मैं आपको जो चाहें इतने रुपए के स्टाम पेपर पे एक सेंटेंस लिपके देता हूँ अगर जो भी जिन्दगी में सिप करके पानी पीएगा मेरी गारिंटी है मेरी नहीं आईरवेट की गारिंटी है कि जिन्दगी में कभी भी उसको मोटापा नहीं आ सकता ओबिसिटी कभी भी वज़न नहीं बढ़ेगा जितना होना चाहिए जिन्द वीवर उतना ही वजन रहेगा अगर पानी सिप करके पी रहे है तो आप इसका उल्टा प्रश्ण पूछ सकते हैं जो वजन बढ़ गया है तो तो बिल्कुल आश्वस्त रहिए आप सिप करके पानी पी लीजिए छे से साथ महिने में दस किलो वजन आपका गट गया है अगर बढ़ गया है फिर आप बोलेगे जो उससे ज़्यादा गट गया तो नहीं गटेंगा उसकी चिंता बत करिए जितना बढ़ा हुआ है उतना ही गटेगा गटने के बाद इस दिर हो जाएगा सिप करके पानी पीने कि आदत आपने डाली तो यह जो बुड़गे का दर्द है गुटने का दर्द साथ दिल लगाता आप सिप करके पानी पीलीजे यह दर्द 25 टका आपका कम हो जाए और यह जो एड़ी का दर्द है एंकल जॉइंस का पेन यह तो साथ दिन में 100 टका खतम हो जाए और यह जो यूसरों पेन आपकर होता है यह 25-35 टका साथ दिन में कम हो जाए और शवेसके विजिन को सिर्दर्द होता है चक्कर आते हैं कमजोरी महसूस होती है यह साथ किलना तीनों ही गायव हो जाए चक्कर आना तुरबर रोना कमजोरी महसूस हो पानी पीना है, सिप करके पीना है, थोड़ा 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 गूद गूद लरके पानी पीना है, पहला सूत्र था, खाना खाने के बाद पानी नहीं पीना है, बेल घंटे के बाद पीना है, और पीना है कुछ तो, ताथ पीनी है बुपैर को, जूस पीना है सु तीसरा सूत्र है वो बहुत मेंदुन है वो यह है कि आपको कभी भी जिंद्गी में ठंदा पानी नहीं दो कुझा झाँदा पानी से मतलब क्या है ठंड़ पानी से मतलब है रिफ्रिस रेटर में रखा हुआ पानी तो पानी से लगवय को आप ही मुझे बताओं अगर आपका शरीर थंडा थो अच्छा नहीं कई घे पुछलgo मर जाएंगे तो क्यों थंडा पानी पीना चाहते हैं शरीर के अंखुल नहीं है तक्रीफ क्या आती है वो समझ लीजे आप जैसे थंडा पानी पीते हैं शरीर थंडा ना हो जाए इसके लिए पोट में वो पानी गरम करना पाता है आप कितना भी थंडा पानी पीएगे पोट उसको गरम करेगा और पानी को गरम करने के लिए उर्जा लगती है और वो उर्जा है आपका रख्त तो जादे थंडा पानी पीएगे तो पोट उस पानी को गरम करने के लिए पूरे शरीर से रख्त को ठीचेगा तो शरीर का सारा वर लगत जाएगी उतनी देट वी जिब सकता है एकृसी भी शरीर के उनक कवारा कुमें निकल सब्सकाइं इसलिए एक धंडा पानी को भी नहीं है और धंडे पानी का एक उस परिणा वोगर ने खुट लेखा है तरी आखोंसे जो लोग बहुत धंडा पानी पीते हैं उनकी अंतड़ियों में संकुचन बहुत आजाता है इंतिस्टाइन संकुचित हो जाए और इंतिस्टाइन अगर संद्ध्राइन से खुट तो प्रेख साफ नहीं हो सकता संदास साफ नहीं आए भी और जिनको संदास भी साथ नहीं होगा और आ प्रमक्रवियों मदर्स पानी किसे जैसिए सबी वीमारियों की आई है की सब्द कर आज और या को स्थ्थिता अनिया कोश्पध्धिता तो स पानी को फ्रीज में रखते हैं उपर से बरफदारी के फिर पीते हैं उसका दुष्मरे नाम में देखा है यह जितने भी अमेरिकन और यूरूपने चिल्ड वाटर पीते हैं उसमें जो संडाज भर को जाते हैं तो एक एक टास दोट-चास बहर यह पाहरी नहीं आते हैं अंदर ही उनको मैं पूछका हूँ भाई क्या करते हो दो तास संदाज गर्म तो गते हैं वृत पत्र पढ़ते हो तो पोट साथ नहीं होता संदाज नहीं उतरते हैं इंतजार करना पढ़ता है वृत पत्र पढ़ते हैं तब मेरे समझ में आया कि यूरोपियन और अमेरिकन जो फैमिली इसरे उनके संदाज घर में लाइंद में लाइ विटित कि अब ऑš Cela जो शौका में शीन निकोंकि टापिए अंधरोन के आप अपना संदाज घर्मा में ये वह वर से इसक्ष्यों बनाते हैं वाल पकश्यो निबनाते हैं बनाते हैं वह राजी बारतियों बढ़ती वादे संदास पर पाँच मने बैट सकते हैं, हम को दो तास बैठने का है, इसलिए कमोर्षीठ बनाते हैं, आराम से पुर्सी कि तरह से बैठ जाते हैं, एक तास दो तास और वो विचारे इतने परेशान होते हैं कई बार, संदा सुतुरती ने एक एक दास जोर लगाते हैं ताकत लगाते हैं फिर भी नहीं उतरती हैं फिर कभी कभी गाना भी गाते हैं मेरे सक्कुमों के रानी कभी आई गी वह आती है और ज्यादा परेशान आते हैं परेशान हो जाते हैं तो तो चैते हैं एक बारा आजाए आजाए फिर भी नहीं आते हैं क्या करें और मैंने देखा कि यह जो हमेटकर यूरोपियन लोग दो दो तास पॉइलट यो बैदे रहते हैं इनके मुझे बहुत पास आते हैं कि मुझी बास को छुपाने के लिए मौथ फ्रेशनर हमेशा स्प्रे करते हैं और मुझी बास को क्या आते हैं क्योंकि पेट साफ नहीं होता शरीर में से बास आते हैं तो डियोडरेंट इस प्रेशनर करते हैं क्योंकि पेट साफ नहीं होता तो पेट साफ होगा नहीं को कोंच प्रेश्टनर इसलिए नहीं प्रेकर हैं कि वो इस इता सीवड़ा है इसलिए करते हैं कि मुझ से बास आती है और भास पौर्ट साफ नहीं होता यह खा có आप ने पीना जो भी है आप हमेशा पानी कैसा पीना तो आप ओले के घड़े का पानी पी सकते हैं कि घड़े का किसी को हो भी पड़े का पानी कभी भी छिट वाटर में होता हुआ भी का चिल्ट वाटर का मितलग है जिस मानिः थापमान 15 डिग्री से कम हो और दिटी के घरे में पानी आप रखेंगे तो उसका तापमान जो रूम टेमपरेचर है उसे दो या तील टिग्री ही कम होता है ज्यादा कम नहीं होता इसलिए मिट्टि के घरे का पानी पी सकते हैं वो ठंडा नहीं माना जाता तो आप अभी गर्मी का दिन है मिट्टी के वेड़ का पानी पियो फ्रिज का पानी मत पियो जो फ्रिज का पानी पियोगे तो जिंद की भर दो बीमारियों से लड़ना ही पढ़ेगा आपको एक तो ये गुड़गे दुखना कमर दुखना, कन्ने का प्रास और दूसरा वजन बढ़ता ही जाएगा कमर भी दुखेगी, उत्मे भी दुखेंगे वजन भी बढ़ेगा और कोई डॉक्तर दुनिया का आपको ठीक नहीं कर पाएगा इस बिमारी से वजन गटाने के लिए कुछ दुखा खाँगे, छोड़े दिन गटेगा फिर उससे भी जादा बढ़ जाएगा और तक्रीफ आगे कहेगा दुखें का दर्द खतम करने के लिए पेट किलर खादो जितनी दे दुखें का दर्द बंद रहेगा पिर दुखा सर खतम हो आप फिर वापस आएगा इसलिए फ्रिज को पानी के लिए उप्योग नहीं करना ये आप उपने घर का नियम बना देगा फ्रिज का पानी, दरफ डाला हुआ पानी गलत दीसे भी नहीं देगा ये तीसरा सूत्र है और आज के रियाक्षान में चोथा और आखरी सूत्र आगे के सूत्र फिर कल बाद को चोथा और आखरी सूत्र वो ये है कि आप जब सबेरे सोकर उठते हूं तो सबसे पहले आपको पानी पीना है सुबर उठते ही सबसे पहले पानी पीना है और वैसे तोーー, अब वैसे तो आहिर वेक में इस सूत्र में जो श्ब कि इस्तेमाल किया गया है। उशा पान। उशा पान का मजलिब होता है सुबह-सुबह जब आप 4,50 बजे उठते हैं वो समय जो है उशा का समय के लगस उशा काल कि उशाकाल में पिया हुआ पानी उशा-पान new तो वैसे तो आधर्श है कि सुवर आप साले चार-पांच वजए उठे और उठते ही पानी के लेकिन अगर आप नहीं उठते हैं साले-चार-पांच वजए तो जब उठें उठते ही पानी को बने आपको दिन की शुरुआत पानी से करें मैं तुकी बात है वो यह आपका दिन शुरू होना चाहिए पानी के साथ चाय से नहीं काफी से नहीं दिन शुरू होना चाहिए पानी के साथ उठे ही पाणी पीए और पीने का तरीका मैंने पहली बता दिया सिफ़ शिफ़ करके थोड़ा थोड़ा करके पिये धंडा पीना नहीं है घड़े का पी सकते हैं यह जो साधर पानी पीए पानी सुबह उठे ही पीना है अब आप बोलेंगे जी कितना पीए तो आयो वेट तो कहता है कि कम से कम सवा लीटर सवा लीटर सवा लीटर माने कम से कम चार गिलास आप बोलेगे जी हमारे बसका नहीं है तो आप ऐसा करिए एक गिलास से शुरू करिए एक पहले एक गिलास की में की आद़ डाल दी जे तोड़े दिन में आदक पर जाएगे शरीड यह जो है ना इतना फ्लक्सिबल है कि आप इसको जैसी आदक दादों ऐसी ही पर जाती है तो एक गिलास सो शुरू करिए फिर दीरे दीरे डेफ गिलास करिए फिर दो गिलास करिए फिर धाई करिए बढ़ाते जाएंगे आप बोलेंगे सुबह प्यास नहीं लगती दिना प्यास के पिएंगे उठते ही पानी पीएंगे इसके दो बड़े कारण पहला कारण क्या है रात्री को जब आप सो गए तो मुझे जो लार बनी वो अंदर नहीं गई तो इनर उदर जमा है उठते ही आ सोने के जैसे बराबर मानी जाती है तो इसलिए उठते ही पानी पीएंगे तो चारो दरफ जो लार जमा है वो पानी के साथ अंदर गई पहला फाइदा दूसरा फाइदा ये है कि सुबह मैंने आपको पहले बोला था ने ज्यान दिया कि सुबह का समय वायू का होता है तो सुबह उठते ही पानी पीएंगे वायू का प्रकोप आपका तब तक शांत रहेगा जब तक पानी है तो वायू ज्यादा पखलीफ नहीं करेगी और तीसरा फाइदा ये होगा कि जैसे आप पानी पीएंगे तो अंदरियों तक पानी जाएगा सुबह क्योंगी बीच म थे कोई रुकावट नहीं पर dal्सरा करेगा इंटरियों पीचाइचाइचाइचाइगार addes solok को जाती है उनको जिन तो सुबह का ज़ाती है उनको जिनली नौग नहीं ही शक्रता नहीं इसलिए सुबह उठते ही पानी पीने का नियम है कम से कम सवाली कर पीना है शुरू कर ये एक गिलास से धीरे धीरे बढ़ाते बढ़ाते उसको चार गिलास तक ले आई तो ये चार फुत्र मैंने बताए मैं इसको फिर से दोहराता हूं ताकि आपको ध्यान रहे पहला फुत् या तो जूस या तो ताक या तो दूद। जूस पीना है सुबह सुबह ताक पीने है दुपहर को और दूद दिना है रात को ये पहला सुत्र दूसरा सुत्र था कि पानी जबती पियेंगे सिप करके पियेंगे थोड़ा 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 बूद बरके पानी प पीना है फ्रिज में रखा हुआ पानी बरफ डाला हुआ पानी गलती से भी नहीं पीना है लिट्टी के घड़े का चाहे तो पानी पी सकते हैं और चौता सूत्र जो आज के दिन का आखरी सूत्र है वो ये कि सुवह सुवह उठते ही पानी पीना पानी पीना पीना है तो दूद रात को पानी पीना है तो सबसे का आज मैं आपको समापन करता हूँ कि आज इसे आप अगर ये चारह सूतर अपने जीवन में लागू करतें साथ दिन लगाता है रिसको कर लीजी साथ में दिन इसके परिणाम इतने अच्छे आएंगे क्या क्या परिणाम आएंगे वो मैं बता दिता हूँ गैस्राइटिस जिनको भी है पेट में जैस बनती है जलन होती है खट्ठी खट्ठी दकार आती है भूजाट टीक से पच्छता नहीं है जिनको पॉस्टिकेशन हो दिया है कब्जियत हो गई है कोष्ट बंदता हो गई है मल बंदता हो गई है पेट साथ नहीं होता है ये सब रोग आपके एक साथ ही दूर हो जाएगा जिनको भूख नहीं लगती है उनको भूख लगेगी अच्छी नीद नहीं आती है नीद बहुत अच्छी आएगी और जिनको सुबह सुबह उठते ही सिर्मे दर्ब होता है जिनको आदे सिर्मे दर्ब होता है वो भी ठीक होएगा जिनको पूरे सिर्मे होता है वो भी ठीक होएगा चक्कर आते हैं वो ठीक हो जाएगे वाबिटिं संसेशन होता है हमेशा हमेशा वो बिल्कुल खतम हो जाएगा ऐसी ऐसी साधारण से लेकर असाधारण बीमारियां जिनकी संख्या अर्पादीस देश ये चार सूत्रों से ही ठीक हो जाएगा पाओं में हेडी का दर्ब है ठीक हो जाएगा गुट्ने का दर्ब 25 से 30 का साथ दिन चला जाएगा और जो देर दो महीने लगाता ये सूत्र पालन किये तो ये गुट्ने का दर्ब 50 का से जादा कम हो जाए कमर का दर्ब 50 का ठीक हो जाए कंदे का दर्ब ठीक हो जाए ऐसे आपके शरीर के बहुत सारे रोग ये चार सुत्र का पालन करने मात्र से ही दूर हो जाए मैंने ये चार सुत्र का एक्सपेरिमेंट 48 तरह के रोगों के मरीजों पर किया है और सभी मैं अद्वुत परिनाम मैंने देखे अद्वुत अभी एक लेटेस एक्जाम्पल देता हूं और ये इस बात को खचंग करता हूं आए एक मरीज का मैं इलाज कर रहा हूं तो बैंगलोर में इसका वज़ए एक सो सकतर किलो हो गया एक सो सकतर Twitter इमें आप सोचे कैसा अठीक बच्छा और वो बैंगलोर पी की काम करती है अब साफ्वियर कमपव einen काम करनेवालों वालों को आप जानते हैं कितनी तक्राइब में काम करना पड़ता है सब्सक्राइब नहीं पाता है दिन Mayo अब धिनa सोना रात में काम दरना यह तीन साल से चल रहा है तीम साल में उसका वजण बलते, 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 70 किलों से 170 किलों होगा परिणाम क्या हुआ इस कंपड़ी में उ काम करता, कंपड़ी ने उसको निकल दिया झुटी हो गई, नौकरी चले गए अब वो जहना सीरियस हुआ करता तक तो नौकरी चले गए इसके पहले तो उसमे घंबीता से बयाद नही दिया, नौकी चली गई, तो इधाल बजागना शुरू किया, कभी जिन्मेजियम में जाना, एकसर्साइस करना, कभी किसी के हां जाना, कभी कहीं जाना, कभी कहीं जाना. अन्तमा वो आ गया रामदेव जी के यहां हरिद्वार में रामदेव जी और मेरी बहुत दोस्ती है पिछले तस साल से उन्होंने एक्टिन मुझे फोन किया कि ऐसा ऐसा एक पेशेंट है 170 के लोका है मैं उसको बस्तरिका प्राणायाम सिखाया है तो मन को स्वामी जी बहुत अच्छा कि आपने बस्तरिका सिखाया है उसको ये चार सुत्रों सिखा दो सुगह उन्होंने पानी पिना दोजन के देर तास के बाद पानी पिना पानी हमेशा सिप करके पिना और ठंडा पानी कभी ने पिना तो स्वामें जी ने वो भी चार शुत्र उसको बता दी और कहा कि इनका कवाई से पालन करना आज उस व्यक्ति को लगवग एक साल और छे साथ महीं में हुए है यहीं करती हुए बस्त्रिका करता है सुबह दस मिनट और यह चार सुत्रिका पालन करता है आज उसकी इस्तिति है कि 170 किलो का वजन उसका 90 किलो के आगया एक साल चार मेने हुआ और मैंना उसके बोला दो दी मेने और कर ले तो वापस 70 किलो के आगया और जिन्दकी पर ये नियम का पालग करेगा तो फिर कभी ही वजन नहीं बढ़ेगा ऐसे परिणाम है ये एक सूत्र इतने सरग है लेकि कि पकड़ बहुत और ये सूत्र मेरे नहीं है मैंने तो सिर्फ आपको बढ़ाया है उन्होंने संस्कृत में दिखा मैंने हिप्री ने सुनाए बागवट्ट ने इन सूत्रों पर सालों साल परिक्ष्ण किये हैं बागवट्टी जी खुब कहते हैं कि कोई सूत्र 50 उसके बाद लिखा है बहुत अब्सर्विशन की बाद लिखा है और उन्होंने जो कहा है वो बिल्कुल सही निकला है उन्होंने एक सूची बनाई है 48 रोग उसमें हैं और उनका कहना है कि जो ये चार सुत्र का पालन करें ये 48 रोगों से जिंदगी वर मुप्त रहेगा औ इसलिए आपकी जिंदगी में बिना किसी दवाते और बिना किसी अत्रिक्त महनत के आप ठीक और नोरोगी रहना चाहते हैं स्वस्त रहना चाहते हैं तो ये 4 सुत्र बहुत सरल है इनका आज से ही अपने जिवन में पालन करू कर दीजे पहला सुत्र है बोजन के देल पास पानी नहीं के दूसरा सूत्र हैं यह जोतसरे हैं लुक्त करकर के दीं 이야기 को में तो यह सुत्रों के आधार पर हम से वह पुषभा नहीं बागमट रिशी की जो पुस्तक है ना आश्टांग हिंदो वो हमने बने गाई वो तो संस्कृत में है हमने उसका हिंदू जिया है यहां इस पॉल पर है आप चाहें तो ले सकते हैं इसी सूत्र पर आधारित एक पुस्तक है स्वदेशी चिकित्सा सौंबर चिकित्सा इसी आप चाहें तो ले सकते हैं इनको पढ़कर और ज्यादा जैनकरी लेकर और दूसरों को माहिती हो सकते हैं और इस विश्र पर ऑदियो सीदी भी है वो भी आप ले सकते हैं आभार आपका धन्यवार कल शाम को सावे आज बज़े फिर मिलेंगे आगे के सुच्त्रों के साथ कल आपके साथ मैं अपनी जित्वगी को निरोगी बनाए रखने के लिए रोग मुक्त होने के लिए कुछ सूत्र बता रहा था और वो सूत्र भारत देश के एक बहुत महान व्यक्ती प्री बागवट द्वारा लिखे गए बस अंतर इतना है कि बागवट जी ने इतने सू क्ल कर आपको उनका हिं कि करके सीधे बाप कर रहा हूं उन्होंने हमारे जीवन को शुपी बनाने के लिए निरोगी बनाने के लिए लगवट साथ हजार शूत्र लिखे ए उसमेंसे मैंने कल आपको चार सुत्र बताएगे और वो सुत्र पानी के बारे में है कि हमको हमारे जीवन में भोजन के तबकाल बाद पानी नहीं पीना चाहिए वो पहला सुत्र पानी अगर पीना है तो लगब भोजन करने के एक से धेड़ गेंटे के बाद पीना चाहिए दूसरा सूत्र जाने बताया था वो ये कि पानी कभी भी एक साथ पूरा लेगी पीना चाहिए थोड़ा थोड़ा करके, सिक करके पानी पीना चाहिए जैसे हम चाय पीते हैं, काफी पीते हैं, गरम भूट पीते हैं, ऐसे पानी पीनी की बात कहीं थी तीसरा सुत्र ये था कि सुबह सुबह जब आप सोकर उठते हैं, तो सबसे पहले पानी पीना चलिए, कम से कम सवाली तर कम से कम सवालीटर सवालीटर का मुखलब होता है बड़ा ग्लास भरके पी फिर आपकी समस्या हो सकती है कि एक साथ इतना पानी पीना मुश्किल है तो मैंने आपसे यह कहा था कि आप एक ग्लास से पीना शुरू करें धीरे धीरे दो करें फिर पीन तद जाए और उसको नियमित रूप से अपने जीवन का हिस्सा बनाए इसी सुत्र को मैंने दूसरे तरीके से यह कहा था कि आपका दिन शुरू होना चाहिए पानी से दिन की शुरूआत पानी से होनी चाहिए चाहिए से नहीं कौफी से नहीं किसी भी दूसरी वस्तों से नहीं पानी से तिकी शुरूआत होनी चाहिए तो वो इसी सुत्र का अंग है और चौथा और कल का आत्री सुत्र था कि ठंडा पानी कभी भी नहीं पीना चाहिए ठंडे पानी से मतलब है पुरिस पर रखा हुआ पानी बर्फ डाला हुआ पानी वो आपको कभी भी नहीं पीना चाहिए कारण भी मैंने बताई थे इसके ठंडा पानी अगर आप पीते हैं तो शरीर में बहुत तेजी के साथ संकुचन आता है सभी अनुप्रत्यम्गों में ठंडा पानी आपके पेट में जाने के बाद गरम करना ही पड़ता है अगर वो गरम ना हो तो आपका शरीर ठंडा पड़ जाए और शरीर ठंडा हो जाए तो म्रत्यू हो जाए इसलिए आप इतना भी ठंडा पानी भी है शरीर उस पानी को गरम करेगा और शरीर को पानी गरम करने के लिए उर्जा की जरूरत पड़ेगी जैसे आपको अपने स्वेम पाथ गर्वे कोई जीज गरम करने के लिए अगनी की जरूरत है वैसे ही पेट को भी जरूरत पड़ेगी और उस अगनी के लिए पूरे शरीर का रख पेट की तरफ दोड़ेगा वो रख पूर अलग अलग अगों में को सुऩा अधिन और मेड़ों दर और नंगों की अपनी स्थी खराब होते जाएंगे तो एक दिन आपको आपको सुनाए देगा या कोई डॉक्तर कहेगा कि आपकी तो किड्नी फेल हो गई कि आपका लीवर खराब हो गई आपका हिरदर्य खराब हो गई तो यह समस्तков सुन्य गडा 열oga तब ध्यान आएगा कि कहा पूंसी ऐसी गल्पी कि तब ध्यान आएगा कि आपने कौन सी ऐसी गल्टी की जो आपकी किड्नी फेल हो गए और धीरे धीरे आप जब प्रिशलेशन करेंगे तब पता चलेगा कि आपने बहुत दिन ठंडा पानी प्या जिसका दुश्परिणाम ये आपको देखने को मिला तो इसलिए मैंने आप से कल के सूक्तरों के बारे में ये कहा था कि थंडा पानी कभी न प्यें मैंने दुनिया में बहुत सारे लोगों को देखा है जो थंडा पानी बहुत ज़्यादा पीते हैं और सबसे ज़्यादा गंभी रोग उनको होता है मल बद्धता, कोश्ट बद्धता, कॉस्टिपेशन जिसको आप अंग्रेजी में कहते हैं। उनकी कभी भी आते साफ नहीं होती, पोठ खुलकर साफ भी होता, संदास अच्छे से नहीं होती, और जिनको संदास अच्छे से नहीं होती, उनको दुनिया के सब रोग आते हैं। आईवरेज में ऐसा कहा गया है, कि ये जो कोश्ट बद्धता है, मल बद्धता, ये सबसे खराब बीमारी है दुनिया की, जो एक आजाए शरीर में, तो सेक्डों बीमारी हों को ये बुला लेती हैं। इसको मजाग में लेकिन गंभीता से कहा जाता है, कि ये मदर डिसीज है, नहीं सबी बीमारी हों की आई रही कोश्ट बद्धता, अगर ये आ गई, तो सब बीमारी हैं आपको आने वाली हैं, हर्ट अटेक भी आएगा आपको, अनिद्रा की समस्या भी आएगी आपको, तो एक छोपी सी बीमारी आपके शरीर में आएं तो सेक्डों बीमारी हैं आएं। इसलिए कल्मा ने कहा था कि सबसे गंबीर बात आयुर्वेट चिकटसा की वो ये, एक छड़ा पानी कभी ना पिया हैं। पानी हमेशा इतना गरम पिये हैं जितना आपका शरीर बरदाश्ट करता है। हम अपने शरीर को अगर नाप के देखें तात्मान के रूप में तो शरीर का सामान में तात्मान सेंटीस डिगरी सेंटीग्रेट के आसपास होता है। तो आयुर्वेट की दिवस्ता ये है, नियम ये है, कि 37 डिगरी सेंटीग्रेट जितना गरम आपका शरील है, कम से कम इतना गरम पानी के जोलूदी है। लेकिन गरमियों के दिन में, जो आजकर चल रहा है, मिट्टी के घड़े का पानी आप पी सकते हैं, माटले का पानी पी सकते हैं, क्योंकि मिट्टी के घड़े में रखा हुआ पानी ठंदा नहीं माने जाता। जो सामान में तापमान होता है लगब उससे एक या दो डिगरी ही कम होता है लेकिन रेफ्रीज रेटर का जो पानी है और बरफ का जो पानी है इसका तापमान तो बहुत कम होता है रेफ्रिज रेटल में पानी रखा है तो उसका तापमान चार डिगरी पाँच डिगरी के आसपास पहुंच जाता है जो शरीर से बहुत ही कम है इसलिए फ्रिज का पानी बरफ डाला हुआ पानी बिल्कुल निशिद है आई रुभेट मैं पानी को सिप करके पीने की बात मैंने आपसे पहीती उसका कारण भी मैंने कल समझाया था फिर से बता देता हूं कि मुह में हमेशा लार बनती है और यह 24-30 बनती है यह कभी भी बन नहीं होती है कभी ज्यादा या कभी कम हो सकती है जब आप सो जादे है आपको तो यह मुह की लार बनना ठुड़ी गवोली हो जाती है बंद कभी भी मुख़़ोटी है अब यह मुह में जो लार बनती है यह सतक पेट में अंदर जाए तो आपकी लिए बहुत उसक्योगी है कारण क्या है यह जो लार है यह चारी होती है door पीट में अम्ल मिल जाएं तो यह न्यूटरण हो जाता है और है मिज्ञान की भागण में कहते हैं कि अम्ल पैट में जाता है तो आपके पी ग्र। आपके खेंना में पेड़ जो है सांब फीर जाए नूटरंग हो जाए ना वो चारीय रहे ना अंगलिय बने इस द्रश्टी से इस लार का पेट में जाना बहुत आवश्च्छ है आपने कई बार यह देखा होगा कि दुनिया में बहुत सारे जानवर हैं जिनको कभी छोट लग जाए उनको कभी तकलीफ हो जाए तो वो चाट चाट के अपने को खीक कर चाटने में क्या है जीप पर बनने वनी लार है उसमें सबी तरह के आउशदिये तब को है मनश्व में भी और जानवर है तो इसमें इतनी जादा ओशदिये है लार में कि ये सबसे जादा कीमती पानी जाती है शरीर के इसलिए इसका एक काम भी खराब ना हो इस द्रश्टी से ये बार बार अंदर जाए इसके लिए पानी हमेशा थोड़ा थोड़ा करके पीना लाए परियाथ मातरा में अंदर जाए तो ये एक नियम था और बाखी के दो नियम थे कि खाने के बार कभी भी आप पानी ना पिये पानी हमेशा एक बेव जिश्टे के बात जिए व्यों कि खाना खाते ही आपके शरीर में पोड़ में अग्दी प्रदीप होती है जो अगनी शाम कोंगी तो भोजन का पाचल नहीं होगा और भोजन का पाचल नहीं होगा तो वो सरेगा और सरा हुआ भोजन सेकुण रूप पैदा अगरेगा मैने कल आपको इसका एक सरल उढहरेंट दिया था कि स्यम्साइट ढ़र अगर अगनी ना हो तो कोई भी भोजन नहीं बना सकते है आपके पास चावल है बहुत अच्छे क्वालेटी का दूद भी है बहुत अच्छा लेकिन अग्नी नहीं है तो खीर नहीं बनाएं गया बनी नहीं सकते है चावल है पानी भी है अगनी नहीं है तो भात नहीं बनेगा डाल है और पानी है और सब तरह के अच्छे वसाले है लेकिन अगनी नहीं है तो डाल नहीं पखेगी ऐसे ही पेट के अंदर अगर अगनी नहीं है तो कुछ भी नहीं पखेता कितना भी अच्छा भोजन करिये अगर अगनी तक तो नहीं है तो भोजन कभी नहीं पचेता तो अच्छा भोजन करना महत्वपूर नहीं है अच्छे भोजन को पचाना बहुत महत्वपूर तो ये अगनी तक तो बराबर आपके शरीर में काम करता रहे इस द्रश्टी से भोजद के पत्काल बाद पानी नहीं पीना ही अच्छा होता है ताकि अगनी अपना काम करे एक से बेड़ गर्टे के बाद आप चाहें उतना पानी पी सकते हैं ये छोटे-छोटे चार सूत्र बेरे आपको कल बताए अब इन चार सूत्रों के बादे में आपके मन में कुछ शंकाएं हो सकती हैं कुछ प्रश्न हो सकती है तो अभी आप 5-7 मिनित में, 10 मिनिट में पूछ लीजई तो आगे के 10 सूत्र में आज और बताने वाला हूए कल ये जो चार सूत्र जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपके सामने दोराए हैं इनके बारे में आपके दुन में कोई भी शंका हो कोई भी प्रश्न हो तो आप जुरूर पूछनी जी ताकि आपकी शंका का समाधान हो जाए और बाद आपको अच्छे से समझ में आ जाए आप चाहे तो मराठी में प्रश्न पूछ सकते हूँ मैं मराठी बहुत अच्छे से समझता पूछे जी बहुत अच्छा पूछे ये प्रश्न का मैं इंतिजार कर रहा था कोई पूछे तो मैं बताओ उनका प्रश्णी यह है कि भोजन के पहले पानी पीना क्या है जरूर पीजिए उसका समय एक प्रह है आपको अगर भोजन करना है दस बजे मान लीजिए तो नौ बज़ कर बीस मिनट पर आप भरपेड पानी पी सकते हैं भोजन करने के चालीस मिनट पहले आप भरपेड पानी पी सकते हैं आप देख लीजिए आपके भोजन का समय क्या है दस बज़े है तो नौ बज़ कर बीस मिनट पर ग्यारे बज़े है तो दस बज़ कर बीस मिनट पर बारे बज़े भोजन गरना है तो क्या है बज़कर 20 मिनट पर भोजन से 40 मिनट पहले एक लीटर दो लीटर पांच लीटर जितना पीने की आपकी कैपसिटी है उतना पानी की सकते है ठीक है कि खाना खाते समय बीच मीच में फी सकते हैं क्या आपको एक चोदो जानकारी इसकारे में मैं दे दूँ अगर आपके शरीर में कोई बहुत गंबीर बीमारी है जैसे मैं नाम से बताता है एक बीमारी आती है जिसको मूर ब्याद करते हैं इसी का एक छोटा सा स्वरूप है जिसको बवासीर भी करते है और सबसे खतरनाक स्वरूप में ये बीमारी आती है तो भगंदर हो जाता है तो बवासीर, मूर्वयाद और भगंदर ये तीनों बिमारी किसी के भी हैं तो उसको भोजन के बीच बीच में पानी पिने की अनुमत्ती है जिसको बवासीर, मोर्वया, बगंदर ये तीनों बिमारियां मैंसे कोई भी एक या दो या तीनों एक साथ है आई रुवेट में ऐसे व्यक्ति को भोज़त के बीच बीच में पानी पीने की सलाह दी है अब आप देख लिजिए कि अगर इन में से तीनों में से कोई बीमारी है तो आप बीच बीच में पानी जिरूर भी सकते हैं लेकिन अगर ये तीनों बीमारियां नहीं है तो गलती से भी बीच में पानी मत पीजिए नहीं तो ये तीनों बीमारियां आईगी आप जानते हैं ये मुणवया, बवासीर और भगंदर ये तीनों शुरू होते हैं कोश्ट बद्धता से मल बद्धता से बहुत दिन अगर आपको फोट साथ नहीं होगा तो यही बीमारिया शुरू होगी बवासीर, मुणवया और भगंदर ज्यादा दिन को constipation पहता है मल बद्धता गोश्ट बद्धता रहती है उनी को ये तीनों विमारी आती है और मल बद्धता होने का सबसे बड़ा कारण है पानी पीना भोजन के बाद इसलिए अगर आपको है 82 मूर्जात वगंदर्थो चरूर पिलीजे लेकिन नहीं है तो बद्धती एक और विकल्ब है लेकिन वो कभी-कभी रोज के लिए नहीं तो क्या विकल्ब है अगर आप भोजन ने एक से ज़्यादा अन्न खा रहे हैं एक से ज़्यादा अन्न खा रहे हैं मतलब जवारी की भाजरी भी खा रहे हैं और भाग भी खा रहे हैं दो अलग अलग अन्न हैं आप गेहूं की रोटी भी खा रहे हैं और भाग भी खा रहे हैं तो गेहूं और भाग मने चावज दो अलग अलग अन्न हैं तो आईरवेर्वेर्ट ये कहा है कि कहीं विश्वेश परिस्टिती में एक से ज़्यादा अन्म खाने वाले लोगों को बीच में पानी पीना चपता है लेकिन कब एक अन्म की सवाप्ति आपने की और दूसरा शुरू करने वाले हैं दोनों के जंक्शन पॉइंट पे मतलब जवारी भाकरी तो खाली अब आप भात खाना शुरू कर रहे हैं तो भाकरी खाने के तुरंद बाद और भात खाने से पहले एक घूट पानी पीश सकते हैं गेहों की रोटी खाली अब भात खाने की तयारी कर रहे हैं तो गेहों की रोटी खाने के बाद और भाद खाने से पहले एक घूट पानी पीश सकते हैं लेकिन ज़्यादा पीने की इक्षा हो तो ऐसा हो सकता है तो आयोवेट में उसके लिए बात ये कही है कि आप घर में जो डाल बनाते हैं डाल उसमें जास्ती पानी डालिए और डाल का पानी पीने आपको साधा पानी पीने से दिशित्त किया है आईवेट में लेकिन डाल के उपर का पानी आप चाहें उतना पी सकते हैं तो आप भोजन करने के लिए बैठे हैं और आपको आदत है कि हम तो बिना पानी के तो खाई नहीं सकते तो आप पानी डाल का लेते बहुते मुंकी डाल बनाई है पानी जास्ती डालिए डाल अलग रखिये पानी गिलास में निकाल के उसको खाने के साथ पीते रहे तो आप बोलेगे इसमें कोई तकलिफ नहीं इसमें तकलीफ नहीं है क्योंकि कल मैंने आपको यह जानकरी दीती, कि पानी जिस चीज मैं मिला दिया, उसी का बहुत हारण करता है। दाल का पानी में दाल का गुँँ है, पानी का नहीं है। है कि इसलिए दानिका पानी आप चाहे तो ह्किला कि पीht सरें लेकिन साधा पाणी कीने के लिए आयूने मैं बना किया आगणिन है के फिर्ट ऑच्छी से भील्ग नहीं पीना कि यह सब बकूझ खूट बरते ही पीना आप सभी द्रव पदार्फों पर लागु करते हैं जिस वस्कूं में पानी मिला हुआ है वह सभी को भूट भूट करके पीना जाल का पानी पीना है तो भी घूट भूट भूट कुछ डाल कीदाल का पानी आगए तो उं को बहुत कि दाल का पानी गाले До तो बहुत उनके लिए फाइदेकारद होगा। तो बूढ़े लोगों के लिए जिनकी उम्र 70 वर्ष के उपर हो गई है वो कितनी वी उपर हो उनको अगर पानी जादा पीने की ज़रूरत पड़े तो मुंग की डाल नमबर एक और मसूर की डाल नमबर दो तुवर की डाल जितना कम खाए उतना अच्छा है बोड़त की तो कभी भी न खाए वही अच्छा है जूस अगर ठंडा प्याद है भी कुण नहीं ठंडा जूस कभी भी काम नहीं आएगा हां एक विकल्प है कि आपको दूद अगर पीना हो तो ठंडा पी सकते हैं लेकिन कब उसकी व्यवस्था ये है कि जिनको अलसर की बीमारी है अलसर आप समस्ते हैं पोड़ में घाव होना खासकर आहार नली में अन नली में घाव काहो ना उसको अंग्रेजी में अलसर कहते हैं ये अलसर की बीमारी जिनको है उनको आई रुबेंच ने नियम बनाया है कि वो ठंडा दूद पी सकते हैं अलसर है तो और अगर नहीं है तो कुछ भी ठंडी चीज पीनेगी अनुमती अलसर को चाच नहीं चलती है अलसर को चाच कभी-कभी एक परिस्थती में नहीं चलती जब अलसर प्रैक्टिक अलसर में बदल जाए तो चाच उसके लिए जहर जैसी हो जाती है बिल्कुल जहर होता है एक डाप्टर नहीं अलसर के लिए एक चाच बताया था लेकिन वो चाच कैसी फ्रीक्वेंट की हो फ्रीक्वेंट समस्तर मैं इसका हिंदी करके या पराटी माने उस पर कोई उप्चार करके चाच पीना उप्चार किया हुआ जैसे उप्चार कैसा उसमें जीरा डाला गया हो काला नमग डाला गया हो सेधा नमग डाला गया हो यह उप्चार करना हुआ इसी तरह से चाच को गरम किया गया हो यह उप्चार करना हुआ या थोड़ी देर के लिए उस चाच को किसी चादी के पात्र में रखा गया हो यह उप्चार करना हुआ तो उप्चार करके एक तो होती है सीधे सीधे चार्च, सीधे सीधे माने दही में पानी बिलाया और आपने वो चलाया और उसमें से फक्कन निकाला, ये जो चार्च है, ये सीधी चार्च है इसके बाद इस पर उप्चार करना, तो इसमें सेधा नमक मिला दिया, काला नमक मिला दिया, जीरा डाल दिया, बगहार कर दिया, चांदी के पात्र में थोड़ी देर रख दिया, इस तरह का उप्चार करके ली गई चार्च, ये मैं आपको कल नहीं परसों बताने वाला अभी तो आप वो सवाल पूछिए जो विशय कल से हमने शुरू किया है और आज मैंने आपके सामने फिर से रखा है पानी के बारे में चार सुत्र जो कल मैंने बताये हैं इनके बारे में पूछ लीजे जल्गी से पूछ लीजे ताकि आगे दस सुत्र मुझे आज बताने हैं आपको सुबह जरूर पी सकते हैं लेकिन आपके शरीर में कोई तकलीज हो तो ये नियम नीबू डालकर पानी पूने का उनके लिए है जिनको कफ की ब्रंधी बहुत हो गई कफ की ब्रंधी हो गई मतलब वजन बहुत बढ़ गया ये वजन बढ़ना कफ की ब्रंधी का निशानी है मेर बढ़ गया वजन बढ़ गया बोटापा हो गया अब आपको तकलीज बहुत है तो आयरोवेत में एक सूत्र है श्लोक है कि नीबू डालकर पानी पूना अगर आपका वजन समान है, सम्यक है, जितना होना चाहिए उतना ही है, तो नीबू डालकर पानी पीनी की आपको उतनी आवश्चता नहीं है, साधा पानी ही आपके लिए बहुत अच्छा है, लेकिन अगर इसी परिस्क्ति है कि वजन बहुत बढ़ गया है, तो जरूर नीब सुट्र जो मैंने बताए है, ये आपके दिमाद में बैठ जाए, इस द्रश्टी से उस से जुड़े हुआ प्रश्ट से चाहिए, कल इस प्रश्ट कातनी आप ही उत्तर आने वादा है, मेरे भी आपकानी है, जी बहुत अच्छा प्रश्ट, मैं इतनी देर से इत्वार कर जाता को ये बूठ है, इन oh ने पूछा है क्यों ने खुल बताया कि सुभ उटते ही पानी पेना चाहिए, अप्रश्ट वन प्रश्ट पूछ लिया कि उठते ही पहले मुशाफ करना चाहिए, तक पानी पिए या बिना मुशाफ करके पानी नहीत लिए, मैं ने आपको तो तो रात्री में जो लार बनी है वो मूँ का पानी जब आप ठूपेंगे तो जाने वाली है तो ये सबसे कीमती चीज है जो आप मूं के साथ ठूपने वाले है इसलिए आईरुवेद ये कहता है कि सुबह उखते ही बिना मूँ साथ कि ये पानी पीना चाहिए बिना मूँ अगे ये तो फिर मूँ साथ करके सो जाए आठ को जब भोजन आपने कर लिया और सब कुछ आपता हो गया आपको कुछ खाना पीना नहीं तो मूँ साथ करिए, दाथ साथ करिए मन्जन करिए, और सोज़ें, ताकि सुबह उटते ही पानी पीने में माने सिक रूप से आपक आदर्श समय तो ये है साड़े चार बजे के आसपास आदर्श सुबह साड़े चार बजे से लेकर 45 मिनट का समय है आईरुवेट में उसको बिल्कुल निश्चित रूप से लिखा है बागवट रिशी ने एक श्रोग में बहुत इस्पश्ट लिखा है कि सुबह का उशा पान मने सुबह का पानी सारे चार बजे से सबाब पांच बजे के बीच में पीना सबसे अच्छा होता है क्यों कारण भी है इसका मैंने आपको कल कहा था फिर आज गुहरा राओ ताटी द्यान में रहे सुबह जब होती है सुर्य निकलने से पहले का समय इस समय शरीर में वायू का प्रभोग सबसे ज़्यादा होता है दुबहर जब होती है सुर्य बहुत देज कपता है उस समय शरीर में पित्त का प्रभोग सबसे ज़्यादा होता है और शाम को जब सूर्य सम तीन तरह की व्यानियों वो मानते हैं अयरुवेत का वाक जिसको वायू भी कहते है पित और कफ तो सुबह सुबह का समय वायू का प्रभोग सबसे ज्यादा होता है और भागवत सब्सक्राइभ तो सब्सक्रान पहले कुछ प्रमाइण में कि अ आप सुबह सब्सक्रामाद इसलिए बोला जाता है ना सुबह उठकर पहला सुबह उठकर लोगों को यह आने जाने के बारे में तो शरीर में भी वायू का प्रकोप सबसे ज़्यादा है तो वायू को शांत करने की ताकत दुनिया में किस चीज में सबसे आसान है तो कल मैंने आपको एक उधारत दिया था कि बहुत देज आंधी चलती हो दूल उड़ती हो और अचानक से बारिश हो जाए तो क्या हो ना सब कुछ शांत हो जाए ना माने पानी की ताकत है वायू को शांत करने के तो आयुरवेद में बागवर्ट रिजी ने कहा कि सुबह च सब्सक्राइब तो इस समय अगर आप पानी पी लेंगे तो शरीर की वायू शांत रहेगी और वायू अगर शांत रहेगी तो वायू से उत्पन होने वाले लगमत और तालीस रोग आपकी जितनी इवेक तभी भी नहीं आएंगे कि वो आपके पानी के बात है तो प्रणायम करने की बात है तो प्राणायम के बीस मिनट पहले आप पानी जरूर पी सकते हैं प्राणायम का जो समय दिए तो प्राणायम क generosity जरूर आप 20 मिनट पहले आप पानी THAT कि ओर तो यह कहना है कि आप प्राणायम करिए लेंकिन प Like करम सैंप्रत वोने के बात करЯ रहे Eugene तो प्राहयाम तो लित्तिकर्म के बादी होने वादा है तो ऐसे तो आशामने रूप से 30-40 मिनट उसमें जाने ही वादे हैं इसलिए मन में ये दुरिधा मत रखें आप तो उठते ही पी लीजे पहले पानी याद नहीं आती है तो राप को अपनी चार पाई के नीचे पानी परकड़की उठते ही ध्यान आजाएगा तो पीने का तरीका मत भूलेगा एक एक सिफ करके आनंद लेते हुए मूं में उसको घुमाते हुए पीना सुबह का पानी तो मूं में घुमाके ही पीजिए एक बार भरा ऐसे ऐसे फिर पीना ताकि यह जहां भी लार्च पी हुई है वो उसमें घुलकर अंदर आज़ा है पानी पीने के बार की मीद आ रही है तो कोशिश करें कि थोड़ी देर में उठें अगर आपको ऐसा लग्षा है कि पानी पीने के बार की नीद आ रही है तो इसका मतलब है नीद पूरी नहीं हुई है तो उठने में थोड़ा आदा घंटा विलंब कर दीजें देर सहीं किये यह मत करिए कि पानी पीके फिर्स हो जाए क्योंकि पानी पिया है वायू का प्र प्रपो बढ़ए यह जरूरी है Works और अगर आपने पानी पेलिया है वो निद अच्छी आएगी पानी रिपस्ति मिली ने लिकिन प्रशनरी ये है कि क्या पहली दिन से वहालीस दिन करना प्र रखते के बाद दो गनास ऐसे बढ़ते बढ़ते जाना और प्रहते बढ़ते उसको सवहाली है तो एक तो प Conseément मनेक सीमम कितना पानी में पी सकते है उसका पते है आप गजंत इतना है उसमें 10 भार जी और में गदी है इतनी जितना भाद यह माई हो दिक wat एक दिन में जितना भोजन करते हैं उसमें दसका गुणा करते हैं उत्ता मिनीवम पानी जैसे मान दीजे सारे तीन सो ग्राम भोजन आपका है एक दिन में तो दसका गुणा कर दीजे सारे तीन लीटर पानी एक दिन में कम से कम होना चाहिए अधिक से अधिक इतना होना चाहि पू सब्सक्राइब नियम उनके लिए है जिनको बहुत तकलीफ है श्रीर में ऐसी जिसके कारण अंदर के शरीर में ताम्र की मात्रा कम हो गए है उनके लिए यह है माने हमको ऐसी कोई बीमारी हो गए जिस बीमारी में तावे की मात्रा शरीर में तावा होता है शरीर में सोना भी होता है शरीर में चानी भी है शरीर में लोहा भी है ऐसे 18 तक कुछ है हमारी शुटिए और ये सब मिट्टी से आए हैं मिट्टी से जो कुछ भी अन्द पहदा होता है उसमें ये सब होते हैं हम उसे खाते हैं तो हमारे प्रीज में आते हैं तो शरीर में तावे की मात्रा जब कम हो जाती है तो कई बीमारियां आती है उन्मेसे एक वीमारी बतोग जो आज कल बहुत आती है सिर के बाल जलभी जलना ये जितने बाल ज़रने वाले वरीज हैं जिनको ये शिकायत है कि हमारे बाल बहुत तूट रहा हैं समझ लीजे शरीर में तावे टत्तु की कमी हो गई है बने तावे की कमी हो गई है तो ऐसे लोगों को तावे के लोटे में रखतर पानी पीना बहुत अच्छा होगा बाल बहुत मजबूत हो जाएंगे इसी तरह से आँखों की रोशनी कम हो गई है उसमें भी तामर कट तो कम हो जाता है तो उनके लिए बहुत अच्छा है कि तावे में रखा हुआ लोटी का पानी आप पीए ऐसे कुछ मरीज हैं जिनके बारे में कल और परसों दोनों दिन में बताने वाला हूँ कि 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 को ये पीदा है लेकिन आज प्रशन आ गया इसलिए इशारे में कहता हूँ कि अगर आपको कोई बीमारी नहीं है तो सादा पानी ही आपके लिए सबसे अच्छा है और अगर है तो कल आप ध्यान रखिए गाँ मैं बीमारीयों की एक सूची पढ़कर बताने वाला हूँ उसमें आप कहां फिट होते हैं उसके हिसाब से आप तावे के लोटे का पानी पी सकते हैं लेकिन एक चीज हमेशा याद रखिए तावे के लोटे का पानी लगातार नहीं पी सकते हैं बीच बीच में उसको रोगना पड़ता है तीन महीने लगातार पी लिया अब एक महीने छोड़ दीजिए फिर एक महीने छोड़ दीजिए फिर तीन महीने पी लिजिए फिर एक महीने छोड़ दीजिए फिर तीन महीने पी लिजिए फिर ऐसे करके चलेंगे तभी उसके पढ प्रश्न कोई शंका कोई हो गया है अच्छा यह प्रश्नकर आप नहीं कर रहे हैं और पानी के बात चले इसी एर थोड़े संदर्द में का इसे इसे शांध करना कफ को कैसे शांध करना वाग इसाथ को कैसे शांध करना वाग यह सम पताने हो जैलन को कही है अब बताऊंगा करना हो तो एक कम से कम 20 मिनट बाद आपने सुगर पानी पिया और पानी पीने के 20 मिनट बाद आप चाहिए तो कुल्डा राकुम कर सकते 40 मिनट बाद कुछ भी खा पी सकते हैं जी आता है तो आने दो ना वो मिट कर दो अगर ऐसा लग रहा है आपको होगा वो कब जब आपने शरीर की छमता से ज्यादा पानी पीलिया मैंने सवाल लीटर बताया अगर देड़ लीटर पीलिया तो बाहर आएगा तो उसी स्कती में निकल जाने पर रोकना नहीं है अगर आपको मुटिंग के साथ पानी बाहर आ रहा है पीने के बाद तो कर दो मुटिंग निकल जाने दो ओको उसको रोकनी चीज़रूरत नहीं एक तो दिन ऐसा होगा तीसरे दिन से चीख हो जाए और नासता करने के एक से बिड गंटे बाद कीमें की जैसे में कानियम वही नास अगरे के बोजन करने के बोजन करना हो या नाश्ता करना हो उसके देल धंके बादी पानी पीना हो चाहे जितना पेड़ बरके नारियल का पानी पी सकते हैं क्योंकि उसमें नारियल का गुण का पानी का नारियल का पानी माने रस रस की श्रणी में आता है जैसे गन्मे का रस पूस का रस बोजन के तुरन बाग पी सकते हैं नारियल का पानी बोजन के तुरन बाग पी सकते हैं आप बोजन के तुरन बाग पी सकते हैं आम का रस बोजन के तुरन बाग पी सकते हैं संत्रे का रस र कि रस में भी पानी है, तो भी रस पी सकते हैं, पानी नहीं पी सकते हैं, रस में पानी है, मैंने बतायता कि उसमें पानी का गुण नहीं है, उसमें वो फल का गुण है, जिसका वो रस बना है, जैसे नारियल के पानी में, पानी का कोई भी गुण नहीं मिलेगा, वो जो भी इसमें पानी का कोई हो नहीं मिलेगा जो भी मिलेगा वो ग्राग्षिका वो इसमें मिलेगा कि ठीक है आगे बढ़ें सोड़ा दिरे दिरे पेना चाहिए या जलती सब्सक्राइब सोड़ा पीना तो बहुत ही खराब है जहर पीना चाहते हैं सोड़ा मैंने कार्बंडा योखसाइड गैस मिलाया हुरा पानी कार्बंडा यौकसाइड ऑने जहर यह है चरीट दिन शारीफ करता चाहर यौकसाइट को बाहर निकालate यौकसाइड और निकाल लिए तो गया मुर्ख को प्याज करिए जो इन जी ए назyn성을ण लगाएंगे वहां या आपको शान्थ करेंगे यह दर में आग लगाएंगे यह इसको शान्थ करेंगे तो और गैस क्यों पी रहें अगर गैस की प्राब्लम है उनको दो बिल्कुल नहीं पीना चाहिए तो फिर कैसे ठीक होगी यह जैस्टी काब्लम यह ने कल और परसों बताएंवाला में आप चिंता मत करिए यह जिए आने वाला है एक एक लीमादी से बात करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि गैस है तो कैसे ठीक करना चाहिए अभी तो चार सुप्त बात हुई थी उस पर कोई प्रश्न हो संका हो जरूर पूछ लीजे ताकि आप ये कल से करें जरूर पी सकते हैं जरूर पीजिए मैं तो आपको ये भी कहूंगा कि पूरे बारों महीने कोबट पानी पीजिए अगर आपने थोड़ी भी सहन करने की शमता है तो पूरे बारों महीने क्या जन्वरी क्या फर्वरी क्या मार्च और क्या जूर सभी दिन कुमबट पानी पीजिए तो मैं आपको स्टांप पेपर पर लिखके देता हूं कि जिन्दगी में 103 रोग कभी नहीं आएंगे एक 103 रोगों से जिन्दगी भर आप बचे रहेंगे जिन्दगी भर अगर कुमबट पानी पीने के नियम डालें तो और यह बहुत अच्छा लगता है थोड़े दिन में आदर पड़ जाए तो बहुत अच्छा लगता है है सूप होगा कुमबट पानी सबको सूप होता है बाबारे जीव को टेस्ट खराब लगया है वो अलग बात है कुमबट पानी सबसे ज़्यादा सूप होता शरी में परसों आपको एक-कैमिकल एणीस बताने क्षाविया वाला हूं है जब थन्दापानी कीविते हैं उसको शरीर में पाचन होने के लिए कम से कम चार गन्य चालीश मिनट कि लख पापनी चालीश मिनटे रमक मजाय क्षिय को पानी के वही काम करने में उसका चार गुना सफे जाधा देता है जिंदगी पर पीयां तो भुवती अच्छा ऐं और जनको बाट की तक्लीप है उंके लिए तो कोवट पानी औ शभी है दवाओं जिनको भी वायू का पुकोप है उनको तो हमेशा ही कोबट पानी पीना सबसे अच्छी दवा है सबसे अच्छी आउश्य थीक है कल की बात समा जी आगे चले आप कुछ पूछ रहां तीछे बाइट अभी परसों बात करूंगा ना इस पर चले के सवाल रहेंगे आगे बढ़ेंगे अभी आगे के दस सुत्र और बताता है कल चार हुए आगे दस सुत्र बताता है पांचमें सुत्र है जो आयर्वेट चिकित्सा का बहुत आधार है मूल आधार है और अश्टार विहले में सबसे जादा इस पर जोर है वो ये जैसे पानी पीने के नियम है ऐसे ही भोजन करने के भी नियम है उनमें से एक नियम तो कल मैंने बताया था क्योंकि वो पानी के संदर में आया था हडू हडू गया यह सबसे बड़ा नियम है यह सब नाम है रिशतों के बहुत ताकत से इस बात कर जोर दिया है साङे अडू अडू कै दीरे घीरे खाना ले जलडी मत करो Infra कभी भी जल्दी मत करो खाए और कई रिश्यों ने तो ऐसा लिखा है कि अगर जल्दी है तो कुछ मत खाओ बिना खाए रही आपको ऐसा लग रहा है कि आप मुझे तो ट्रेन पकड़नी है और टाइम हो गया है और चूटने वाली है तो ट्रेन तो आप ठोड़ नहीं सकते त तो खाना छोड़ तो आप मोलेंगे भी जा भूके रहें भूके मत रहें ट्रेन पकड़ने के लिए खाना मत खाईए खाने को पैटल बंद करके ट्रेन में ले जाए वहां बैठके खाईए आराम से कहिए और इसको दूसरी भाशा में अगर मैं आज के लिए कहूं खाना ख खाना खाने के लिए बैठ रहे हैं और मन में बहुत आशांती है दर पर चल रही है इस्ट्रेस बहुत है तो ब्लड प्रशन रिश्चित रूप से बढ़ा हुआ होता है उस समय खाना नहीं खाना खाना शांत हो यहीं खाना इसके लिए सूत्र बताया कि बोजन आ गया अब करने की विवस्ता की गई आपके सामने भोजन रखा है अपने इस देव को थोड़ी देर दोती मिनट ध्यान करेंगे मन अपने आप शांत हो जाएगा शरीर में शांत हो जाएगा तो उस खाने का पाचन सबसे अच्छे तरीके से होगा और शरीर को जितना चाहिए शरीर उसमें से पूरी पोशक्ता ले लेगा ये बात हमेशा ध्यान रखिए ये पाचवा सूटर है खाना खाना है धीरे धीरे चबा चबा के खाना है और कितना चबाना है ये कल मैंने बता दिया था सिर्फ भियान दिला रहा हूं अपने अपने दांद गिल लीजे किसी को तियुको 32 है तो 32 बात चबाना और किसी को 30 है तो 30 बात चबाना किसी को 28 है तो 28 बात चबाना दीरे धीरे चबाच एक खाना और आप शुरू में 4-5 दिन तो गिम गिन कर चबाई ने चार-पांक दिन के आख खुद अपने आप आपत पर जाहेगी शरीर को वह बिना इंद कि इसलिए खाना खाते समय किसी भी तरह का तनाव किसी भी तरह की धर्वर किसी भी तरह की जंदवाजी कभी भी निम्त करते हैं उनका और उनकी उम्र दोनों ही लबी ये पाच्वा सूत अभी छटा सूत चटा सूत है वो ये कि खाना खा रहे हैं तो हमेशा बैठ कर खाना खड़े होकर कभी भी खाने का दियम मनुश्रों के लिए नहीं है जानवरों के लिए कule खाने के लिए को नहीं दो है जानवरों के लिए क्यों नहीं है बंध्रप्र जानवर चार पायों उंपर चलते हैं उनका जो सेंटर ऑफ ग्राइविटी घुरुटके, शरीर का मनुश्रय से भिन्न है क्योंकि मनुष्वि दो पाए उपर चलता है तो मनुष्वि का जोima चिंद रहे है और पशुओं का जो Agr utl marking है दोनो अलए है और उचार पाये हैं हम दो तों तो खड़े होंकर खाने के लिभे पशुवां को अनुमती है मनुष्ट को नहीं मनुष्ट को पैट करी खाना करें और अधार भॉसे सिस्टम भॉफैलो सिस्टम Strayer मुने मश्वी था मश्य खाती है करें है यह प्रता है तो भी आपको देनती आर्च कि आप जहां भी शादी में गए या किसी भी प्रसंग में गए और वहां बुफटे सिस्क्रम का में और तो आप तो बेट में खाना ले दीजे और कहीं बैठ कर खाई कि खड़े होकर खाना बहुती तकलीफ का तो अब क्या तकलीफ है वह आपको में बता देखाओ अभी आप बैठे हैं अभी थोड़ी देर में आप खड़े हो जाएंगे आपको अंतर महसूस होता है शरीप में बैठे होने मे कि क्वार खोटा हैं वेक्ते समय शरीर का गुरुप्तु केंद्र बदल जाता हैं अब इसका काने क्या होता है? जब आप खड़े होके खना साते हैं तो प्रत्वी का गुरुप्त्वा करशन जो बल है वो आपके ऊपर सफसे अधिक होता है जब आप खड़े हो चेहें तो जैसे ही आपने खाया तो प्रत्वी का जो गुरुत्वा प्रशनबन है वो सभी वक्तुओं को अपनी तरफ खीचने का होता है तो आप खाना खाईए तो नियम तो यह है कि यह धीरे धीरे ऐसे नीचे उतरना चाहिए लेकिन खड़े होके खाईए तो यह पूरा जल्दी से उतर जाए अब यह जल्दी से उतरा हुआ खाना है इसमें लार की मात्रा जो आहार नली में मिली चाहिए वो कम हो जाती है और गुरुत को केंदर बदल जाने के कारणी यह जल्दी से नीचे आता है तो इसके पाचन में फिर संकट पैदा हो जाता है तो खड़े होके जो खाना खाया उसको पाचन होने में बैठ कर खाना खाने से बहुत ज्यादा समय लगता है और समय ज्यादा लगता है शरीर के अंगों को भी तकीश ज्यादा होती है पाचन करने इसलिए आईरुवेट में बहुत स्तक्ति से नियम बनाया है कि जो मदुश्य जाती के लोग है उनको बैठ कर ही घोजन करना सबसे अच्छा है अब बैठना भी कैसा आपको कहेंगे ज आप समय लगाया हुआ है इसको सुख आसन कहते हैं इसको कहते हैं पेटना ही तॉकी यह कोरी सीपर ने कर खांग को यहां पले ल कि यृोप और भारत में च्यांतर टर है यूरोप और भारत में सबसे बड़ा अंतर है कि यूरोप में ठंडी होता है आप जानते हैं और इतनी ठंडी है कि एक परस में आठ महिने सूरी का प्रटाश नहीं निकलता आठ महिने और ठंडी इतनी होती है कि तापमान माइनस चाली सिगरी संपिम्रेट होता है जिनात्मा को बरफ पर जमी नहीं तो जहां ठंडी बहुत होती है उन लोगों के शरीर म स्ट्णोबियल फ्ल्यूट कम बनता है स्ट्णोबियल फ्लूट होता है यह जो जॉइंट से ना आपके सभी इन जॉइंट्स में रहता है अर्क्टियों के बीच मैं आपसमें जो तक्कर होगी है इसको बचाने के लिए घर्षन बचाने कर जैसे ढाडी में मोबिल डालते ह तो शनीर का मॉबिल ऑईल है जिसको स्नोवियल फ्यूट के तो जो ठंड वाले देश के लो हैं उनको ये कम होता है स्नोवियल फ्यूट तो वो जल्दी बैठ वोट नहीं सकते हैं इसलिए उनको नियम है जो खड़े होगे भी खाए या कुरसी तो बैठ के खाए क्योंकि ये उनका मुड़ नहीं सकता इस्टेफ होता है बहुत करफ होता है इसलिए वो मेज कुरसी को बैठ के खाते हैं डाइनिंग के बन पर भारत वासियों के लिए ये नहीं है मेज कुरसी पर खाना हमको तो जमीन में बैठ कर ही खाना सबसे अच्छा है तो आयुर्वेद ने इसक खरीद आये तो बिट भी सकता है ना तो आप पहेंगे जी पाइसा उतना नहीं मिलेगा थोड़ा कम मिलेगा लेकिन शरीम तो अच्छा रहेगा और मेरी एक सुझाओ है कि डाइनिंग टेबल की लखणी निकाल के उससे वो पट्टे बनागी जिसके ठाजी रखके खाना प कि इसी काम की चीज नहीं है डाइनिंग टेबल और दूसरे हिसाब से भी मैं सोचता हो कि डाइनिंग टेबल पिलपल पेका है कैसे बेका है यह रखा रहता है ज्यादा देख उप्योग तो मुश्किल से दिन में एक कलाकी होता है एक घंटे होता है कई जबी कभी तो एक ध पांच हजार होगे तो पांच हजार उपए कीमत कितने दिन के लिए आपने खर्च कर रखी है जहां डाइलिंग टेबल रखी है दस साल, 20 साल, 25 साल, 30 साल, 40 साल फालतू में इतना वेस्ट कर रहते हैं पांच हजार का 40 में भुड़ा कर रहते हैं लाहों रुपए की इंकम निकलती है जो आपने फालतू में घेर के रखती है जिसकी कीमत 500 रुपए स्प्यर फिट है आपके दर में डाइलिंग टेबल कित आप दिचित्र मुझे लगता है कि लोग क्या करते हैं घर बनाते अच्छा अच्छा इस सब्सक्राइब नहीं रहनी चाहिए उसको कवार और कच्छरे से भर करें हुआ हमसे अच्छे वोगाओं के शेथकरी हैं जिनकी अकन वह पता है ब्राइट लag नहीं बटाकर कोई कर वह ओर जर February वी बनातें हो कैसा फर्शेथ बनाते जिसको पांच मिनट महें इधर से इधन बेर मुफ कर सकें हटा सकें चार पाई बनाते हैं, चाहे तो विछा लिया, चाहे तो उठा के रख दिया, उठा के रख दिया तो कितना बड़ा स्पेस मिल गया, और विछा लिया तो उसका उप्योग हो गया, कितने होशयार अकल वाले लोग हैं, और ये इतने होशयार इसलिए हैं कि वो कभी पढ़ने जो पढ़े तो दिमाग रहा है हम सब पढ़े लिखे लोग अपने धर में खूड़ा कच्रा कवाल बर्बर के कुछ दाम नहीं है उसका कुछ दम नहीं है क्योंकि यह सब बेजान चीज़ है इसके मेरी धाब को बिलंती है तो फूड़ी जगे तो खाली तो इसको सच में निकाल दी अगर बेचना है तो बेच कीज़े और खरीदने का सोच रहे हैं तो बिल्कुल मत खरीदियो तो आप अ यह जाएंगे कि आपको तो बैठ नहीं होता गोगे में इतना दर्द होता इसलिए डाइनिंगे देट के यह गारंटी में आपको देता हूं कि कल के बाद आपकी बुड़ी का दर्द में कि कर दोगा जमीन पर बैठ के खाईए आपके गोड़ी तने अच्छे हो जाएंगे कि बहुत आसानी से आप डेठ पाएंगे डाइनिंग पेबल की तपी आपको जरूरत नहीं पड़ी तो खाना खाने का नियम हडू हडू गया साउकाश गया थोड़ा खाईए चबा चबाके खाईए दूसरा नियम हमेशा बैठ कर खाना खाईए खड़े ओंके मत खाईए आगे का तीसरा जियम खाना खाने में का यह बहुत ही महतु का है और इसको बहुत ध्यान से आप सुनेगा क्ताना खाते समें कभी दो घृत्व वस्तुए एक साथ मन्द खाईए लिए और दूल कभी भी एक साथ घृतर मन खाईए निय thirty तो दूद की कोई वस्तु साथ मत खाई जैसे आपको कड़ी खाने हैं तो बासुंदी मत खाई जैसे आपको कड़ी खाने हैं तो कड़ी मत खाई जैसे आपको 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 कड़ी मत खाई जैसे तो तूप मत खाईए तूप खाना है तो मत मत खाईए इसी तरह से उड़की दाल और दही यह बहुत ही खतरलाएं एक कॉम्बिनेशन उड़की दाल के साथ कभी दही मत खाईए दही के साथ उड़की दाल मत खाईए इसी तरह से कानदा और दूद कभी भी साथ में मत नहीं तो जिन्दकी में इतनी खराब बीमारी आएगी कि आपको रिशान है पापड़ और धूर कभी भी एक साथ मत खाई है नहीं तो बहुत ही खराब तकली पाने वन गया आयुरवेग में अश्टांग हिर्दय शास्त्र में सबसे महान व्यक्ति जिनका नाम था वागवड उन्होंने पूरी लिस्ट बनाई है विरुद्ध वस्तुएं क्या क्या है वो लिस्ट तो विस्तार से मैं परसों आपको बताऊंगा लेकिन आज चूकि यह सूत्र के आप तो जिनतगी में आपको कभी भी ऐसे रोग नहीं आएंगे जो लाइलाज है आज पर रोग आया है जिसको लिवकोडर्मा करते हैं लिवकोडर्मा आप सबस्ते पांड्रे नाग हो जाए यह उनी को होते हैं जो सतत्विरुद्ध वस्तुएं खाते हैं पांड्रे उनको मालूब नहीं है यह बीमारी एक बार घुज गई तो सालों साल निकलती नहीं है और एलोपेशी में तो इसका हिलाजी नहीं है और कई बार गिरुद्ध वस्तुएं साथ में खाएंगे जैसे पापड पापड में अगर उड़की दान है और आपने उसके साथ खालिय और यह दूर तो तयारी रखिए कभी भी हरे टकेट आएगा कभी भी आएगा बिना बताया इसलिए आयोवेत्ने बहुत सक्ती से नियम बनाया है कि हमें दो विरुद्ध वस्तों कभी भी एक साथ में आनी चाहिए आइस क्रीम खाना है चाय मत पीजे चाय पीने है आइस क् मत खाईए आइस क्रीम खाईए तो काफी मत पीजे गरम गरम भोजन किया है तो कभी भी आइस क्रीम मत खाईए आइस क्रीम खानी है तो गरम भोजन मत करिए ऐसी पूरी एक सूची है इसको हमेशा मेरा सभी माताओं वहनों से बिनंती है कि यह सूची में परसों आपको वि क्योंकि स्वैंपाग दर में कई बार ऐसी चीज़े हम करते हैं जो बहुत ही खराब हो और उसकी वजह से हम खुद इतने प्यूडित हो जाते हैं जिसमें लाकों रुपए हमारी जिन्दगी के चले जाते हैं वह एक छोटी सी गल्टी छोटी सी भूल जिन्दगी भर के लिए भारी पर लिए इसकी आयोवेद में बहुत सकती से यह नियम है दो विरुद दवस्तों को कभी एक साथ नहीं खाना फिर आगे का सूँख रहा है उसके तीन नियम में अगी तथ पता चुका हूं पहला नियम की धीडे धीडे साथ जल्ली कभी नहीं सुखा है दूसरा न न कॉया थे जर आ दुपहर को अगर आपने खाना खाया है दुपहर को तो बीस मिनट की विश्वरांती लेना बहुत आवश्चक है भोजन के तुरंट बाद दुपहर का भोजन करने के तुरंट बाद बीस मिनट की विश्वरांती लेना बहुत आवश्चक है और रात्री का भोजन करने के बाद कम से कम दो तास तक विश्वरांती नहीं लेना आवश्चक है दुपहर का भोजन किया तो आपको तुरंट बिश्वरांती लेनी ही चाहिए कोई काम करना नहीं बोजन करते ही विश्वरांती और रात्री भोजन किया है तो दो तास तक विश्वरांती कभी भी नहीं देगा अब कारण क्या है कारण मैं बताए मैंने आपको कहा है फिर वो दोराता हूं याद हो जाएगी वाच दुपहर को शरीर में पित्त का प्रकोप सबसे जादा होता है और पित्त एक ऐसी आवस्ता है जिसमें विश्वरांती अगर ना हो तो और भड़ंती है अगर आपको पित्त है तो शांती से बैठ जाएए तो फित्त भी शांत हो जाएगा और अगर आपने कामवाम करना शुरू कर दिया तो पित्त अतना भड़ंगेगा कि पूरे शरीर में आग लगेगी इसलिए दुपहर को आप सभी पाताओं को भाइयों को सब को मेरी विंती है कि विश्वरांती जरूर लीजे दुपहर का भोजन करने के बाद कम से कम 20 मिनट कैसे लेना है यह भी बता रहे हैं दुपहर को विश्वरांती जो लेनी है वह आपकी यह जो लेफ्ट साइड है इसको बहुत सुनतर शव्ड केरों में कघ। इसे कि यह वार्म वीकषी वाम माने लेफ्ट साइड में लेट के सोना है आप लेगेों तो ले लेना अगर जोप आ गई तो ले लेना क्या फाइदा है उसका वो में बताता है रात्री को छे पास्की जोप और दुपहर को वांग कुख्षी में 40 मिनट से एक गंटे की जोप दोनों बराबर दुपहर को वांग कुख्षी के समय अगर एक तास्की नीद आई है उसका उतना ही लाग है शरीर को जितना रात्री की छे पास्की जोपता होता है इसलिए आप सभी को मेरी विद्धी है सब काम छोड़कर बोजन के तुरंबाग विश्रांटी देंगे कोई भी काम इतना जरूरी नहीं है आपकी जिन्दगी में जितना जरूरी आपका शरीर अब आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो यह कह सकते हैं कि हम तो सर्विस मे बेंक में काम करते हैं बीमा कंपनी में काम करते हैं रेली में काम करते हैं या स्कूल में पढ़ाते हैं अध्यावब में हम कैसे विश्रांटी लेंगे दुपहरों को बोजन के बाद तो आपकी तो समस्या है लेकिन मैं आपको एक सच्छी जानकारी और आपको मजह आए ऐस आसी जानकारी देना चाहता हूं एक छोटा सा देश है उसका नाम है Australiis ऐसे उसका नाम मेंक्सिको ऐसे तुनिया भोजन के बाद 20 मिनट की विश्वरांती काम कानून बना लिया कानून बना दिआ कानून के देश में कोई भी कंपोनी में दुपहर बोजन के बाद 20 मिनट की विश्रांती अगर नहीं होगी तो कंपनी का रेजिस्ट्रेशन सरकार कैंसल कर देती है भारत में कब होगा बारत में कब होगा मुझे नहीं बालू लेकिन आप अपने घर में ये कानुन बढ़ा लेगे कि दुपहर को खाना खाया है आपको थोड़ी तो फुरसत लिकाली ही है 20 मिनट विश्रांती के लिए और वो वाम साइट माने लेफ साइट में लेट कर आपको लेड़ी क्योंकि म अच्छे सप ये तो विश्रांती बहुता हो लेकिन राग को निवके वी उतने आ य। क्योंकि राग को कफ की अधिक्ता बहुत होती है और कफ की अधिक्ता में सोना तकलीफ देता है इसलिए राग को भोजन के बाद दो तास काम करिए तहलिए भूमिए कुछ काम करिए भजन करिए कीरतन करिए अफ्यास करिए स्वाप ध्याय करिए दो तास के बाद ही सो लिए राघ्तरी को आजब्जे आपका जेवनियों प्वाँ तो दस बज़े सो सकते हैं शे बज़े हुआ तो अत garbage हो सकते हैं दो ठास्花 के पहले कभी नहीं सोना राइप अगर आपकी ऐसी कोई मजबूरी है जैसे आप ऑफिस में काम करते हैं 20 मिनिट विश्रान्थी का कोई समय नहीं है तो आयुरुवेद में आज के हिसाब से एक छोटी सी व्यवस्था बनाई है यह चरक्रिश्वी के समय नहीं थी बागवट्पी के समय भी नहीं थी यह आज क आधनी का युरुवेद की चिकित सखोंने थोड़े रिसर्च करके बताया हुए कि अगर आप वज्ज़ाशन में बैठ सके थोड़ी देर तो वह भी का है दुपहर के भोजन के बाद तुरंट थोड़ी देर वज्ज़ासन में बैट देए अब वो थोड़ी देर तीन मिनस से लेके 20 मिनट कर कुछ भी हो सकते हैं तो दुपहर के भोजन के बाद अगर आपको विश्रांती लेने की कोई स्पेस नहीं है आप कहीं ऐसी जगें फसे हुए हैं तो वज्ञासन को बैटें ट्रेंटे चलते चलते दिया वज्ञासन को बैट सकते हैं इतना तो है सीट पर तीन फिट चौड़ा और शेफिट लंबा तो भज्ञासन जरूर कर लीजे सीन मिनट से लेकर 20 मिनट तक तीन मिनट कम से कम 20 मिनट अभी आगे का सूत्र है वो बहुत महत्तुका है और आज से भी आप इसका पालंच है विश्रांती जब भी लेनी हो दुपहर को या राख को तो आपका जो सिर है यह हमेशा पूर्व की दिशा में रहे तो सबसे अच्छा पूर्व की दिशाना माने सूर्व की दिशाना माने सोते समय सिर हमेशा पूर्व में रखिए माने आपके घर में जो बैड है जो विस्टर है उसका सिर हमेशा पूर्व की दिशाना रखिए और नहीं रख सकते तो दूसरी और आखरी दिशा है वो दख्षण की है उत्तर और पश्चिम में कभी भी सिंख करके मत सोना नहीं तो बहुत जन्दी म्रत्यू आएगी उत्तर की दिशा व्रत्यू की दिशा है क्यों है वो भी जांए बेनाने कारण है इसका यंद्विश्वास नहीं है संपूर विज्यार वो क्या है आप ग्यानते हैं अपनी प्रफभी है इसका अपना एक गृत तो आकरशन बल है ग्रैमिटेशनल फूर्स जिसकों कहने और प् इसके भी दो से यह उत्तर है यह दक्षन है शरीर में शरीर का यह सिर है यह उत्तर माना जाता है और पाओं है यह दक्षन माने जाते हैं प्रत्वी का उत्तर है और दक्षन है प्रत्वी के उत्तर और दक्षन में सबसे ज़्यादा गुरुत्वातर्शन पन्द होता है अब मालीजे यह प्रत्वी का उत्तर है कलकुना गई और इसी तरफ आपने अपना सिर कर दिया तो उत्तर सिर का और उत्तर उत्तर मिलेंगे तो क्या होगा रिपल्शन यह फिजिक्स की बात है चोटी से एक दूसरे को दूर भेकेंगे रिपल्शन मने धक्का देना तो प्रत कि अब्ल्षा का हमारे शरीर को ढखाँ मारेगा सिर को ढखा घृत्तर हो तो इस पर और वाच्ड़ जो में गया तो आइश्ट में जल्दी को जल्दी आईए आपने महसूस किया है और ये देखा भी होगा हमारे घरों में किसी की जब म्रत्यू हो जाती है तो तुरंट उसका सिर उत्तर में कर देते हैं कि ने म्रत्यू होने के एक मिनट पहले तक वो व्यक्टी का सिर पूरूं में हो सकता है दक्षन में लेकिन जैसे ही मर गया तुरंट सिर बदलते हैं पहले उसको तुरंट उत्तर में कर देते हैं तो जिन्होंने ये नियम बनाया वो बहुत वेग्यानित लोगते हैं इस नियम को आयुरूं में बहुत में गहराई से सुईकार किया है तो सोने का समय कभी भी तय करें तो सिर्ख की दिशा बहुत सबसे कम होता है पूर्व की दिशा में प्रत विका गुरूस्ट की दिशा में सबसे कम है किसलिए पूर्व की दिशा सोने के लिए सबसे निराप्रस आनी जाजी इस बात का प्रयूँग मैंने मेरे शरीक पर 6 साल किया ये बात बताने से पहले 6 साल मैंने मेरे ओंपर फरिक्ष्ट्र किया मैंने लगाता 6 साल में उन्तर में सिल करके सोना शुरू किया और अश्चिम में भी करके सोना शुरू किया, दोनों ही दिशाओं में जब मैं सोया, सोने के तुरन बाद मैंने मेरा ब्लड प्रेशर नापा, तो सोने के पहले और सोने के उठने के बाद, दोनों में जमीन आस्मान का अंतर था, हर बार मेरा ब्लड प्रेशर बहुत बढ़ा हुआ मिला सामने रूप से मेरा ब्लेट प्रेशर सामने हैं लेकिन उत्तर में जब भी मैं सोया ब्लेट प्रेशर बढ़ा नीद अच्छी नहीं आई तो अपनों बहुत खराब खराब आई और फिर मैंने थोड़े दिक खूर्ब मैं सोना शुरू किया और उसके बाद मैंने देखा कि सब कुछ सामन में होता चला गया ब्लेट प्रेशर भी सामन में सोपन भी नहीं आते हैं और नहीं बहुत अच्छी आते हैं फिर मैंने आयुर्वेत के कई चिकित सपों से इस पर बाते की और उन्होंने कहा कि यह एक्स्पीरियंस वो सभी लोग कर चुके इसलिए कि आप हमेशा सोते समय पूरू मैं सिरकर हैं तो सबसे अच्छा है और कोई मजबूरी हो जाए कोई बहुत तक्लीफ की स्थिती हो तो दक्षन ना कर सकते हैं उत्तर और पश्च्यम बेल्कुल क्रॉस है आगर आप कोई अपने अपने घर का बैल की पोजीशन बदर देगे जीवन भर देगी रहने के लिए बीद्रा बहुत आवश्च्ट है जैसे अच्छा है वगोजन बहुत जरूरी है वैसे अच्छी जोप बहुत आवश्च्य के लिए सबसे जरूरी नियम है पूरूमें सिर करके सो ना कि आगे का लियम यह है वो यह कि आप जब भौज़त कर रहे हैं कि पानी पी रहे हैं कोई भी वस्तु आपके शरीर में अंदर जा रही है तो हमेशा बैठ कर ही करें पानी पीना है तो भी बैठिये खाना खाना है तो भी बैठिये कुछ भी पीना खाना है तो बैठिये खड़े खड़े कुछ मत करें यह खड़े खड़े खाना खड़े खड़े पीना यह सब तकलीफ किये आने वाले बहुत खराब लच्छन है इतनी तकलीफ आएगी कि तकली किना कुछ भी दूदध हो नाश्टा नाश्टा कुछ भी ना खते हो कर ना मैं आपको कहले तक अब इसके आगे का नियम है कि आप जब खा खा रहे हैं कुछ भी खाना खा रहे हैं तो एक खाना खाया माने सुगै का नाश्ता या दुनहें का भोज़ तो दूसरा खाना एक खाने से दूसरे खाने के बीच पहें नियुनतम समय चार घंटे जरूरी है नियुन तम समय चार घंटे जरूरी है मतलब इसका सीधा सा यह है कि चार घंटे के पहले कुछ मत खाना अभी बारे बज़े खाना खाया तो कम से कम दूसरा कुछ भी खाएं वो चार बज़े के पहले नहीं होना चाहिए कि इसको जिन्दगी भर मेंके में करिया हमेशा इसको बनाके रखिया करता है पिर आप पहलेंगे अगर 6 गंते से ज़्यादा उतर हो जाए किसी कारण से मालेज़े कोई कारण ऐसा है जिसमें आपको सुबह का भोजन तो 10 बज गया और शाम का भोजन रापको आज बज़े के पहले नहीं मिलने वाला अब क्या करें तो आप ज्यान ये रखिए कि जैसे ही 6 गंते आपके पूरे हो रहे हैं सुबह का भोजन 10 बज खाया 6 गंते पूरे हो जाएंगे चार बज़े तो चार बज़े से लगाता थोड़ा थोड़ा बीच बीच में पानी पीते रही है बीच बीच में तोड़ा-थोड़ा पानी पीतेती लिए हार आदा घंते चारीस मिनट में एक आदा घ्रास पानी पी लिया और अगले आदा धार घंते चारीस मिनट में तो पानों दी लिए नहीं तो जूस भीशाय लिजी कुछ नहीं मित्ता तो Pranμεู้ झानी हखानी कि आपके शरीर में हमेशा acid बनता है जिसको हम हैडो क्लोरिक अगर पेट में कुछ है तो हैडो क्लोरिक ऐसे इसको पचाने में उप्योग होता है और पेड में कुछ नहीं है तो वो एसे इसली आपके केम्ट को हाना शुरू करें और ऐसे जब पेट को खाना खुरू करेगा तो उसी मैंसे बीबारी निकलती है अंसर प्रेप्टिक अंसर माने ज्यादा देर भूखा रहना अच्छा नहीं है अगर भूखा रहना है तो उसका फिर नियम है जैसे उपवास करना तो उपवास का नियम है एक दिन का उपवास करना है उसका अलग नियम है दो दिन का करना है अलग नियम है आठ दिन का करना है अलग नियम है पंद्रा दिन का करना है बिल्कुल अलग नियम है एक महिने का उपवास करना उसके अलग नियम है सभी उपवासों के अलग अलग नियम है और इसका पूरा अलग से एक अध्याय ही है उपवास के लिए लेकिन सामन नियम जो मैं बताना चाहता हूँ ये कि किसी भी कारण से आपको उपवास करना पड़े तो हर आदे घंटे 40 मिनट में पानी जरूर पीते रहे ताकि आपके शरीर को कोई भें कर वी वारी ना लगतिया हर आदे गहनटे 40 मिनट में आदा गिलास पानी, एक कब पानी 300 मिली लीटर या 100 मिली लीटर तक पानी पीते रहे उपवास अगर आपका ऐसा है जिसमें आप कुछ नहीं ले सकते तो पानी जरूर लेते रहे और उस समय जो आपने पूछा था कि नीबू मिलाया हुआ पानी ले तो थोड़ा बहतर है और उसमें थोड़ा मद मिला दे तो और भी बहतर है लेकिन आप मैंसे कई लोग जहन धर पानी पीते रहे तो पानी जैसा कुछ पीते रहे जैसे रस पीते रहे पल खाते रहे सबी फलों में असी प्रतिशत तक पानी ही होता है केले कुछ हों थेला एक फल है जिसके पानी सबसे कम है बाकी फलों में असी प्रतिशत तक और कुछ फलों में तो नब्दों प्रतिशत तक पानी होता है जैसे घ्राप तो फल खाते रहे हैं बीच बीच में थोड़ा पानी पीते रहें उपवास की इस्तथी में वो जरूर करिए और सामन अरण निरूफ से एक भोजन से दूसरे बोजन के बीच में अधिक से अधिक से चस्थ और चांटे कांट तक कम से कम चार भूए कांट सबस्के кसा ऩर है अब इसके ऐस ten इसके आगे करूआ है और सुबै का खाना कानय अद्ड़ा तो उसका समय निश्चत करिए। और शाम का खाते हैं उसका भी समय निश्चित करें, तो आप बूलेंगे क्या समय निश्चित करें, सुबह का खाना खाने का सबसे अच्छा समय है, नौ बजे से लेकर ग्यारे बजे के बीच का, सुबह का सबसे अच्छा समय है, नौ बजे से लेकर ग्यारे बजे के बीच का को समय है ये लंच का सुबह के दुपहर के भोजन का सबसे अच्छा समय है और शाम का पाँच बजे से लेकर साथ बजे के बीच में तो सुबह का खाना नौ से जारे के बीच में और शाम का पाँच से साथ के बीच में अगर ये नियम आपने जिन्दगी धर रख लिया तो मै है आपको अग्रवेट की तरफ से ब्हारेंड वेता हूं थिंद्धी में कम से कम आपको सब्तर से कीशतर रोग कभी नहीं है कि सुबह नौ से ग्रवश्पाने खा रहे हैं और शाम को पांच से साथ जो खाने खा रहे हैं किसी को डाइबटिस होने के चांस ने हैं सुबे जो 91 को का रहें चाम करना था कृथा को भुड़ दुखने की तकलीफ नहीं है जब तक कि वह बड़ी नो कोई Bटी वर्ष लखता ना पर सुबेगरेंगर जो 9-11 के लिच खाना जुरू करने की संभाना का का रहीं सुबह 9-11 को कोई समस्या होने की संभावना ने आपको यह जो आधा सिर्गा देवदा माइग्रेंग जिसको कहते कभी भी होने के चांस में तो ऐसे सकतर से किचतर हैं जो जिन्दगी में अपने आप भी नहीं आईएंगे अगर सुबह 9-11 और शाम पास से साथ खाना कहीं अब कि सुबह को नौ बजे से ग्यारे बजे के बीच में हमारे फोट का वो हिस्सा जहां भोजन का पाचन होता है वो सबसे ज्यादा सक्रिय होता है एक्ट होता है सुबह नौ से ग्यारे और शाम पाच से साथ के बीच में भी वही हिस्सा सबसे ज्यादा सक्रिय होता है आहिरुवेट का एक अध्याए है कि शरीव का कौन सा अंग किस समे सबसे ज़्यादा सक्रिय होता है इसका पूरा वरणन विस्तास है आपको मालूम है रातको ढ़ही वजय से चारम बजे के बीच में आपका हुर्दय्स सबसे सबसे ज़्यादा सक्रिय होता है इसलिए आपने कभी महसूस किया है सबसे ज़्यादा हर्टेक रात को धाई वजे से चार वजे के बीच में आते हैं अगर आप सौ पेशन्ट की फाईल पढ़ेंगे हर्टेक के केस की तो 90% पेशन्ट को हर्टेक धाई वजे से चार साले चार के बीच में ही आया होगा क्यों क्योंकि धाई वजे से चार वजे गिरने का सबसे ज़्यादा सक्रियता होती है ऐसे ही हमारे पेट का जो हिस्सा भोजन को पचाने में सबसे ज़्यादा मदद करता है उस हिस्से की सक्रियता सुबह 9 से 11 के बीच में होती है शाम को 5 से 6 के बीच में होती है तो जिस समय पेट का वो हिस्सा जो भोजन को पचाता है सबसे ज़्यादा सक्रियता है उसी समय अगर भोजन किया तो वो आपके लिए सुवान के जैसा है सोने के जैसा है और वो समय के आगे पीछे किया तो वो इतना अच्छा लापकारी नहीं है तो फिर आप बोलेंगे सुवह अगर 9 से 11 खाना खाना है तो नाश्टे का क्या नाश्टे कोई खाना बना लो आप जो है ब्रेक फास्ट मत कर ब्रेक फास्ट कीजिए कर सीधे लंच कर सीधे खाना खा 9 बजे भर पेट खाना खा 10 बजे भर पेट खाना खा सुवह नाश्टा मत कर तो नाश्टा एगर छोड़ देंगे तो सुबह 9 से 11 भरपेट खाना खा सकते हैं जो भूख लगे जी आपको क्योंकि वो अंद सक्रिय है तो भूख लग नहीं वाई है इसलिए गाओं के लोग सुबह सुबह जो भरपेट खाना खाते हैं वो बहुत साइंटिफिक है बहुत वह जाना कर गाओं में शेटकरी नागरिकों को मैंने देखा है वो सुबह अच्छा जंग के खाना खाना है वो सबसे अच्छा है हम शेहर रहने वाली ठोड़े विगर देए हमारा दुपैर का का खाना दो बजे पहूँँच गया यह सबसेबराब भाभि न शुमेर रहती है न शाम घाए का समय सबसे खराब समय हम जाना कि रोओं में दो बस्ता से खाते यह बिद दिचिए सुबह का 9-11 के बीच खाना का ये बहुत अच्छा जिंदक्ष्ट आपकी रहने में अब इसके आगे का सूत्र है वो बहुत अच्छा है बहुत इंस्टेस्टिंग है उसके बहुत रिसर्च हुए है इसके आप में जो कुछ खाया है वो आपके शरीर में मैंनकल बोलाता मास खाच्छ रक्त्वीर वल्ल मूत्र के रूप में जायेगा वाल मूत्र शरीर के काम का रहे और इसके साथ कुछ तब तो सुख्ष्म पोशक तक तो रहेंगे, माइक्रोनीूक्रियंस रहेंगे. अब हमने जो कुछ खाया है, इस खाने में जो माइक्रोनीूक्रियंस हैं, जिनके अलग़ लग तरह से नाम आप में सुने हैं, कभी आप में सुना होगा Carbohydrate कभी आपने सुना होगा Proteins कभी आपने सुना होगा Pats कभी आपने सुना होगा Glucose Sucrose Fore今回 Phouthose Adhyane यह जो नाम आपसुने हैं इनी नामों मैंसे जो सबसे महतफोर २ाम है वो आप हमेशां यहार रखिए वह शक्कर पत्टो है ब्लुकोस कहिए उसको फ्रक्रोस कहिए सुक्रोस कहिए कुछ भी कहिए शक्कर कहिए ना जीदे जीदे आपको याद रहे है शक्कर ये वाली नहीं जो बजार में बंड़ी है वो तो चीनी है शुगर है शक्कर वो जो शरीर के खाए हुए भोजन वैसे शरीर को निकालने में या शरीर के काम आती है वो शक्कर तो ये शक्कर सबसे पहले निकल दी है और शरीर के लिए सबसे ज़्यादा तेजी से उपयोग में आती है सबसे जल्दी उपयोग में आती है तो इसलिए आईरोगेच में ऐसा एक सुत्र लिखा है कि ये शरीर को मिलने वाले जो शक्कर है भोजन में से ये तेजी के साथ मिले और इसके बीच में कोई रुकावट ना आ रहे ऐसी कोई चीज भोजन में मत पिलाई है अब ये बात उन्होंने सारे तीन हजार साल पहले कही है कि भोजन के रूप में जो शुगर आपको मिलने वाली है शक्कर ये तेजी के साथ आपको मिले और इसको मिलने में कोई रुकावट ना आए ऐसी कोई वस्तु भोजन में मत खाई है अब मैंने आज के हिसाब से उसको दोगना शुरू किया आज की विज्जान की आजनिक विज्जान के हिसाब से भुभना शुरू किया ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं आज के भोजन में तो हमने एक बहुत बड़ी लबोरेटरी है हमारे भारत देश्ट में सीडिया रहे हैं Central Drug Research Institute उनके यहां कई साइंटिस्स लोगों के साथ इस पर बात किया कि आप बताईए कि हमारे पास ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो हमारे भोजन के प्राकर्तिक शक्तर को शरीर के लिए उपयोग आने से रोकती हैं तो सभी वहग्यानिकों है एक स्वर से जो वस्तू का नाम लिया है उस वस्तू से आप जितनी द्रहां करें उतना अच्छा और उस वस्तू का नाम है चीनी शुगर खान यह जो बजार में मिलती है यह सबसे ख़तरनाफ चीज़ है आप में से अगर कोई केमिस्ट्री के स्टूडेंट यहां वैठे होगे तो उनको एक इशारे के लिए बोल देता हूं कि यह शुगर जो है ना बजार में मिलने वाली गंदे के उस के रस से बनने वाली यह पॉली सेकिराइट से और हम जो भोजनना से ले रहे हैं वो सब मोनो सेकिराइट से हैं अब यह जो शुगर है यह भोजन के मोनो सेकिराइट को सबसे ज़्यादा रोकती है डाइजेस्ट होने और भोजन के अंदर की जो मोनो सेकिराइट से हैं वो इस पॉली सेकिराइट को मोनो सेकिराइट में क हमारे शरीर का जो द्रव उसका नाम है इंसुलिन और इस इंसुलिन को पैदा करने वाला है पैंक्रियास तो मतलब सीधासा ये है कि अगर आप ये खांड खरीद के खाएंगे शक्कर घरबल आएंगे शुगर लेके आएंगे तो ये शुगर आपके शरीर में जो भोजन में स उसमें सबसे ज़्यादा इंसुलिन बेस्ट होगा इंसुलिन को ज़्यादा उत्तम करने के लिए पैंक्रियास को ज़्यादा काम करना पूरेगा पैंक्रियास अगर ज़्यादा काम पे लग गई तो आपको 101% डाइबिटीज होगा और जिनको डाइबिटीज होगा उनको ह कुछ नहीं कर सकते हैं उनकी जिन्विटी अपने उंपर ही सबसे बढ़ा बोज़ा है अब सारे तीन हजार साल पहले भारत की एक महां गिप्ती बागवट्ट में यह कह दिया कि भोजन में ऐसी चीज बिल्कुल मत खाये जो प्राकर्तिक शक्कर को भोजन में अवशोषिक कर लेनर रास्ते को रुकाschaft बने ये साड़े तीन हजार साल fel आद हम देकर हैं हमारी आखों के सामने सिख दोह है तो आप स्वयंता तो यह चीनी चीनी से लखना करें इतनी घ्रना करिए जितनी आप अपने दुश्मन से भी नहीं करें तो अपने स्विकार तो अपने स्वयन पाक घर से इस चीनी को निकाल भार करें कि आप बोलेगे कि वो घ्री चीनी बनती है कि यह जहर मिलाने के बार कि कि इस जहर मिलते हैं उसके रस नंगे और वह और चीनी के साथ 23 जहर भी शरीर में रहती हैं। और घुला कैला एक ऐसा है जो बिना किसी जहर के सिदे सिधे बनता है। उसके रसको गरम करते जाओ बुट बन जाता है। कुछ मिलाना नहीं परता। आर्मेली दिन्या का सबसे खराब जहर है। जो चीनी बनाने में ओपियोग होता ही है बिना फार्मिलीन के चीनी बनती नहीं और फार्मिलीन इतना खराब जहर है केमिस्वी की डिक्टनरी में अगर आप पढ़ेंगे तो उसको पिल्कुल साथ लिखा हुआ है पॉइंट जीरो फाइव मिली ग्राम मात्रा पार्मिलीन की किसी भी आप्मी को कैंसर से मार देने के लिए पर्याप पॉइंट फाइव मिली ग्राम और अगर आपनी एक किलो चीनी खाली तो पॉइंट फाइव मिली ग्राम पार्मिलीन तो आने वाला है एक किलो चीनी अर्थ शास्त्र का एक सिधान्त है कि मांग करो तो सप्लाई आएगी दिमांग करो तो सप्लाई आएगी तो गुड़ खाईए गुड़ से भी अच्छी एक चीज है तो आप खा सकते हैं वो है काकवी काकवी आपने देखी काकवी गुण से भी अच्छी गुण तो अच्छा है ही लेकित गुण से भी अच्छी अगर कोई चीज है तो वह है काकवी काकवी को माटनी में भरके एक साव दो साव आरहम से रख सकते हैं खराब नहीं होती और गुर्ण जिस भावह का है लणवग उसे भाव में मिल जासे गएं स capacभी खाई जरे नहीं तो कॉछ समा देखे नहीं विले तो उसके रसको जब बनना शुन चरते हैं तो गरम करने के करते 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 बुड़ बनने से पहले और उसका रस गरम होने के बार एक ऐसा लिक्विट बनता है वो काकवी कहलाता है जहां भी गुर बनता है वहां काकवी मिलेजी आप मांगेजी तो मेरी आपको इस फूर्जी सी विल्ती है कि अपने गर्जे ये चीनी बिता दिए चीनी ने सक्तिया नाश किया है पूरी दुन्या में शुगर मिल वालों का भी किया है मैं बूरे हिंदुस्तान में प्रवास करता है शुगर मिल वालों को मैंने देखा है कि वो ज़्यादा तकीज में है जब से चीनी खाना शुगर लिया वो बुद कहते हैं राजी भाई करोड़ा रुपए तो लगते हैं शुगर मिल लगाने में और करोड़ा रुपए लग कांबी बनती है और अब दुनिया के देश्वा में भारत चोड दुनिया सबी देश्वा में गुड की डिमांड है आपको सुनकर है है चालीज गाव में गुड़ का भाव एक सो सब्सक्राइब एक चोटा सा देश है गुड़ वहां बेचना चाहें तो एक सो सब्सक्राइब किलों कि जर्मनी में भारत के रुपई के हिसाथ से गुड़ का भाव 210 रुपई किलों कनाडा में भारत के रुपई की हिसाथ से गुड़ का भाव सारे 300 रुपई कि यह सभी देशों में गुड़ महगा है शक्कर सस्ती है क्योंकि उनको मालूम है यह शक्कर जहर है और गुड़ा हुड़ गुड़ और शक्कर का एक ही बात हमेशा याद रखिए आप कुछ याद रख पाए या मैं रख पाए शक्कर को अगर आपने खाया तो उसको पचाना पड़ता है शजीर को और गुड़ खाया तो गुड़ की प्वालिटी है कि जो कुछ गुड़ के साथ खाया है उसको गुड़ पचा देता है शक्कर को पचाना पड़ता है उसमें 6-7-8 लगते और गुड़ जो कुछ भी खाओ उसको पचा देता है और मात्र चार इंटे-चारीश में इसलिए गोजन के साथ गुड़ जरूर खाये और शक्कर बिल्कुल मत खाये यह है सूत्र और यह सूत्र अगर आप अकेला पालन कर लें तो डाइबिटीज पर्फराइटिस अस्थमा ब्रंकियल अस्थमा, औस्टियोपोरोसिस, औस्टियोमाईलाइटिस ऐसी ऐसी खतरना के 142 बिवारियां आपकी जिन्दगी में ज्छाकने भी नहीं आएंगी जो आप अप्पी जिन्दगी से यह शक्कर को निकाने कि नहीं क्योंकि यह प्राकर्तिक शक्कर जो हम लेते है फल में से या कोई दूसरी वस्टू में से उसके रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट है, वो यह शुगर है। तो एक तो शुगर का ल्याद रखिये, यह घृणा करने की वस्टू है, सबसे ज्यादा नफरत करना है तो इस से कर चूए। और दूसरी एक वस्टू हा रह वैसे तो बागवट रिशी के समय वो नहीं थी ना ये शुगर थी ना जो मैं बताने दारों वो थी लेकिन उनको शायद ही अंदाजा होगा कि कभी ये आ सकती है तो सूत्र उनों ने पहले ही लिख थी शक्कर जैसी ही दूसरी तो सबसे खराब चीज है जिससे आप नफरत करिए घ्रहा करिए उसका नाम है डाल्डा वेजडेबलओ उयल डाल्डा के नाम सुथा आप सब समझते हैं डाल्डा से नफरत करिये अत्फी नफरत करिये कि उसको छूने का भी नहीं बहुत ही खराब ये दो चीज़े हैं शुगर बाने चीनी और डालडा अगर आपके स्वेंफ आप घर से निकल जाएं तो 148 बीमारियां जिन्दगी में कभी नहीं आप तो आप बोलेंगे जी धाड़ा की जैके क्या उफ्योग करें तेल वापरीए और तेल कौन सा जैसे शेंगा का मुफली तल का तेल मुफली का तेल आपके लिए कशना कर अनुए ऑठ रहते हैं अगर आप जाहें तो सरसों का टेल लihat सकते हैं आप जाहें दो नारी का औरिला है लेकिलाव जहां रहते हैं इस छालिस गाओं के आसपास का जो चेत रहे, यहां के लिए सबसे अच्छा श्रीवात देल्य है, और तरीका से सोया बी बिलिकुल नहीं, गल्ती से भी नहीं अजा मैं आप से फ्रश्न बोच लो, बगवान को पूजा करते हैं तो उसमें बहुत सारी दाल रखते हैं, पूजा में रखते हैं, तूर की दाल रखते हैं, मुप की दाल रखते हैं, मसूर की दाल रखते हैं, रखते हैं, सोया भीम की दाल रखते हैं, बगवान को पूजा करते हैं, समय कभी सोया भीम की दाल रखती हैं, क्यों, सोया भीम भी देखिए भगवान के सामने रखती हुई पूजा करने की नहीं जो भगवान को अर्फण नहीं कर सकते वह आप कैसे खा सकते सोया बीन की गलती से भी न धाल खाईए न तेल खाईए तो समझ लीजिए भीमारियां भी सबसे ज़्यादा उसी खिकाई यह जो सोया बीन है धाल के रूप में या तेल के रूप में यह शरीर को कभी भी हजम नहीं होता या दूसरे शब्दा मैं कहूं तो सोया बीन का कुछ भी आप खाएं शरीर उसको डाइजेस्ट नहीं कर सकता उसका पाचन नहीं कर सकता क्योंकि उसको पचाने के लिए जो कुछ एंजाइम्स चाहिए वह हैं ही नहीं मनश्रु के शरीर तो आप बोलेंगे पर यह किसके ल अगर सकता है दो सोया बीन को पचा सकता है बाकी किसी के विछ को शरीर में नहीं है जो सोया बीन को सकता है Griff chilation Oh पड़ेगा उसके लिए जो एंचाइन चाहिए वो पोट में है इने इसलिए मनुष्ट्रों को सोयवीन का तेल सोयवीन की दाल सोयवीन का कुछ भी सोयवीन का अगर वो आता है ना दूद आजकल आने नदाए यह सब निशिद्ध है आपके लिए आप कभी मत खाना इसा कितन अगर मिले तेल खाना वंखवली का हो तिल का हो सूरज मुखी का हो नहीं तो मैंने आपको कहा एक तेल आता है सरसों का सरसों तेल इसको चलता चाही चलता तो छोड़ दो जो आप यहां चलता मोई लो लेकिन शुद्ध तेल खाना यह वेजिटेबल ऑईल भी है ना यह नहीं खाना था डाल्डा या डाल्डा जैसे नाम से आता है गगन तरंग नंबर एक हनुमान जी यह और हो यह सब खत्रे ही खत्रे हैं जेहर ही जेहर तेल खाना हो शुद्ध सीधा सीधा तेल खाना और मैं तो आज आपको ये भी कहूंगा रिफाइंड पेल जीपन नो कि यह एक फिल दोर पाइंड और डबल डेफाइंड फिल रिफाइंड जीतना ज्यादा व्त ज अधार है उतना ही जहर उबढ़ां च coalition मैंने अभी पिछले तीन साल एक एक्सपरिमेंट या खुल मेरे पास सौ से ज्यादा ऐसर पेशेंट हैं जिनको डाइबिटीज और डाइबिटीज के साथ ब्लड प्रेशर और ब्लड प्रेशर के साथ बुलके दुखना ऐसी चार-पांच बीमारिया एक साथ हैं एक ही शनीर इसे सौ से जादा मरीजों को मैंने क्या किया कोई आउश्द नहीं दिया उनको बतायानी हमारे हो यो पैथी में मैं जो चिकट्सा करता हूँ हम बोले नहीं तो मालूम नहीं है सामने वाले को पिए और गारा है और आप में देका सफिद शविद गोलियां होती हैं छोडी जोड़ी हम उसमें आउशद नहीं डालते कई बार लेगिन पेशन्ट तो खाता को सुचता है रहे हैं यह उशद क्योंकि आउशद उसमें डालो या ना डालो ओली एकी जैसी हम उसको प्लैसिबू कहते बिना उशद की तो मैंने सौं से यादा पेशन्ट को कहा कि तुमको त पत्या पत्य में उसको कहा कि चीनी बंद आस्ति शुवर बंद गोड़ खाओ जितना खाना इस अट्री खाओ और वेजीटेबल ओईल नहीं खाएंगे डालड़ा नहीं खाएंगे अमरुभी नहीं काएंगे कोड़ी नहीं और डबल रफाइन में टिपल रफाइन में शु परिुब कर रहा हूं एक एक की बीमारी ठीक हो रही है डायविटी उनकी नौर्वल ओंढ रही है अर्थ्वासिज्स दिनाम्वा ये ठीक हो गई है कि अस भूण बंद ऑनि रिख Odarlo एसमेट सब इमारिया बिना शुद ठीक हो रही हो लेकिन वह सußक्षं तो आपके स्वयम पाख घर से जो विकालने की चीज है वो एक तो शक्कर है चीनी और दूसरा है डालडा भी इन दोनों को जितनी नफरत कर सके उतनी कर और प्रेम करना है महबबत करने है तो वुड के साथ करिए काकवी के साथ करिए और प्रेम करना है महबबत करनी है तो शुद्ध तेल के साथ करिए जो गानी से निकल के आपके घर में आता है शुद्ध चाहें जितना भी खाएंगे कोई परवा मत करी बिल्कुल हिर्दय धास की चिंता मत करिए बहुत बार डॉक्टर आपको बोलते न तेल मत खाओ लिए म अतना ही अवश्यक्त है जितना आपके शरीर के लिए पानी है अगर तेल भी नही होगा शरीर में आपका शरीर नहीं चलेगा कि आप जानते हैं अब के घुटने चलते हैं कमरी सेशाथ कितनी बार बैंट करते हैं फिर भी यह काम करते हैं यह सब तैल को लीवी चाहिए लेकिन कौन सा फेल और कौन सा घी यह महत्तु की बाद है जैट्स चाहिए बिना पाइट के जिंदगी चले गी नहीं लेकिन अच्छा वाला फैट चाहिए जिसको सरल भाशा में कहूं गुड फैट स्कुछ और ज्यादा अच्छी भाशा में कहूं परिश्क्रत भाशा में कहूं तो आपके शरीर को हाई डेंसिटी लिपो low density lipoprotein और ंडल लो डेंसिटी लिपोर्टीन यह भी फै состав एक स्वरूप है सबसे ज्याधा मिलता है पर फुसके टेल मत माने पर आप दिखने में अच्छा नहीं लगता। इसका कलर ही प्रोटीन है। अगर तेल का siya Heavy करदिया उसकी वास निकाल दी toes middle rage give उसकी वास और उसका रण secular यह तोनों आपको लुक्राम लग रहे weaast anda वहीद HBL है उसी मैंसे HBL बने गार वह बहुत आज़ एक चलेगा यह ज़ेगा शूरत मुखी का चलेगा आपको श्वीना का चलेगा आपको त्री का चलेगा आपको नारियल का चलेगा सूरग मुखी यह सौरी सोय भी छोड़ कर कोई चाहिए एक देल नहीं चलेगा वो ध्यान लखना वो भारत में तो होता नहीं है आज को बाहर से आने लगाए पामोलीन ते यह नहीं चाहिए यह पामोलीन तो बहुत ही खराब खराब से भी जादा खराब कारण क्या है पामोलीन को डिसिंटीग्रेट करने के लिए तरीन का पामान ही चाहिए कम से कम 40 से 47 दिन और वो होता नहीं कभी है बुगार आने पर ही होता है इसका मने स्वस्ता अदमी को पामोलीन दिन कभी भी डाइजेस्ट नहीं है तो अब आप एक जिन्दगी का लियम ब तो सबसे पहला सवाल पूछे किस तेल में खाना बनाया है तो तो नहीं खाते तो फिर काईगा नहीं जी मैंने तो पामुलीन में बनाया तो डबल नमस्ते और भी नहीं खाते तो फिर काईगा मैंने रिफाइंड में बनाया है डबल रिफाइंड में तो और तीन नमस्ते तो फिर काईगा फिर कौन सा हर आप आपका तो उससे पूछो करणी के तेल में बनाया, शेंगा के तेल में बनाया, तिल के तेल में बनाया, राई के तेल में बनाया, तो खाएंगे यह पामोलीन के तेल में नहीं खाएंगे, डबल रिफाइंड में तो गल्टी से भी नहीं खाएंगे आप अगर फरसांट भी खरीदते हैं बजार से उससे भी पूछ लीजिए कौन से तेल में बनाया है तो यह पूछ कर ही खरीदी और अगर आपको ज़्यादा चिप्चिट जिंजट लगता तो घर में खुद बना लीजिए फरसांट बजाब से क्या लाना उतना तो हम करी सकते तो यह सूत्र आखरी सूत्र से फिर मैं उल्टा चलता हूँ पीछे तक आता हूँ आखरी सूत्र यह है कि अपने रसोई घर में से दो चीज़ों को निकाल के बाहर करिए एक तो शुगर चीनी शक्कर और दूसरा यह डबल रिफाइंड तेल ट्रिपल रिफाइंड तेल डालडा वनस्पती घी वेजीटेबल ओड यह दोनों बाहर करिए अंदर क्या लाना ह गुड़ या तो काकवी और तेल के रूप में तो जो भी शुद्ध तेल आपके आसपास निकलता है उसको यह दोनों घर में लाना है और यह दो बाहर से भोजन में इसका कंद से ही अगर करेंगे तो बहुत अच्छा लाब में लेगा आपको आप में से किसी को भी अगर ड चुरूब मैं 15 दिन की आपको जान गारेंटी दे रहूं 15 से जादा दिन नहीं लगेंगे 15 दिन के बाद आप उपनी शुगर केस्ट कराना पहले से ज्यादा बहतर स्थिती होगी और दो महीने बाद कराएंगे तो शुगर हो सकता नौर्वली हो जाए बिना इंसूलिन के दूखना अपने बंदो जाए विए जलाई जाएगा तरीर आपका पहने से बहुत अच्छा होगी जाए जाए जारे में भी गुड़ की चाय बनती है जैंगे नहीं और वो शक्कर से अच्छी होती है तेस्ट में भी अच्छी होती है काखवी की चाय पीजिए दूथ में ताट में मिलाना है तो गुड मिलाईए और मिलाना है तो आप भी मिलाईए शुगर बिल्कुल बंद बासुंदी भी खानी है तो गुड की खाईए खीर बनानी है तो गुड की बनाईए खीर बनानी है तो ताकवी की बनाईए लड्डू बनाना है तो गुड का बनाईए ता तकलिफ नहीं आएगी तो सब को बोलता हूं जिनको डाइबिटीज वह भी घुड़ खाए तो तकलिफ नहीं आएगी क्योंकि गुड़ में जो शुगर है ना वह मौनो सट्कराइट्स फॉम में है और शक्कर जो है वह पॉली से कि राइग दोनों पे जमीन आज मांद इसलि सब्सक्राइब करना है यहां से यह सूत्र था आज के मिशेटा आखरी सूत्र शक्कर और वेजटेबल ओए डालना यह घर के बाहर उसके पहले के सूत्र एक बार फिक से रिपीट करता हूं ताकि आब हो जाए बोजन करना है दो विरुत वस्तू है कभी भी एक साथ में वि भी भी लिस्त बताओंगा आप चाहें तो outright pensionамен ऊतर सकते उसके आगे मौझन करना है तो बैठ़न करना है कभी खड़े हो K P कर सकते हैं और अगर आप कुछ भी ऐसी इस्तती में नहीं है दो पहल का बोजन के बाद मिश्रान्ती कर सके तो पांच सुरी तीन मिनट से लेकर वीस मिनट तक वज्ञासन में जरूर बैठा तो कल के चार सूत्र आज के दस सूत्र चौदय हो गए यह चौदय सूत्रों का पालन आपने से जोगी करें मेरी गारंटी है जिन्दजी वर सुखी निरोगी निरामय रहे मैं खुद इन चौदय सूत्रों का पालन करता है और पिछले अठारे साल से मैं किसी डॉक्टर के पास नहीं अगले अठारे साल भी जाने वाला ने क्योंकि मुझे मालूम है तकलीफ होने वाले ने तो आप भी अगर अपने जीवन में यह धारें करेंगे तो बहुत अच्छा होगा आज के लिए इतना कल फिर आपसे साड़े आज बजे बात करूंगा और कल थोड़ा महत्तु का वि अनपर आधारित कुस्तके हैं पदेशी चिकिसा संद्रि चिकिसा अश्टां गहिदा के आधारो प्छिकिसा वो कुस्तकों के रूप में आक मिले सकते हैं city के साथ पुस्ते हैं और मेरी व्यक्ति का तपील है कि हमारे अभ्यान इंस्वराग अभ्यान का हमारे बहुत सारे कारीकरताओं का बनाया हुआ खादी का कुछ कपड़ा यहां आया है आप अगर उससे खई देंगे तो हमारे अंदोलन को और अभ्यान को कुछ फंस उसमें से मिलेंगे और उससे हम अपने काम को आगे चला सकेगे हम किसी से डोनेशन नहीं लेते हैं लेकिन खादी बेचकर जो फंस आते हैं उससे इस अभ्यान को आगे बढ़ाते हैं तो खादी भी है उस्तके भी है आप लें आपका अभाद बहुत दर्निवाद कल हम आएंगे ठीक समय से आने की कोशिश करेंगे तो जादा बताने में स लोकों के बारे में आपके मंद में कोई जिग्यासा हो कोई प्रश्ण हो आप जरूर पूछ लेजे क्योंकि हम आज उससे भी आगे की बात करेंगे और आगे की कोई भी बात आपको अच्छे से समझ में आए यह तभी संभव है जब कल और कल के पहले दिन परसों बोले वे सुत्र आप्टीक से समझ पाएं तो आप कल के जो बात कहीं कि मैंने सुत्रों के बारे में और परको इन दोनों से संबंदित कोई भी प्रश्ण हो जिग्यासा हो तो आप अभी तुरन पूछ रहे हैं तो एक दो दिन होगा इनका प्रश्ण है कि सुवह साली चार वजी इन प्रश्ण हो गई एक दो दिन ऐसा हो सकता है उसके बाद सीथ हो जाएगा क्योंकि पहली बार में आप शुरू कर रहे हैं तो मेरी ऐसी आपको कार्चना है दिल्पी है कि फोड़ा शुरू करिए एक साथ सवा लीटर मत पीजिए पहले दिन आदा गिलास पीजिए दूसरे दिन एक गिलास ले लिए तीसरे दिन एक देर गिलास कर दीने देरे दीरे पढ़ाते जाएगे एक साथ सवा लीटर पीने की कोशिश पहले दिन मत करें पहले बार पानी पीजिए तो पहले बार पानी पीजिए तो पहले बार पानी पीजिए तो आपको दाज साफ करके सु पर पड़र दुनाको भ पर दू गिलास, दुरे दूरे धाई गिलास, पर पिरक ड़ी गिलास केसे पढ़िए झोरे खाली पड़िए बार लेसे भारा थैसे वलको यॉ कॉलतएक किसी ने इन शूप्त्रों को कल और एक पहले परसों अपने धीवन में उट्यों किया हो और कोई तकलीफ आई होते ज्यूरूर कुछ नहीं है जैसे इन्होंने बद्रदूला के इनको उल्टी हो गई, वामिटी हो गई कि आपने बताया कि खाना खाने के बार और पाने पीना चाहिए तो मैंने अपको बोला है सुबह का खाना खाएं तो जूस पीजे, गुपएर का खाना खाएं तो पूख पीजे, रात का खाना खाएं तो पूख पीजे, पानी बेड़ गण के बाद पीजे तीन दिम कुछ भी तीन टाइम कुछ भी निपिया तो पीजिये ना, नहीं तो दाल का पानी पीजे पी सकते हैं पीए तो इस समय है पानी में गुर्ण में गया तो पानी का अपना गुर्ण कुछ भी नहीं है वो गुर्ण का गुर्ण अच्छ में आज़ा है टो गुर्ण के बाद पी सकते हैं बोजन के बाद भोड़ा गुड़ा गुर्ण के खा सकते हैं दोलों यह अच्छा है है और कोई अच्छा को जीए गुल का चाय बनाएं तो फट जाता है गुल का चाय बनाएंगे तो कभी भी नहीं पटेगा अगर आप गुल ठीक से देखकर खरीट किला बाजार में दो तरह के गुल आते हैं एक गुल ऐसा है जो केमिकल के द्वारा बनाया जाता है जो केमिकल के द्वारा बनाया हुआ गुल है उसकी कभी भी चाय बनाएंगे तो फटे वाली है तो आप बादार से ऐसा गुल लाईए जो बिना केमिकल का बनाया हुआ हुआ है बिना केमिकल के गुल की पहचान क्या है वो दिखने में थोड़ा काला होता है गेहरा लाल होता है काला होता है और जो केमिकल वाला गुड़ है वो दिखने में बहुत पीला और सफेद होता है तो ज़्यादा पीला और सफेद गुड़ अगर है तो समझ लीजे केमिकल वाला है उसकी चाय बनाएंगे, हर बार फटेगे और अगर फोड़ा, काला और गहरे लालगन का गुड़ है तो वो और गैनिक है, इना क्यमिकल वाला है उसकी बनाई हुई चाय कभी जिलूँ सकते तो जब भी गुड़ लाएं, तो देखते पानी के साथ चावल खाएं, मैंने बोला था एक अन्न आपने खाया और उसके बाद दूसरा शुरूँ कर रहे है तो एक दो भूट पानी समयाब भी सकते रोटी आपने खाई है गेहू की बनी हुई, जवारी की बनी हुई उसके बाद चावल खा रहे हैं, तो रोटी जो है गेहू की है, चावल दूसरा है तो गेहू और चावल जो अलग-अलग अन्न है, तो गेहू खतम हुआ अब चावल आप शुरू कर रहे हैं, तो दो भूट पानी की सकते हैं, ज्यादा ना और कोई प्रश्टी आप लोग पूछें आप मराधी में पूछ सकते हैं मैं मराधी समस्ता हुआ पूछें नाश्टे में चाहाँ आप में पूछाँ नाश्टे में कुछ नहीं मिला तो यह बाई नाश्टे में पूछ नहीं मिला तो यह सबसे अच्छा जूस झाले शूस जो पीना है वो सुभए पी पी सकते जूस का जो समय है वो सुभे का सबसे अच्छा न हूं बहुत अच्छा प्रश्न है ये आई का प्रश्न है कि डाइबिटीज अगर है तो गुड़ चालता है बिल्कुल चलता है चलता नहीं दौता है डाइबिटीज वाला कोई भी व्यक्ति गुड़ खाए कोई तकलीफ की बात नहीं है वो आम खा सकता है अमरूद खा सकता है टेला खा सकता है अनार खा सकता है दाड़िए चन्तरा बुसमि ज्डात जोगी फल खाना है खा सकता है कारन है वो समझ ली जए आप कि जो प्रकर्वति से बने हुए फल है उसमें जो शक्पर होती है वो मैंने आपसे कल कहा वो मोनो सेकिराइड फॉमना होती है शक्कर का सबसे आसान रूप है फ़लों में मिलने वाली शक्कर ये शरीक को सबसे आसानी से हजम होती है लेकिन ये जो मिल में बनने वाली शक्कर है जो इसको चीनी कहते हैं तुगर कहते हैं ये कभी भी हज़यों नहीं है रल इसकेशेंस को जो सबसे जादा तकलीप करती है वह मिल में बनी हई कोई शक्कर की सबसे ज़ादा होती है। तो मिल की बने हुई जो शक्कर है शुगर है चीजी है वो ना खाएं बाकी प्राकरतिक रूप से जो फ़लों में मिलने वाज़ी शुगर है। जूस के रूप में पिए सीधे पल खाएं कोई तक्लीक की बात में। अज़िए चलेगी दिश्री मिश्री के बारे में ध्यान ये रखना है कि वो बनाई किस से गई है और भी बनाने के दो तरीके एक तो खांड सारी वाला पुराना तरीका है अगर खांड सारी सा मिश्री बनी है तो चल जाएगा लेकिन आजकर शुगर मिल से बनी हुई जो दूब नहीं चलेगी तो मिश्री खरीट समय पूछ लीजे कि ये कौन सी वाली मिश्री है खांड सारी वाली है तो चल जाएगी ना खांड सारी वाली नहीं है तो नहीं है अच्छा मैं आपको एक जान करें देदों फिर आपको ये बात और अच्छे से समझ पर आएगा तो फिर आपको बहुत अच्छे से समझ पर आएगा कि क्या चलेगा क्या नहीं चलेगा रखने कि पिस लोग को डाइबेटीज कहते हैं हमारे शरीर में हम जो कुछ भी खाते मैंने आपको कल भी कहा था परसों भी शाहा था जो कुछ भी खाते है इसमें जो मीठा कट्व है जिसको हम शुगर कहते हैं अंग्रेजी में कई बार उसको ग्लुकोज कहते हैं सुक्रोज कहते हैं ये शुगर के अलग-अलग नाम है तो भोजन के अंदर ये जो कुछ भी है ये शरीर को सबसे जल्दी और सबसे आसानी से उर्जा देने वाला तक्तु है आपने जो कुछ भी खाया चरीर उसको पचाएगा और ये जो कुछ भी पचा हुआ तक्तु है ये हमारे लक्त में जाएगा कुछ भी आप खाएंगे शरीर उसका पाचन करेगा पाचन करने के बाद वो आपके रख्त में जाएगा रख्त के अंदर बहुत सारे सेल्स होते हैं जिनको कोशिकाएं कह सकते हैं तो ये जो सेल्स होते हैं कोशिकाएं होती है रख्त के अंदर ब्रट सेल्स जिनको ज्यादा अच्छे शबदों में कहें रख्त कोशिका, इन ब्रट सेल्स की कुछ इस तरह की बनावत होती है जैसे आपके घर का धर्वाजा, आपके घर में धर्वाजा होता है, अगर ये धर्वाजा बंद है तो आप अंदर घर में परवेश नहीं कर सकत आप पहले दर्वाजे के कौन बेल बजाएगे, घंटे बजाएगे, कोई दर्वाजा फुलेगा, फिर अंदर आप परवेश करेंगे तो हमाने रख्त के अंदर जो कोशिकाओं होती हैं, वो ऐसे ही दर्वाजे जैसे होती है सामन में रूप से रख्त कोशिकाओं का दर्वाजा ऐसे बंद रहता है रख्त कोशिकाओं का दर्वाजा इस तरह से बंद रहता है अब ये जो हमने कुछ खाया है, खाने के अंदर जो कुछ भी मीथा पत्तो है, जिसको आप धुल्पोस कहिए या इनर्जी कहिए ये रश्ट के अंदर आता है और कोशिदाओं के अंदर आने के लिए ये दर्वादे पर खड़ा हो जाए इस मीथे पक्त को रश्ट कोशिदा के अंदर लाने के लिए एक केरियर होता है केरियर माने वाहक जैसे घुड़ा है गोडे पर बैठा हुआ गुड़ सवाल तो गोड़ा कैरियर है गुरसावार अंदर जाने वाला है तो एक कैरियर होता है उसी कैरियर का नाम है insulin यह insulin हमारे पेट में छोटी सी ज्रण्थी होती है जिसको पैंतरियास केते हैं वहां उत्पन्न होता है इंसुलिन का काम क्या है, कि आपने जो कुछ भी भोजन में खाया है, उसमें जो उर्चा तक्तो है, सबसे आसाली से गुलने वाला ये से ग्रूकोज या सूप्रोज या फ्रक्टोज या शुगर कही है, इसको इंसुलिन अपने उपर बिखा के दर्वाजे के लेके आता है, ब्लड सेल के दर्वाजे के, और इंसुलिन दर्वाजे की घ्रिंटी बजाता है, जैसे दर्वाजा खुनता है, तो उसका जो शुगर तक्तो है, वो इंसुलिन के साथ अंदर आजा, अब जब शुगर तक्तो इंसुलिन के उंपर बैक्तर अंदर आ गया, रख तो कोशिका तो यह स्वस्थ व्यक्ति की निशानी जी अगर व्यक्ति स्वस्थ है तो उसको इंसुलिन रख के अंदर केरियर की रूप में काम करेगा और अंदर उसकी इनर्जी पहुचाता रहेता अगर किसी को डाइबिटीज है तो क्या होता है जिसको डाइबिटीज है उसका तो इंस आता है फिर वापस चलाए आता है फिर वापस चलाए तो ऐसी इस्तिती में क्या होता है कि इंसुलिन के उपर बैठा हुआ जो ग्लूकोज है सुक्रोज है फ्रक्रोज है या शुगर है वो ब्लड में ही गुंगता रहता है रट में ही गुंगता रहता है अंदर नहीं जाता ह तो आप जबी भी रख्ट का परिक्षिन कराते हैं तो उसमें शुगर निकलाती है क्योंकि वो शुगर इंसुलिन के ऊपर बैठी तो हुई है लेकिन वो अंदर नहीं जाने में कोशिका हुई और इसी स्थिति को डायटुटीस का सीधा सा मतलब है कि आपके शरीर में बनने वाली इंसुलिन आपके शरीर के भुजन में से निकलने वाले शरकरा तुक्त को अंदर नेके नहीं जा रहे हैं इसका मतलब यह है कि इंसुलिन या तो आलसी हो गई है या इंसुलिन बनना कम हो गई है जब इंसुलिन आलसी हो जाती है तो डायटीस ठीक होना आसान हो जात तो डाइबिटीस का ठीक होना थोड़ा मुश्किल हो जाता है तो अगर इंसुलिन आलसी हो गई है तो इस आलसी इंसुलिन को फोड़ा टेजसी बनाए इसका आलस से दूर हो जाए इसके शरीव में जो स्लगिश्टैस आई है ये फितम हो जाए ये उद्देश्य होता है और और या इंसुलिन बनना अगर बहुत ही कम हो गई है तो इंसुलिन ज्यादा बने इन दोनों ही इस्थिदी में जो समझने की बात है वो ये कि किसी के शरीर में इंसुलिन आलसी कम होती है ये एक ही कारण से होते हैं जिसके शरीर में रख्ट के अंदर कॉलेस्टॉल की मात्रा बढ़ गई हो उसी के शरीर की इंसुलिन आलसी होती है तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब भी हुआ एगर आपके शौरीर की insulin आल्सी हो गए है काम मरूं कर रहे है ठीक से तो उसके श्रीर मेक आलेस्टरॉल बढ़ गया है तो कालेस्टरॉल पम करेंगे तो insulin काम करना शुरू करेंगे तो diabetes ठीक करना है तो सबसे पहले कॉलिस्ट्रॉल कम करना पड़ेगा ये बात सबसे आसान है समझे तो इसलिए डाइटिटीज के मरीच को कॉलिस्ट्रॉल की चिंता जादा करनी चाहिए बनिस्वत की शुगर की हम शुगर खाएं कि लग खाएं ये जना महत्तुकूर नहीं है इससे जादा महत्तुकूर है कि आप ऐसा भूजन कभी भी ना खाएं जो कॉलिस्ट्रॉल बढ़ाता हो क्योंकि कॉलिस्ट्रॉल के बढ़ने से आपको डाइटिज होती है इंसुलिन उससे आज़सी हो जाती है काम करने लायास नहीं होती है बहुत कम ऐसे मरीज होते है जिनकी पैंक्रियास ब locker कम हो जाने या काम बिल्कूल ना करे और इंसुलिन बना न बंकर दे ऐसे बहुत कम मरीज होते है अगर एक लाख मरीजों को हम देखेंगे तो उसमें से 8 या 10 मरीज ही ऐसे मिलेंगे जिनकी pancreas भुलकुन काम नहीं कर रही है या insulin बन नहीं रही है लेकिन ज्यादा मरीज ऐसे मिलते हैं जिनके insulin तो बन रही है लेकिन वो active नहीं है आलसी हो गई है काम करने में उसको तत्परता नहीं है तो आप उसको थोड़ा तेज बनाएए एक्टिवेट कर दीजे और उसका सबसे सरलूप आया है कि आपके शरीर में कॉलेस्ट्रोल थोड़ा कम जब दीजे तो डाइबिटी इसलिए मरीजों को सबसे ज्यादा काम करने की ज़रूरत है इस विश्वेट पर कि उनका कॉलेस्ट्रोल कम हो जाए तो मैंने आपको कल एक बार बताई थी कि कॉलेस्ट्रोल कम करना है तो कभी भी डाल्डा मत पाई है क्योंकि यह डाल्डा सबसे ज्यादा कॉलेस्ट्रोल को बढ़ता है डाल्डा किसी दी नाम से मिलें वो गगन के नाम से मिल सकता है वो कि यसी कृलिस्ट्रॉल बढ़ता है घृट भी और धूसरी कृमसे चीज मत खाएं ये से कॉल्स City कृम बढता है दुनिया में दो ही चीज़ हैं जिनसे सब से Je Unit पर फ si घृण को किसी भी नाम से से लिए और दूसरा है माँस वो चाहिभी तोपड़ी का हो, मुर्गी का हो, बक्रे का हो, बक्री का हो, बैस का हो, बैसे का हो, गाय का हो, किसी भी जानवर का मास्ठ कॉलेस्टॉल बढ़ता है किसी भी जानवर का मास कॉलेस्टॉल बढ़ाता है इस बात को बहुत ध्यान से आप समझ लीजिए सोगे कोई भी जानवर दुनिया में मास के रूप में अगर खाया जाए तो मनुष्य शरीर के कॉलेस्टॉल को सबसे ज़्यादा बढ़ाता है और दूसरा कॉलेस्टॉल को बढ़ने वाला जो कारण है वो है डालदा गरवल रुची शोया यह तोनस्पती ही जो अलग-अलग नामों से बिखता है तीस्री और एक आफ्री चीज़ है जो कॉलेस्टॉल को बढ़ते हैं तीस्री और आफ्री ची़ वो क्या है वो है आजकल मिलने वाले रिफाइन तेम जो मैंने कल आप से कहा था कि अगर आप अपनी जिंदगी में किसी से नफरत कर सकते हैं तो रिफाइन तेम से नफरत करें वो डवल रिफाइन हो या टिपल रिफाइन हो या सिंगल रिफाइन हो किसी भी नाम का Refined तेल मत खाइए कॉलिस्टूल नहीं बढ़ेगा मासा हारी खाने को बिल्कुल छोड़ दीजे कॉलिस्टूल बिल्कुल नहीं बढ़ेगा अब हमको कुछ गलत पहिमिया हो गई है और मैं मानता हूं कि वो गलत फैमिया आपको डॉक्टरों ने दी जैसे एक गलत प्यमिया आपको यह हो गई है कि देशी घी खाने से कॉलेस्ट्रॉल बढ़ता है कि घी मत खाओ तेल मत खाओ कॉलेस्ट्रॉल बढ़ता है मैं आपको जिनमरता पूर्व के बताने आया कि देशी घी जम मैं बात करूंगा तो देशी घी का मतलब गाय के दूट से बनाया हुआ घी और गाय का मतलब देशी घाण जरसी घाए नहीं जरसी घाय नहीं घाय जैसा दिखने वाला एक विचिप्च्र प्राणी है क्योंकि उ करके उसके बच्चे को प्रेम नहीं करती है तो भी उस पर कोई असर नहीं पड़ता वो चुक चाथ प्री रहे जर्सी गाए के सामने उसके बच्चे को मारोगे पीटोगे कोई असर उसके उपर नहीं पढ़ता है वो जैसी है ऐसे ख़़ी रहती है लेकिन अगर देशी गाए के सामने उसके बच्चे को आपने थोड़ी भी तक्लिक पहुचाई वो गाए आपको मारोगे यह सबसे बड़ा अंतर है जर्सी में और देशी गाए कभी भी अपने बच्चे को पहँचानती नहीं है कौन सा बच्चा उसका देशी गाए बराबर अपने बच्चे को पहँचाई और देशी गाए का बच्चा भी अपनी आई को बराबर पहँच अगर 10 गाय खड़ी है और एक बच्चा है वो 10 में से अपनी आईपो डूणे लिए कौन सी उसके आईपों कि जर्सी का बच्चा दो अगर खड़ी है तो उसमें से आईपों पहचान सकता कौन सी उसके जर्सी में गाय का कोई भी विवह निया देशी गाय पहार पे आराम से जरते हमी जरसी कुभी भी नहीं चल की जरसी कोर में खड़ी होती है गए और देशी गाई को आस्याई रोख गुराय। जर्सी को कभी भी खिलाओ, कभी भी खाई राज को दो बजे उठे उसको खाना खिलादो तो खाती रहेगी दो बजे, तीन बजे, चार बजे उसको खाने पर कोई कंट्रोल नहीं है इसलिए वो बीमार भी जारा पादे गैकिन देशी गाई का इतना पक्काणियम है सुरियास्ट होने के बार सभी भी मूँ नहीं लगाएगी अब यह दिन जब सुर्योदा होगा सभी खाना को जर्सी को राज को दो बजे खाने को डालेगे तो खाती जाएगी, खाती जाएगी खाते जाएगी तो यह जो जर्सी है वो गाय में जिन वेक्यानिकों ने इस पर रिसर्ज किया उनका यह कहना है कि यह दूखर जात्ती प्राहिब है जर्सी और दूखर के जीन मैंसे इसको बनाए तो घी का मतलब यह नहीं है जरसी गाय के दूद का घी का मतलब है देशी गाय क्या दूद का तो आज कर डॉक्टरों ने खासका रेलोप्यती के डॉक्टरों ने एक बहुत बड़ा सब लोगों के जमास में डाल दिया वो ये घी मत खाओ तो हर्केटे का जाएगा और मैं आपको आईवरेट की जानकर ये दे रहा हूं कि जो अगर आपने देशी घी नहीं खाया और तेल नहीं खाया तो जरूर हर्केटे का जाएगा इस बात को आप ध्यान से सुन लीडेगा अगर आपने देशी घाय का भी अपनी जिंदगी में नहीं खाया और शुद्ध तेल नहीं खाया तो एक सो एक तक्का आपको हर्केटे का है और 101 तक्का यह गुड़गी का प्रास होगा कमर दुखेगी गुद्धे दुखेंगे कंधा दुखेंगे और इससे भी ज्यादा खराब खराब भीमारिया आएगे मूडवयार हो जाएगा बवासीर हो जाएगा घगंदर हो जाएगा कोश्ट्बत्ता होगी मन्वट्त पत्ता होगी हो जो देशी गायधा तूख नहीं खाया और शुद्ध तेल kr यहादा तो लगभग आपको तेlorी सिर्ष भीमारियां होगी तेन रोग होँगे इसलिए भोजन में देशी गाय कातू और शुद्ध तेरी ये जरूर खाईए इससे किसी को न हरकते आता है न किसी को डाइडिटीज होते है हरकते किस से आता है वो समझ लेगे डालडा खाएंगे रिफाइन तेल खाएंगे जरूर आपको डाइडिटीज होगे तरदा खाएंगे रिफाइने तेल खाएंगे जरूर आपको अस्थमां होगा ब्रॉंक्य अस्थमां होगा डाइब झाइब रिफाइन तेल खाएंगे सब तरह की एलर्जी आपके शqR we आईजे तो यह तकलीफ जो है वो डालडा से है रिफाइंड वाइल से है देशी घी से कोई तकलीफ कभी किसी को नहीं हुई आप तेरा सुचो भगवान कृष्ण ने भैस क्यों नहीं पाई सुचो ना अप इस बात भगवान क्रश्ण के घर में 7.00.000 गाए थी एक मश्फर को रख सकते थे जिस घर में 7.00.000 गाए एक भैस को पाली सकते थे नहीं रख की थे रामजी से घर में भी कभी गाये थी मश्फर कभी नहीं दृती रामजी के पिताजी दशरक उन्होंने भी गाए पानी, वभी मशूर ही पान। दशरक जी के बशिच में एक दिली प्राज़ा हुए, वो तो गाए के लीए इतने मशूर थे कि गाए की जान बचाने के लिए अपना शरीर उनोंने दानुजर दिया। बारत के जितने भी महान देवी में होता है दत्त भगवान उन्होंने भी गाए पाले कृष्ण भगवान उन्होंने भी गाए पाले शंकर जी के पास गाय का नंदी है भगवान का आपके पास गाय थी मशी और प्हें सिर्फ यम्राज में पाले पर आप जांगो यम्राज मुरत्यू के नहीं होता है तो मशी का धी खाओ और दूद पियो जल्दी से यम्राज के पास जाओ ज्यादा भी ज्यादा तो वैट स्रेंज जूद मिलता है तो मशी का दूद आप अपने लिए मत पलाओ मेरी आप से पहले भी मिलती थी मशी का दूद बंबई को पिलाओ आप नत्यूद चालीस गाओं के लोग दूद का धंदा करते हैं यह मुझे माईती है इसलिए यहाँ से दूद जो बेचना है मुंबई को मशी का बेचो जितना बेचना बेचो अपने लिए दूद अगर लाना है तो देशी गाय का लाओ और आप दस मशी पाल सकते हो एक गाय तूद पाली सकते हो ना अपने लिए तो अपने लिए दूद लाना है तो देशी गाय का लाओ अपने लिए दही लाना है तो देशी दाय के दूप का बना। अपने लिए तूप लाना है तो देशी दाय का दही बना के दही का ताख बना के ताख में से मक्षन निकाल के मक्षन को गरम करके ऐसे तूप बना। है वो दूब खाओ इस से कभी भी आपको डाइबिटीज नहीं होगी अर्ट्राइटिस कहीं होगी हर्ट टेक्ट नहीं आएगा अस्थमा नहीं होगा अलर्जी नहीं होगी जिन्विदी में बहुत सारे रोग अपने आपके हो तो डाइबिटीज है इसका मतलब आप समझनों कॉलिष्टॉल बहा है कॉलिष्टॉल तो इसको कम करना है तो मैंने बता दिया सबसे आसान उपाए है धालगा खाना बन और रिफाइन कोई भी तेल खाओ शुद्ध तेल खाओ घी खाओ तूप खाओ ये शी गाई के दूप का तो आपकी जिन्दगी में बहुत सारे रोग अपनिया भी खतम होने हैं कि दूप मैं जानकर मरे आपकी वह वहां करता है लेकिन जो परणी के लिए एंजाइन वह बनाई मनुश्रे के शरीव में नहीं बना था वह पूरे ब्रह्मांड में सुरु दूकर के शरीव में बन तो भूकर सब्सक्रीजाता कुछ मोगं करते हैं तो उसको अग्रवान ज कर ये जो सोयाबीन को पचा सकता है बाकि कोई भी पचा सकता इसलिए यूरोप के देशों में डूकरों को सोयाबीन श्लाएगा सब्सक्रों लेकिन आप जिस खेटर में रहते हैं इस बहुबहलेक परिस्थिती के घुसाब से सबसे अच्छा तेल वह शूरा था मुंफली का तेल आपके लिए सबसे अच्छा है आप जहां रिखते हैं यह इलाका है यहाँ थोड़ी हवा खुश्ट है नमी वाला इलाका हो तो वहाँ पर यह तेल बहुत अच्छा होता है शूरद मुख्री वाला लेकिन आप ऐसे इलाके में नहीं रहते जहां नमी बहुत यहाँ की हवामत खुश्टी है सूखा बन जाजा तो इसलिए भूंफली का तेल आपके लिए सबसे अच्छा है और दूसरे गंबर पर सबसे अच्छा तेल आपके लिए है वो तिल का है तिल का आप खा सकते हैं तो बहुत अच्छा है नहीं तो भूंफली का है आज मैं आप से रोगों की ही बात करूँ गा और चिकत साके बात करूँगा। डाइबिटीज पर बात शुरू हो गई है डाइबिटीज रोग क्या है वो मैंने सरल भाषा में आपको सम्झाने की फोशचिक किये। पर diabetes ना हो उसके लिए मैंने आपको उपाय बताया है कि आप जैसे ही दानदा खाना बन करेंगे और रिपाइंट तेल खाना बन कर देंगे diabetes आपके अपने आप हुतम हो जाएगे नहीं आई है जिन्मेटिस की अब और एक दो महती देज़ता हूं diabetes के बारे तो कि ये रोग आजिकर धोत हो जाया है अमारे भारत के ऐसे ऐसे लोगों को ये रोग आ गया है जिनकी कभी कलभणा नहीं कर देते के उनको डाइडिट नहीं सकता है गाव में शेट्टरी बंढ़ों को आद्टरी हो पर जोने जहाए ये डाइविटीज के सबसे वड़ी कारणों में एक मैंने आपको बताया, खान खान में हमारा बहुत कुछ बदल हो गया है, जाहिर आप देख देखकर TV का हमारा दिमाख इतना सराब हो गया है, कि हम जो भी तेल लाते हैं वो रिफाइन तेल घर में आता, डिबबन तेल लान तो इसलिए आप इतनी जिन्दगी में अगर रिफाइन तेल और ये जिबबन तेल और ये डालडा और ये सब बन करेंगे, तो डाइविटीज नहीं होने की आपके जिन्दगी में गारिंटु है और आधार पैयार होता है, अब फ्रशन आता है कि डाइविटीज हो जाए अब दूसरा काम आपका भोजन ऐसा करिए, जिसमें मास बिल्कुल ना है, जिसमें मास बिल्कुल भी ना हो, मांगे सम्तों शाकाहरी भोजन शुभू करती है, किसी भी तरह का मास बत्ताई है, अंदा भी जो है न वो मास है, अंदा शाकाहरी नहीं है वो बी मास बूसरा है, मचली है, मीत है, मीत है, मुर्ज मेर्ज का हो, मुर्गी का हो, बहत्व का हो, बक्र का हो, वक्री का हो, जाय का हो, किसी अध archives का मीत मत थाई है, इस बहूत बत्ति हो दनरों और लिए जिनने फाइवर बहुत हीता है तुत्र है है फाई-फाइवर बनाएक डाइट év व मैं फटावर हो बने किन में रेश्य का सथ्थ्थ ज्यादा हो न्हां आप प्रेश्य का तक्त ज्यादा है ओगाता है उसनग यह रेठी उत्ता सबसे ज़एधा रेशा है डालों में मुever्स कि दाल सबसे ज़ए मसूर कि दाल सबसे ज़ए सने की दाल को इसमें भी काफी दिश्ण सबसे कम रेशा होता है वह वरति की जान कर थो खूड़ आसंति सोय विंक दल च्छोड़ कर कोई भी दाल प्रे上 से शर्च और आंनों में किसम्ह सबसे जादा रेशा अन्द में सबसे जादा रेशा होता है जवारी जआ तो जिनकों भी डाइविटीज है उनको हमेशा जवारी की भाकरी खानी चोई या जवारी की रोती खानी चोई और सबसे कम अन्न में जो रेशा है वो है गेहूं में तो गेहूं सबसे कम खानी चोई जिनको भी डाइविटीज है उनको हमेशा ध्यान एकना है यहूं की रोटी का हूं जवारी की रोटी जासते है चावल जरूर खाएं लेकिन कौन सा चावल खाएं अभी बाजार में दो तरह के चावल होते हैं एक चावल आपने देखा है तो दिखने में लाल-लाल सा होता है जुलादी सा लाल-लाल सा रेट कलर का देखा उसको कहते है बिना पॉलिश किया हुआ चावल यह तो बिना पॉलिश किया हुआ चावल है यह डाइविटीज के किसी भी मज़िश की सबसे अच्छी दवा है सबसे अच्छी आउशदी है क्योंकि बिना पॉलिश किया हुए चावल में सबसे ज़्यादा फाइब होता है तो आप बाजार में जाईए किसी भी दुकान से चावल खरीद खरीद कर लाईए लिकर उसको बोली है कि हमको ऐसा चावल दो जिसकी पॉलिश नहीं की गई पॉलिश किया हुआ चावल एक्दम सखेद होता है और जोड़ा लाल यह आप घरपेट खा सकते हैं पोई तकलिफ में लेकिन सफेद चावर खाएंगे तो डाइबिटीज बढ़ेगा मने शुवर बढ़ेगे इसलिए सफेद कभी दिवागत है अब थोड़ा आगे चलते हैं डाइबिटीज के मरीच को गाई के दूट की अलावा किसी भी जानव पूबर्ट खुबर कुलो सिस यह दो ने वक्री का दूट सबसे उक्तांग है लेकिन डाइबिटीज के मरीच को सबसे अच्छा दूट जो है देशी गायँका अगर अगरें से अगरी हमेस को दूट पीना है तो देशी कायँ aan पी और उठी टूब पीना है वह देशी सब फिर एक बार ठिंडा करें, फिर एक बार मलाई निकालें, फिर तीसरी बार गरब करें, फिर ठिंडा करें, फिर मलाई निकालें, तीन बार मलाई निकालने के बाद जो दूद बचा, ये डायगोटीज के पेशन्ट को पीना चाहिए, और वही दूद का दही बनाना चाहिए, और वही दही की ताक खूने चाहिए और उसी दही को आगे भी चाहें तो दूसरे तरीके से इस्तेमाल करदें तो ज्यादा से ज्यादा ऐसा भोजन करें जिसमें फाइबर बहुत है तो मैंने का Japanese हाभी अभी पंप दाना क्योंकि स्मय व्यूतु अच्छी है दृत्ज के हैं चानी मेंद्ग सबसे कम दूर के बढ़ने स्वास्ताराप्णीने मुखा लिए सबसे जाह क्या ज़री की न्यां। जवारी के बाद जो सबसे अच्छी रोती है आपके लिए बाजरी की है उसके बाद तीसरे नंबर पर जो सबसे अच्छी रोती है वो मख़्ी की गेहु की रोटी सबसे कम खाएंग इसकी रोटी बनाते रखा हैं जिनको डाइजयोकीं निपे लिए और सब्जिया क्या खा सकते हैं। बटाटा छोड़कर कोई भी सब्जी खाएंग बटाटा ने आलू ने पटेटों चोड़कर कोई भी सब्जी खाए हरे पत्ते की सब्जी खाएंगे तो सबसे अच्छी पालक है मैथी है चॉलाई है बिंडी है करेला है और एक बहुत अच्छी सब्जी आती है सेम की फली को मरती हुए चैटर सेम फली आती है चौडी कहते है चयोगा अगर सबसें अच्छी सब्जी है दायविटीज वालों को सब्जी आँच्छी एग तो यह शेवगा और दूसरा मैंने बोला गरी तो दायविटीज के वरीटों को बटाटा छोड़कर सब्जी लेकिन सबसे अच्छी करें दूसरे रंपर पर फे होगा फिर बाकी कोई भी हरेपत्य की मेथी की खाएं पालक की खाएं चौलाई खाएं ये सब लेकिन केले से जादा अच्छा यही फन ही जो रसीले भी है और थोड़े खट्टे जामूल बहुत अच्छा है खट्ता है रसीला भी जो भी फन में थोड़ी खटा है सिप्रिक ऐसी जिस हल में भी है वो सब डाइविटीज के लोगों के यह अच्छी है इमली बहुत अच्छी है इमली का पानी अगर पी सके खाने के बाद तो अदुद परिणाम आपको आए डाइविटीज के लोगों पर यह तैकर देए अब बोजन हो गया अब आखरी ची ऊशबी में बात करूं तो भाप आपकी घर में है स्वयनपाक घर में मैंने एक बार कुछी बनाई थी एक सो आठ आघोशबियां ऐसे माइधी क्यों नहीं वाहित बताता नहीं में इसकूल कालेड मैं पालतु बाते काम की उच्छ नहीं बताते मैं पूरी जिंदी की स्कूल और काविज मां पढ़ता रहा, किसी ने मुझे नहीं बताया कि स्वायं पाक धर में डायविटीज की आउते भी क्या है, अब फाल को बहुत बताया मुझे, X-Y Whole Square, X-Square Plus 2XY Plus Y Square, क्या करों इसका मुझे आज करों देका है, X-Y Whole Square, X-Y Whole Square, X-Y Whole Square, X-Y Whole Q, X-Y Whole Q, ऐसे ऐसे कच्छरा चीज मुझे पढ़ाई जिन्दिगी में कभी काम नहीं है और जो काम की चीज है कि दाइबुटीस कौन सी ओशदी से ठीक होता वो किजी में नहीं बता रहा है यह बहुत आप में मेरे प्रज़ा समय जाएबुटीस की सबसे अच्छी ओशदी अपने स्व का दाना खाना अब कैसे खाना खाने का तरीका है बहुत जिरूरी वही बहुत में तुका है वैसे तो मैंती का दाना है पाउडर बनाके आप ले सकते हैं यह तरीका अच्छा नहीं है डाइबुटीस की सबसे अच्छा तरीका है मैंती के दाने को रात में पानी में डालना एक चम्मच महती दाना, एक गिलास पानी में रात को डालना रात्त्री परियन तो उस पानी को रखना सुबह सुबह सोकर जब उठें तो वो दाने का पानी पहले पीना पीछे से वो दाने को चवा चवा के खाना ये तरीका है एक चम्मच महती दाना एक गिलास पानी में रात को दालना सकाडी वो पानी को पीना पीछे से दाने को चबा की खाना ये तरीका है अगर किसी ने भी तीन महीं में ये कर लिया उसकी डाइबोटीस समाप हो जाएगे बिना इंसुलिन के बिना एक पैसे के खर्च महती का दाना बहुत सस्ता मिलता है हर घर में हैं ज्यादा खर्चा नहीं लगता मेथी के दाने का कोई साइड इंफ्यक्त नहीं की और में inappropriate कोई inappropriate कि को ऐतार सब्जी करें तो अच्छी है लेकिन पूरा लाध मैं मिने आगर आप सबजी का मेथी के दाने तो 6-7 महीने खाने पड़ेगी तब जाके डाइदिटीज खीफ होगी लेकिन दाना पानी में डालके अगर तीन महीने खा लिया तो आप ठीक हो जाई तो आपको जैसा लगे वैसा कर तूझे आप मैती दाने को पाउडर बनाके पानी में मिलाके वेडि सकते हैं लेकिन ऐसा पाच्छे महीने करना पड़ेगा तब असर आएगा दाने को सीधे पानी में डालके चबाके खाएंगे असर तीन महीने में आज़ा अब जो आपको पसंदो आपके लिए मैथी के लाडू जरूर खाईए, मैथी के लाडू बनाइए गाय के तूप में और गुम्धूर घुम्धूर खाईए, सर्वेसे आ जाये तो रोज खाईए. तीन महीने सरदी चलती है, कभी कभी चार महीने भी चलती है, तो सरदी के दिल लोगेत मैथी का लाडू जरूर खाई है, और यह मैथी का लाडू उनको तो अच्छा ही है, जिनको डाइजिटीज है, मैं आप सबको माताउं ग्रहनों को एक ज्यान करें भी देता हूं, यह आजकल तो जब भी मैं किसी से पूछता हूं, सबको ही सीजेरियन होता है, नौर्मल डिलिवरी होता ही हूं, क्यों, यह डॉक्टरों की वहिवानी और हराम पूरी का हूं, यह आपको हाथ जोड़कर एक वित्ती करता हूं, आप बीमारी से नहीं, डॉक्टर से बचो, बीम जाते हैं, आई को घरवावस्ता है, आप जाते हैं डॉक्टर के पास, वो डराना शुरू कर देखा, ओ, आपको कम्प्लिकेशन हो, बच्चा स्वस्त नहीं होगा, वर सकता है, पैसे बहुत छोटा है, शरीम में केल्शियम कम है, आपको हीमोग्रों कम हो गया है, अभी तो जाहर में केल्वावरों हो तो नम को 50-70ivo रूपई मिलेगा, और अगर उसने सीजर कर दिया तो 40-49,000 रूपई तो बन जिया उसका, अकसर क्या होता है, जो आई को सीजर होता है, उसको तकलीफ है क्या है, यह डॉक्टर कभी नहीं ढमता, और समस्तह भी नहीं, इसबसे वर क्या होती है सीजरियन के बाद आई का जो गर्भाशय है वो अपने इस्थान से हट जाता तो उस बीमारी का नाम है यूट्रस डिस्प्लेस्मेंट गर्भाशय का अपनी इस्थान से हट जाता और अगर यह हट गया तो डॉक्टर के हाथ पॉल जाते फिर वो बोनता है तो को तक हम्ताइब जूट्र को ये पता मुझनी की जरूवत है कि अगर इसको काटके निकालना है तो घगवान ने दिया तो और जो आई पो गर्भाशे कट करके निकाल दिया दौक्टर में उस आई को जिंदगी भरत रास होगा उसकी कोई दवा दुनिया पे किसी दौक्टर के पास है है वे न इ centrif lasts वह वह वार्वाष बड़े काम करता है शुरीर के लिए को सारे मुझ पूंद नुका जैने के बाद आई के शरीर का हार्मण। पूरा टूप जाता है और हार्मणल बैलिन्स टूपेगा तो आई को जिन्द की भर केकता जर्द होगा जिन्द की वाC किन थी पढ़़ को मरने मिलाट प्रोफिर को यह जहन हो कि पुर्गे का दर्द हो फिर यहां चंदें का दर्ब अज़िए चिलिते दौधर के पास दुबारा जाएगे तो म्युझत नहीं कर सकता है तो मेरी आप सभी को एक विनिंती है कि आपके घर में कोई आई को गरभावस्ता है तो डॉक्टर की बात भूल के लिए मत सुनी तो कहता है ओपरेशन कराओ कहते हैं कि नहीं करेंगे तो आपको डिराएगा बच्चा मर सकता है तो कहना बढ़वान के हाथ में है मरना और जिन करना रहना है वो रहेगा तुम तुमारी अपनी बात अपने पास रखो हम हमारे घर में काम कर लेंगे अब आप बोलेंगे कि फिर हम करें क्या ऐसी स्थती में ये जो वैठी के लट्डू है ना ये बड़े काम की चीज़ है जिस आई को गरभावस्ता में मैं ने थोड़े दिन भी खिला दिये मेरी वारेंटी है कि उसको सीजेरियन की ज़रूरत भी नहीं पड़े तो मैंती के लट्डू पीछे से अवाज आई जरूर खाये और उस आई को खिला ये जिसको गरभावस्ता है और इससे भी जादा जूरूर ये एक और मैंती देदेता है कि अगर कि और इस याई को किसी कारण से यूटर्स रिस्प्लेस्मेंट हो गया, गरभाश है अपने इस्थान से रड़ गया, तो उसकी दुनिया में एक ही दवा है और वो ये यह है मैंती के लट्डू, उसकी अलावा कोई दवाए ही नहीं है तो जिस आई को गरभाश है अपने इस् तो तीन सवा तीन महिने के अंदर आई का गर्भाश है वापस अपने इस्थान पर इस्थित हो जाता है और उसकी जिन्दगी में जो तरास होने वाला है वो सब दूर हो जाता है इसलिए मैथी जो है बहुत अधुत आउशदी है अपने घर में जरूर रहती है नाइविटीज के लिए काम आती है आई को ब्रभावस्का में काम आती है यूट्रस डिस्प्लेस्मेंट की सबसे अच्छी दवाए और यही मैथी और भी कई रोगों में काम आती है अगर आप संबनने उनाल के गूलगे दुखना यह वाध करोंगे यह पांच दूखना वाध derechos से अच्छी आउशदी यही है मैं थी का दाना, खाने का तरीका मैंने बता दिया, एक चमच राथ को एक गिलास पाने में डालिए, सुबह उठकर वो पानी पीना है, पीछे से मैं थी दाना चबा चबाती खाना, इसी मैं थी दाने से और भी एक रोख ठीक होगा, वो रोख क्या है, रत की अंदर अभी को भी दिन ढ़ना खाया है, और बहुत दिन गाया है, और बहुत दिन तो तो छटोड़े दिन में तराना, खा मानदे घेक हलो, तो आगे जिद्ने ऑच हांगे से उठकर रहे हैazar, इसलिए कम करने की तत्यHI मैं काले क दाकिति के क़ телефон क क्याई कालने हैं, सब इस्कों करने की स तबसे जादा शुक्ति मेंथी के दाले में है, तो मेंथी का दाना उस रोब में भी काम आता है। कॉलेस्टरॉल आप समस्के हैं, यह वही बीमारी है जिससे हिर्वय घात आता है, यह वही बीमारी है जिससे diabetes होती है, तो मेह्ती का दाना इसमें भी चलता है, और एक बीमारी में मेह्ती का दाना काम आजाओ, और वो बीमारी है, high blood pressure, रट्ट का दबाव नुचा हो गया, जि बिखुल नहीं करता अगर वायू का रोग आपको है तो महती का दाना बिल्कूल जरम नहीं करता जिनको स्वस्थ है शरीर उनको गरम करतीगा लेकिन जिन तीन महिना मैक्सिमम होता है, 90 दिन काफी है, तो कॉलस्वार कम करने के लिए मैथी का दाना, शुगर कम करने के लिए मैथी का दाना, शुगर कम करने के लिए मैथी का दाना, ब्लड प्रेशर कम करने के लिए मैथी का दाना, यूट्रस दिस्पेस्पें ठीक करने के लिए कि लगाना सबी रोगों में इसके बहुत अच्छे परिखा नहीं गंटे तक मैं एक गंटे बाद मैंधी दाना पीने के खाने के एक गंटे बाद कुछ भी खा पी सकते चाय ना पिये तो अच्छा क्योंकि चाय और मैंती दाने की दुश्मनी है मैंती दाना और चाय की दोस्ती नहीं है मैंती दाना और चाय की दुश्मनी है तो आप बोलेंगे चाय की जगे क्या दूद पी लो दूद और मैंती दाने की दोस्ती है दूद की जगे ताक पी लो ताक और मैंती दाने की दोस्ती है रही खालो ताक पी लो और जूस पी सकते ह पूरिब चाह पी ओगे तो मिठी दाने का असर कम होता है चाहे से हैं चाहे का ऐस्र करकू चाहे कम करता हैuchtत दोट है। तो मैथी नाने का आप तभी भी जीवन में उप्योग करिए बहुत अच्छे पढ़िए और आप बोलेंगे जी हम तो सब बीमारियों से मुगत हैं स्वस्त हैं तो क्या हम ले सकते हैं आप भी चाहें तो ले सकते हैं बीच पीच में थोड़े दिन छोड़ छोड़ कर जो पूदीना काने से क्या पाद पूदीना को स्वस्त व्यक्ति भी खा सकता है लेकिन बीच बीच में छोड़का लगातार उसे नहीं खाना चाहिए लगातार उसे इसको पीमारी थीक हैं अब इस मेस्ति नाने के कुछ और उपयोग भी बता देता हुआ ले सकते हैं वह अच्छी है आप भी उसे बना सकते हैं वह कैसे बंदा में बता देता हुआ राती परियंत उसको रखा रहने के जिए अब इस मूत्र में से में जिकाल लिए और जहां सूरी का प्रकाश ना आता हो एसी छाओं में सावली शाहिद मराटी में कहते हैं वहां उसको सूखने को डाल दीगे तीन दिन में वो सूख के तयार हो जाए ता इप्वे में बरके रख लिए इसका असर तीन गुना बढ़ता हैं अगर आपने ऐसी तयार करके मैंची दाना था आप ले सकते हैं लेकिन उसके तयार क करने की वीधी क्या है वो मैंने बटा जी है आप चाहें तो आप तिछी तयार कर सकते हैं मैं थी दाने के और कॉइए प्रयोग में आपको नहां चाहीये उसक्षा और तेज और बच्चा चिनन लगा देगा जित्मी देर उसका असर रहेगा उतनी देर बच्चा सांध रहे आज़ा ऐसे किसी भी बच्छी को दर्द है बहुत तेज दर्द है तो तरसों का तेल या नारियल का तेल या तो गाय का शुक्त घीड जो भी आपके घरमें इसमें मेधिदाने डालके गरम करें खूब गरम करें और गरम करके थोड़ी देर के बाद उसको ठंडा करें और ठं में दालेंगे पांच मिनट में दर्द बंदों या रिफा राधी मिनट में भी ओर दो शायद दुबारा डालों के जरूब पाड़ी फीज़। और दुबारा दर्द नहीं आया है तो यह मेधिदाने का ऐसा भी बहुत और यह अर पादातों वेंकिनाने में दूसरे तेल म यह हैं और शुद्ध सर्सों का पील है और चाहिए तो शुद्ध तिल के पेल में भी चल जाते हैं अगर बच्चा थोड़ा समझदान है तो आप चाहें सीधे में दाना ही कान में डालेज़ें और पांच मिनट उसको बोलेए कान को ऐसे रचके थोड़ी देर के बाद कान को वह ऐसे करेगा तो में दीदाना अपने आप कान से निकल जाएगा और उसके बाद दर्द भी निकल दर्द जैसे ही खतम हुआ कान नीचे करते ही दाना निकल और अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं निकला अटक गया तो उस कान में थोड़ा बिल्बुना खुबट पानी डालती जब पानी के साथ ही के और इसका एक उप्योग होता तो मैं थी दाने का बहुत अच्छा एक पिछले पाच्छे साल से मैं उसका एक्सपरीमेंट कर रहा हूं ऐसे पेशाइंट पर जिनको नीद नहीं आते हैं रात बर नीद नहीं आते हैं ऐसे लोगों को क्या करिए उनके दो अभूठे हैं हाथ के राइट और लफ्ट यह अभूठे का साइट का हिस्सा ये एक साइ नाकून हैं उसके बाजुवाला हिस्सा दोनों तो यहाँ पर मैकी दाना रखके पक्ती से बाण देजाएं और वो पक्ती आती ना टेव सेलो टेप आता है जिसके पानी का असर नहीं होता वो टेप बाण देजे इधर तीन चार्थ आने रखिये टेप बाण देजे इधर आप यह बादेंगे तो 20 मिनट से लेके 40 मिनट में बहुत जवर्जस्त मीद आदेंगे और वो सुझा है और अच्छे से सुझा कच्छा में थिए रहा है सीधा चच्छा में थिका जाना नागुन के नजदीक वाले हिस्सी में पाथ और जिनको सिर्दर्द होता है आधे में लेफ हाफ और राइट हाफ जिसको माइग्रेन कहते हैं उनको भी यही बांग दीजें तो सिर्दर्द चला जाएगा करेंगे बहुत जल्दी रिजल्ट आएगा और क्या कर सकते हैं इस में पानी न गिरेंगे चार-पांक दिन उसमें कुछ सिर्ध में जयाना गीला नहीं कुछ पूंक और इसका आप जहें तो प्रयोग कर सकते हैं भी बीस दर्द हो रहा है और आपक्पेज नहीं नहीं है को दवाने और ज़र्द आपको कम करना तो जिस स्थान पर दुद हो रहा है था फाडा, वहीं पर दाने मैतिन के रखी और पट्टी लगा ते, दस मिनट के अंदर ही दरब चला जा जाए, जहाँ भी दरब होआँ माते पर पर मैतिन के रखी और एक पक्ति लगा जा तब बैठ जा, यिक दरब कम होना प्रॉज कुछ होता बर्वान में इसको अधिवभ बनाएं वैसे तो अपने स्वाइब पार बहुत सारी वहुत्यां हैं लेकिन यह विशेशा उसे इसका इलक्रोमेगनेटिक पावर सबसे जाए सबी वस्तों में अलग्रोमेगनेटिक फोर्स होता है मैंति दाने में सबसे जाता है यह विल्कुल चूंबक की तऱ से काम करता है यहां अगर बढ़ा तो यहां बांने की ताकत है इलेक्ट्रोमेग्नेटिक फोर्स इसका पुपर दूसरे सभी और सदियों की तुल लगते हैं इसलिए मैं सबको बोलता हूँ स्वेंपार घर में कुछ बो या ना हुआ मैं तीका गाना जरूर रखे हैं सस्ता है जादा महिरा आता नहीं मैंने बोला एक्स्पाइरेड एक कुछ नहीं है दो साल पात साल दस साल भी फराब होता नहीं है और कहीं भी किसी भी गाउं में आसानी से मिलता और सबसे बड़ी बात है कि थोड़ा कम जाता हुआ तो साइड इफेक्ट इसका कुछ भी नहीं है आपको तकलीफ नहीं करेगा यह पायदा नहीं किया तो तकलीफ तो कुछ नहीं कर देगा और यही मेथी का दाना है और एक का में है अगर किसी भी साइड बर कातने है और घहाओं हो गया तो आप मेथी के दाने की चठी след और उस गाउं पर लगा दीजे करता है तो में भी कासि पानी लाना पानी मा इट खाई यह मैं वाले इंधिक कहीं भी है फिर तोbelsोके नैंने अपर पॉइंटिक पैन कहीं भी सबीं के किसी भी हिस्से में बांद दीजिए पट्टी लगा दीजिए तुरंत असर बिखेगा है अगर आपको हिर्दय की तकलीफ है तो हिर्दय सबसे अच्छा वहोता है और टीखा हो घाने में जितना टीकट होगा इतनी ही क्वालिटी अच्छी बेशी होगा इतनी क्वालिटी अच्छी कबजियत में बहुत अच्छा परिणाम करेगा जिनको भी कबजियत है वो रात को सोनी के पहले मैथी दाने का पाउडर एक चम्मच गरम पाने के साथ पी के सोए बिल्कुल कबजियत छीप करवेगा वाज से जुडए हुए रूब और सजी कुल मिलाकर 73 हैussल कि 70 रोग हैं वह पूरे के पूरे माथी दाने से थीुड़ी वाग और कफ पित्छ को छोड़ शितने भी रोग वह सब Kopf करने सी ताकों कि है तो कियो नहीं तो पाउडर, लिन रिजियाक किसी आए चुन-ई अच्छा, जबने किसी बनें weireland, रस्तों प्रवाह अच्छा कbell नहीं बने का आएगा फार्क बड कि नहीं आएगा जैनस नहीं होगी लोग आत्रास नहीं होगा इसे बहुत सारे में होबीर इफ्क हड्या और प्राटिय की साङ timing कि इन सने कि अब मिलती है लेकिन मेंती का दाना पूरे साल मिलता है तो भी दी नहीं है अब एक आधरी माहिसी माताओं को शरीर में गर्भाषे से संब्दिक जितने रोग होते हैं वो सब्की सबसे अच्छी दवा यही है मेंती का दाना जैसे मासिक पाड़ी से जुड़े हुए जितने भी रोग हैं मासिक पाड़ी समय से नहीं आती आती है तो बहुत रख जाता है या बिल्कुल नहीं जाता है या बहुत दर्द होता है या चुचुल होने लगती है बहुत अच्छा नहीं लगता है उससा बहुत बढ़ जाता यह जितने रोग हैं मासिक पाड़ी के यह सब की और शदी में तीका दाना और एक लामाई की कि सभी आई को 45-50 साज की उबर में मासिक पाड़ी बंद दोते उस समय शरीम में जो हार्मोन का चेज दोता है उसकी भी सबसे अच्छी और शदी यह में तीका दाना तो अजबुत है यह मतिका आप इसको जरूर रखिए अपने जीवन में भरपोर इसके मास करें ठीक है अभी जितना मैंने बताया मैंती जिदाने का कोई शंका हो तो पूछ लिए जिए कि मैं दूसरी माहिती है अब देखा हूँ अगर मैंती के दाने को विजा के थोड़ी दूर आप रखेंगे कपड़े में बाग के यह तो आप रखेंगे कपड़े में बाग करते हैं खीले कपरी में तो अंपूरर हो जाएंगा अंपूरिक किया हुआ तो बहुत ही अच्छा है आ सक उत अकुलिष उसका प् Definits गल जाता हैسगी है तो जिरूर्स भार वित्लों से वी जी डीओं किसी को बी चलेगा जिसको वाट खी तक्लीफ है कृफ की तक्लीफ है जिनको वाटवर कफ नहीं कक लिए उनको गर्मी में को ग्रम्यम्य से पैस तो जरूर खाना से और गाठी तक्लीफ तक्लीफ मैंने बता दिए डाइडिटीज, अर्थुराइटिस, ब्रॉंकाइटिस, अस्थमा, ब्रॉंक्रियल अस्थमा, बढ़ना, मोटापा बढ़ना, अबेस्टी होना, फिरगे धात होना, यह सब बात और कफ से दूरे हुए रोग है, जिनको भी रोग है, उनको मैधी दाना गर्म में भी चलता हुए, जिनको नहीं है, उनको गर्मी में ना सखाए, तो अच्छा हा, सब्सक्राइब और अगर निकलता है तो मैंतिदाना ना खाए तो अच्छा पानी में उबाल के मतिदाना लेने की जुरुत नहीं है फानी में डालके रख दीजिए उबला हुआ पानी की ज़रुत नहीं है तीन से चार मेने बस पिर बीच को एक चोटा ब्रेट लेट लेटीजिए है फिर तीन चार दिए पिर निकाल के चाहों में सुखा लीजे पिर उसको दिप्रें में बढ़ते रख लीजे फिर उसका उठोग करें कि बाजार के गी की गारंटी में देता है विश्च नाम को जहत कुछ में लेकिन आपने अगर जाय पाली है दूर्द दिकाल के घी बनाया तो उसकी गारंटी है बाजार में कोई बहुत आपका खास पचित आथमने हैं जर्सी का बिला देंगे और उनको कुछ मिला दोगह पुपिन रखो नाइल शुद्गी चाहिए जुद्धी चाहिए तो गाय गन में रखे अगर आप स्कूटर रख सकते हैं तो गाय गोंहीं रख सकते तो ओके कार गोंहीं सकते हैं तो इस पूटर आपको तक हमेगहки टुद्याヤ स्वेकर कोई और प्रश्णों तो पूछ नीजे मैं आगे चल रहा हूं कि मैंती के बाद एक दूसरी जान करें देना वाला है जी क्या बोला मासिफ पाड़ी में रात को पाणी में डाले रात बर पाणी में रखता रहने देंगे सुवह उठकर पानी पीचे से दाना चबा के खाना लेकिन आपको अगर मासिफ पाड़ी की कोई भी तकलीत है तो जब पाड़ी का समय है तब लेने की ज़रूरत नहीं है ले लिए तो पाड़ी तक ठीकी कर देगा कि पंद्रवीस दिन ले लिए जादा से जादा एक पहिना ले लिए आगे चले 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 एक चीज मैंने पॉली मैंठी का दाना ऐसी एक दूसरी चीज और बताता हूं जो बहुत अद्बुट है वो भी आपके धर्मा हो तो मजा आप वो कई वीमारियों को दूर करने की उसना पे शक्ति है और हो है पान में लगाया हुआ चूना खाईए चूना लगाईए मत चूना खाईए और मेरा सब को कहना है तंबापों मत खाईए चूना खाईए चूना बहुत है जैसे मैंती का दाना अद्बुट है ऐसे ही पान की दाने की है वाग से जुड़ा हुआ खोई भी रोग शरीर का बंद करने का सवाप्त करने का थाटत चूने में भी है गुलगे दुखते हैं कमर दुखती है कंदा दुखता है मंट के का त्रास हो जया है अट्टि वे गयप पड़ गया है यह सभी औशभी के रूप म शबकान से पान की दुखान में मिलता है मूझलक वो चूना लेाँ उस चूने को थोड़ा सा मात्रा में एक ग्राम एक ग्राम चूना। और सल ग्राम दृ एक ग्राम चूना सल ग्राम दषी दोनों मिला Caribbean और दखी को खागई और दखी नहीं तो टाक सौ ग्राम ताक एक ग्राम चुना दोनों मिल आए और पई लेजे ताक भी नहीं है तो कोई भी जूस कूस का रस संत्रे का रस मुसम्वी का रस жाक का रस समाकर का रस यह वि yell रस्में चुना मिल आए और पी जए क्यों एक ग्राम नोचका का पी चुर्त होता है कुछ भी नहीं मिले तो पानी पानी में चूना मिला अब क्या क्या ठीक कर देंगा वन्च के कंदा धूने से छीप हो जाए नार भिल रहे हैं वापस जम जाएंगे मुँमें बस बद्धू आती है चूना खाएंगे कभी नहीं आएगी राप को नीद अच्छी नीद आएगी तेट में भूख नहीं लगती चूना खाऊ बहुत अच्छी भूख लगेगी और जिन बच्चों को उचाई नहीं बढ़ती उनको चूना खिला उचाई बढ़ती जो भी बच्चे आपको ऐसा लगता है कि इनकी उचाई नहीं बढ़ रहे है बढ़नी चाहिए उनकी आई भी उची है बाबा भी उचे है लेकिन बच्चे छोटे हैं उनको जरूर चुना कि कैसे गिलाए परीगा मने बता दिया दहीं को मिलाके ताटनों मिलाके जूस पूले इतने दिन जिनकी उन्च बढ़नी है उनको लगब एक साल चुना खाना पड़ा रोज एक ग्राम एक साल सुबह खानी के वे और एक गंदीर बीमारी जो बच्चों को अक्सर होती है आपने देखा है कई बच्चे हैसे होते हैं जिनको मती मंद है देखा है ना मती मंद बच्चों की सबसे अच्छे आउशदी है यही चूना जिन बच्चों को मती मंदता है उनको चूना किला ये दही में डालके ताट में मिलाके एक बरस तक खिला दीजिए एक साल, मती मन्दता बिल्कुल दूर हो जोगा। और एक बिमारी है, जिसका नाम जॉंडिस, काविठ, पीलिया, हेपिटाइटिस। ये चारो एकी बिमारी को नाम है। जिनको भी जॉंडिस है, पीलिया है, काविठ है, हेपिटाइटिस है। उनको भी चूना खिलाईए लेकिन उसके रस में उनको दही में मत खिलाना कभी भी जिनको काविड है पीलिया है जॉनलिस है ऐसाचाइटिस है उनको चूना कभी भी दही में नहीं खिलाना पाक में नहीं खिलाना उनको उसके रस में चूना मिलाके उसका रस पिलाना तो दस जिन में ही काविल कूपर गूंट निवर का ख्राब ऑगक् ही फिर्परकूले रृट कि और सबसे दुनिया की ख्राब बिवाड़ी जिसको कोई डॉप्टर खै नहीं पूर पाता है है उस बिवाड़ी को भी ठीक करने कि ताकत इस कुने में है है जो उसके रश ne होता है इन सब को चूना धिलाना है उसके रश तो नहीं मिलेगा तो एक सिलके और कुछ भी नहीं मिलेगा और किसी भी कारण से तो पानी में बिलाकर देए और चूना किस बीमारी में कामाता है बहुत ज्यादा दिन तर जिनों ने शराब पिया है और शराब पी के शरीर उनका फिराद हुआ है उनकी सबसे अच्छी आउशदी है चूना ज्यादा दिन जो शराब पिये हुए लूग होते हैं उनके शरीर के अगर के अंग बहुत खराब हो जाते हैं उनको अगर ठीक करना है जिन्दगी में तो उनको भी चूना करें शराबी लोगों की सबसे अच्छी हो ज़ज़ चूना कितने दिन लगवग चार नहीं और चून कुछ ऐसे बच्चे भी आपने देखे होगे जिन में तरही करते समय से कुछ खास तरहें कि उनके सिंटम्स आगाते हैं जैसे कई बच्चों को मैंने देखा है जब परिक्षा आएगी तो बुखावा जा रहे हैं तो ऐसे बच्चों की सबसे अच्छी आउशदियत चूना कोई ऐसे बच्चे हैं जो इस्कूल जाने के नाम से रोना शुरू कर दो सबेरे हुआ इस्कूल का समय आया और उन्होंने चिल्लाना शुरू किया और ऐसे ऐसे बाते बताएंगे प्रिट में दर्द हो रहा है वो उसी समय होगा जब इस्कूल जाने का ताहिए आप बोलो इस्कूल मत जाओ जर्द तुरन ठीक हो जाओ ऐसे बच्चों की सबसे अच्छी ओशदिये चूना जिनको परिच्छा के नाम से डर लगता है बुखा रह जाता है इस्कूल जाने से घबराते हैं इस्कूल जाना बिल्कुल नहीं चाहते पढ़ई से कतराते हैं पढ़ना ब और मेरी तो आप सबको एक छोटी सी सलाह है कि आपके दर में पानी बढ़ने का तो घड़ा है ना मिट्टी का उसमें सुवह सुवह चूना डाला है सब लोग पी लेंगे तो चक्ट्री खतम हो गया ना आप रोज मिट्टी के घड़े में पानी बढ़ते हैं पानी बढ़ते ही थोड़ा सा छूना डाल दो धिन पर वो पानी कोई भी पिएगा सबके शरीम में चूना जाए सबके काम आएगा कितना डाल अगर पंद्रे लीटर का घड़ा है तो उसमें कम से कम पांच ग्राम कि लेकिन पाना वाले से जब भी चूना दाओ तो कहना हम को सैंट मिलाया हुआ कि दिना सेंट मिलाया जुछ इला और उप्योग करनां तो पान की दूगा मिलता है एक तो सैंटेड है जिसमें खुश्मू पान वालों के काम का नहीं, आप उनको बोलो गिना सेंट मिलाया हुआ देघो, तो आप नहीं, और अगर पान की दुकान में न मिले, तो बाजार से सीधे चूने का पथर चरीद लाओ, पानी उने डाल के दो चार दिन उसको छोड़ दो, जो चार दिनुमनों पानी ऊपर आ प्रफ़ाइगा तुना नीचे बैठ जाएगा इस पानी को हटा तो चूने को उप्यूब करना शरू सरत और चूने की कोई चूने का कोई साइड एक चीज आप धान रखना जिन्दगी में हमिस्ता आप मेंसे किसी को भी अगर पत्री का रोग है गॉल ब्लैडर में पत्री बनती है किद्नी में पत्थर आता है इनको कभी भी चूना नहीं खाना चूना नहीं खाने वाले एक ही कैटेगरी के वरीज है जिनको पत्री की शिकायत है गॉल स्टोर में या तो किड्नी पत्री अगर बन रही है या पत्री बनी हुई है या आपके शरीर को बार बार पत्री होने की शिकायत है ऐसे कोई भी लोग चूना ना काये नहीं तो तकलीफ बहुत बढ़ जाएगी बादी कोई भी भी खा सकत अगर आपकी ऊंपर तो आप मेधी और चूना दोनों साथ में पेवग करसके दोनों के बीच एक तास्तान कर रुखे लेकिन सक्तर से कम उम्र है तो दोनों में से कोई एक ही आपके लिए अच्छा है चाहें चुना ले लिए चाहें मैती का दाना ले लिए आप क्या हैं तो दोनों ले सकते हैं कैसे थोड़े दिन मैती का दाना ले लिए एक महीने तो जुम्दगी के सब भीमारी चले गाई जी पानके साथ जरूर खाएए लेकिन उसमें कत्था मत लगाए तो वह चूना भी आप के लिए बहुत उक्यूडी stat पान खाईएगे, चूने वाला कत्था मतले हैं, कत्था और चूने का दुश्मनी है, इसलिए कत्थे के साथ कोई भी चूना नहीं खाना है, कत्था चूना दोनों साथ नहीं खा सकते, आईरवेट में निशुद जो है, खाली चूना खा सकते, कत्थे के साथ नहीं खा सकते, तो पानवाले को कहिए के हमारे पान में खाली चुना लगा कथा पत्ती है ग्रठाग में हुख。 जी॥ चुनें से कॉलस्तोर कम होता है। चुने से ट्रैग लेसरा鬼 कम होता है . Achoo irony। चुने से वजन कम होता है। चुने से युद्धी बहुत बाढ़ती है। परीब के जितने भी हार्मों का बैलेंस नुटा हुआ है चूना वापस उसको इस्ताफित कर देता है आई को जो 45 साल के उपर में मासिफ बारी बंद होने के बाद जितने भी तरह से वो चूने से भी ठीक हो जाते हैं जो कुछ मनतीन आने से ठीक होता है वो चूने से भी ठीक होता है रात में रात में कम खाए तो अच्छा है दिन में सबसे अच्छा समय है सुबह का अगर आपको पत्री बनने की शिकायत है तो साइड इफेक्ट चूनेता आएगा वरना किसी को भी side effect नहीं आथा अगर आपको पहले से शरी में फट्मी बनने की शिकायत है तो चूना खाने प्र इतना ही होगा कि पट्मी पिर बनी आएगे इसलिए आप फट्मी बनने की शिकायत पहले बूल करिये वो नहीं है तो कोई side effect नहीं आएगा अगर थोड़ा में चूना ज़्यादा खाया तो पेशाब के साथ शुलीर के बाहर अपने आप में कहाई से चाथ के खाया तो जीव की ताक़त कितनी है यह उसके निरवर साथ अगर आपकी जीव वालरेग कर सकती है तो चाथ के खाया पान में सॉफ डाल सकते हैं लगम डाल सकते हैं इलाइची डाल सकते हैं अगर आपका बच्चा थोड़ा उपर फें 15 साल के आसपास है पर फेंग एक ग्राल सकते हैं लेकर फेंगिन 15 साल लगाता है उन चमण पर खेंगें तो भी लगाता इक साल बिना परता है बागी सभी बीमारियों में तीन महीने से जादा देने की ज़रूरती है। जर्मी के सिजन ले सकते हैं। चूने से कोई तक लेगे। अमने आपके बहुत महिस्पना महिती देने जाए। तो सभी आई जाज से सुने तो अच्छा है। कई बार क्या होता है कि घर में बच्चे पहला होते लिए छोते बच्चे की। तो दो-चार दिन होते ही उनको अताविर हो जाए। कई बार ऐसा। जान्डिस होता है। और वह जान्डिस कई बच्चों की जाओंग देने दा। और आजकल ऐसी बहुत केस आ रही। तो उस बच्चे को कभी भी काविर नहीं है, अगर आई को आठ महीने पूरे हो गए, तो चूना खिलाना शुरू करते हैं, लगबक साथ महीने से भी दे सकते हैं, आई को कैसे देना है, सुबह सुबह नाश्टे के समय दही और चूना उन्हों मिला के देज़ें, 100 ग्राम दह एक ग्राम चूना, गर्बावती, गर्बास्त आई को जरूर देजे, ताटी उसके बच्चे को काविर ना हो, जो आई भी गर्बावस्ता में चूना खा ले एक महीने, उस आई के बच्चे को कभी भी काविर नहीं होता, जो नबेस होता है, और उस आई का बच्चा स्वस् और अंदूरस्त होता है और आई को कभी सिजेरियत नहीं होता है अगर चूना खाया है आई ने एक महिने लगाता रखाया है तो आई को सिजेरियन आपरेशन की जरूरत नहीं पड़े की नॉर्मल डिलिवरी होगी बच्चा स्वस्त होगा तुम इसलिए मेरा निमेदन है कि कि थैनल को जई पयां टो तो सवरें दूर्ण में नहीं सोरे मां करिए लगाये चूणा मिलाके इना शुरू करते कि और उस्सी आई तो एक काम और करेंगे तो और बहुत हैं सबेरे तो दही और चूना देना और रात को उसाई को गाय का दूद और तूप मिला के देगा गाय का दूश्ट और उसमें मिलाया हुआ तूप एक किलास दूद में कम से कम दो चम्मच तूप रात को देना और सकाड़ी दही और चूना दो नहीं तो ताठ और चूना नहीं तो यह दो चीज अगर नियमित रूप से दो महीडे तीन महीडे आई को दे दिया तो डिलीवर नाइब लोगी बच्चा सुस्थ होगा तंद्रुस्त होगा और उस मच्चे को भविश्व में कोई भी लोग और बीमारी जिल्दी नहीं आई कि उस बच्चे को का लगने की जुरूरत नहीं पर बच्टे जो प्छो की आइजेए चूना फाया है घर भावस्पान उन बच्छों को कोई भी लगने की ज़ुरूरत देंगे उनका शुरीर का पहले से ही इतना अच्छा होता है कि कोई भी बीमारी को वो धेनने की ताकत पहले चरब मैंने ये प्रयों सौ आई के करके देखा पिछले शे साल और उस अभी के बच्चे बिना सीदर हुए हैं बच्चे तंदुरुस्त हैं किसी को भी पोलियो वैक्सिन नहीं दिया आज को कोई बच्चा उसमें दो साल का है कोई तीन साल का अबे और तीन साल की उबर में जो बच्चे हैं उनका IQ बज्जी इतनी पेज है कि कछा एक और दो के बच्चो को भी मांद टरब उनमें से एक चोटी बेटी है, अकोला में है, उसका भी एड्मिशन कराया तीन जाली की उमर में, तो उसकी स्कूल की प्रिंसिपल बोलती है कि इसको तीन क्लास के बच्चे से भी ज़्यादा ग्यान है, अभी उसका एड्मिशन केजी में हुआ है, इतना IQ तेज़ है, रिसर् सारा गसारा प्रभाव है, चूने का, वो आई ने गर्भाव रसका में नीमित रूप से चार बई ने चूना लिया है, उसकी बच्ची बहुती स्वस्थ तन्निरुस्त है, कभी बात लिकंते समय भीमारी उसको हुई नहीं बच्ची को, सर्जी चुकाव आज तक तीन सा दो कभी आया नहीं से, बुखार को भी हुआ नहीं, पूरे अकोला शहर में चिकंगुनिया हुआ, उस बच्ची को नहीं हुआ, उसकी आई को भी नहीं हुआ, जी, सर्दे होते हैं, क्या बोला है, सर्दे, सर्दे, जिनको बार बार सर्दी होती है, बार बार सर्दी होती है, ऐ को भी चूना नेंगे हैं तरीक्व हो यह पानी में मिलां कि मैं दही अधाग एक तो diesem आप मैंने में देख आ हैं और तालेस रुगों को ठीक करने की ताकत रहता है हएकला चुना कि पेशाव की किसा में अगर रूख-रुख के पेशाव आती है उनको चूना मत दे, रुख रुख ये जिनको पेशाब आती है, ग्रिबली के जिसको कहती है, उनको चूना देंगे ना, दाकी किसी को भी दे सकते हैं, अभी चूना और मैथी, दो और शदी की माईटी मैंने आपको दीशे, समझ में आईए, अभी तीसरी एक माईटी और दे जैसे चूना है मैथी हैं, ऐसे ही अपने स्वाइंग पाग दे में एक बहुत अच्छी ओशन, उसका नाम है दाल चीनी, बहुत ही अद्बुत है, ये दाल चीनी इतनी अच्छी ओशन है, कि आप इसके बारे में भी हरान हो जाएंगे सुनके, दाल चीनी का पाउडर, और म दोनों मिलाकर अगर कोई भी लें, सुबह एक चम्मच दाल चीनी का पाउडर, और एक चम्मच मद, दोनों मिलाकर अगर कोई भी खाए, तो ट्यूबर कुलोसिस, माने टीवी, अस्थमा, ब्रांकियल अस्थमा, और अस्थमा के फैमिली में होने वाली जितनी भी विमारिय है, जो एलर्जी से जादा शुरू होती है, ये सब को ठीक करने की ताक्या दाल चीनी में है, दम भरता है, सास भरती है, दस कदम भी चल नहीं सकते, चले तो बैठना परता है, इन सब की आउशनी दाल चीनी, खाने का तरीका दाल चीनी का पाउडर बनाईए, मद में मिलाक का जितनी दाल चीनी उतना ही दोना को गरम पानी में दोलेगें, पानी तो की नहीं है। ये डालचीनी गंबीर से गंबीर लोग में काम आती है आपको बहुत तरज भुखार आया उसमें डालचीनी काम आती है सरदी जो काम होता है उसमें डालचीनी काम आती है वाइरल फीवर है उसमें डालचीनी काम आती है शरीर को मुटापा भुष्ट हो गया है वजन कम करना है उसमें दालचीनी काम आती है शरीर को कभी भी भूखी में लगती है उसमें दालचीनी काम आती है एककम बारीक शरी है जिन बच्चों का उनको भी दालचीनी काम आती है ये एक दालचीनी तेई सुरोगों को ठीक कर द तो रसोई में जुरूर रखते हैं कभी भी आप उसको उप्योग करेंगे भूखा नहीं देदी जाएंगे सब्जी में डाल के खा सकते हैं तो सब्जी में डाल के खाने की चीज़ है मसाली के रूप में उप्योग होती है गरम मसाले में डालचिवी के बिना चुलता नहीं तो मसाले में तो दल्ती ही है लेकिन अलब से आप उसको उसको करें तो व कहती अच्छी उस्ट प्रमान हें, एक चम्मच दाज्ची में पढ़ा हुडा है, एक चम्मच मध। अगर मैथी खा रहे तो इसकी जरूबद्न है, ये खा रहे तो मैथी की जरूबद्न है, एक बार बैर ये ओशव बीखाई है। जी बच्चों को मात्रा कम करिए आदा चमच पाफी होता है बच्चों को बड़े लोगों को एक शुमच इलर्जी के लिए बाश्ट मेडिसीन है और टालची किसी भी तरह की अलर्जी आपको है शरीर में नियमित दालची में खाईए मदवब मिलाते तीन से चार मैंने सब अ दाल शीक तो वह है अजिग माई कि अभिड़क के लिए करिया थाल भूट अफूठ नंटेज़ अब क्या वह गया जूना रूगा ताल शी नियूंगा अब एक चौती होशरर भी बहुत अच्छी आउशेद हैं, वो आप सभी के काम आए कि जिनको भी गुर्गे का तरास है, कमर दुखती है, कंदे दुखते हैं, बात की तकलीफ बहुत ज्यादा अगर हो, कई बार ऐसी कंडीशन होती है बात की तकलीफ में, कि मनुष्ट को शरीर हिलाना भी मुश्किल हो पहुत जाए, विल्कुल विक्रत हो जाए, शरीर तेड़ा हो जाए, तब एक आउशदी काम आती है, और वो आउशदी है, आपने वो देखा परिजाद, परिजाद का पेड़ होता है, परिजाद के पेड़ के पक्ते, 40 साल पुरानी, अर्थराइटीस, रिमर्टिड अर् थीक कर देखा परिजार के पक्ते, परिजाद का फूल आपनदेख, सफेद फूल होता है और गेंड़ी नहिंदी और पूरिय साल नहीं आता, साल में दो यह तीन पईनले फूल आता, तो इस परिजाद के पेड़ के पत्य तोड़ी। जिनको भी पुराने डाय याइट हो ह परिजाद के पत्ते तोड़िये पाच्छे पत्ते तोड़िये उसकी चट्टी बनाके एक गिलास पानी वा डाले पानी खूब उबाले और इतना उबालिये कि पानी आधा रहा है इतना उबालिए कि पानी आधा रहे इतना पानी एक गिलास पानी पांच-छे परिजाग के पत्ति पत्रों को बनाईए चट्नी चट्नी को मिलाईए पानी एक गिलास पानी पानी को उबालिए इतना उबालिए कि पानी आधा रहे जाए अब इस पानी को रख दीजे ठंडा ह और जब यह ठंटा हो जाए तब उसको पीना है जो इसफिराइए उच्छा है और वैसे पीएगे तो और यह तो बहुत है अब इसको पीना है तो सुवरी सुवर्ण पीला है तो मतलब इसका ये है कि रात को ये बनाई ये परिजात के पत्ते तोड़ के चट्टी बना के पानी वह उबाल के रात को रख दीजे रात बर रखें सुबह उपकर उस पानी को पीना मूह दोके साफ करके कुला दुतूम करें अगर आपने चार-पास दिन भी पी लि साथ दिन में तो दर्द बिल्कुल गाई करें बहुत अधूत है इसलिए मेरा सबको एक विनंदी है कि परिजात का जार अपने घर में जुरूर लगए और परिजात का जार जमले में भी लग जाता है उसको बहुत जगह नहीं लगती चोटी सी जगह में भी हो जाता है ये दो ये परिजात का जार बहुत ही अधूत हैं हर एक उसटेशन के लिए जिसको अर्टराइीज है रुमेटिटर अर्टराइटैस हो या अस्की ऑर फरानी और विया सब्भ्षिय कंग सुरूर थैट थे बहुत परिजात है और पुरानी संटी जा जाजा है लेकिन ज़्यादा फॉराना है तो पंधर पीस दिन लगाता ने सोचेंगे दूसरा नाम हए उसका है हार सिगगा परिजाद को नाम है वो मरझी नाम है हार सिंगाल हिंदी नाम हार सिंगाल समस्कूग वो भी नहीं समस्क्राइब तो मैं आपको शकल रखाता हूं सकी सफेद रंग का छोटा फूल होता है और नारंगी रंगी उसकी गंडी होती है पारिजातक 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 पा बहुत काम अएगा आफे नहीं तो आपके पडोशिक्ता है कि अहीं संदिवात को एसा कोई परिवार नहीं जिस्में यह नहीं संदिवात की सबसे अच्छी अच्छी बहार अध्वुजग में यही है परिजाद के पेड़ का पत्ता पन नहीं पत्ता अगर आपको चिकन गुणिया हुआ है तो परिजाट की पत्ते का रस पिएगे तो तीन इंट पूगा कि दॉक्टर के पास जाएंगे तो छे महिने भी ठीक नहीं होने वहां गारेंटी तो हजारों रुपए खर्च करेंगे पहरा सीपा मोल की कितनी भी गोली खाएंगे कितने भी इंजेक्शन लगाएंगे 6-8 महिने आपका ठीकी होने वाला नहीं हुए और परिजात के पत्ते का रस्ट तीम दिन में ही चिकन पूनिया चिक पर देखें पत्ते फूल नहीं पत्ते स में बुड़े आपी बहुत अच्छा चलता है बहुत ही अच्छा चलता है उसकी और भी कई तक्लीफ है यह दोर कर देता है मूत्र से जितनी भी जुड़ी हुई शिकायते हैं बुड़े लोगों को वो परिजात की पत्ते के रस्ट से ठीक हो जाती है बिनकों मूत्र की मूत्र में रुकावत आती है बुड़ बूड़ करके मूत्र आता है बूड़ आते समय बहुत जलन होती है यह सब दिमार्या पूस कर देता है आगे चलें ऐसी ही एक बहुत अच्छी आउशदी आपके ढर में है बहुत अच्छी है वो बेखे पारीग करने जी सक्टे बार पत्ति अंदर पड़े हैं वो चबाके खा जाए तो बहुत अच्छा है नहीं तो छान के फिलकर करके पानी तो बिरूर पी लेड़ा कच्छा रस अगर चाहे तो ले सकते हैं लेकिन असर जाड़ा दिन में आए इसलिए पत्ते को पीस कर चेट्नी बदा कर पानी में गरम करके लेंगे असर जल दिया आगे आपके सुयम पाक पर में बहुत अच्छी ओसे पहती अच्छी उसका नाम है दूधीभुपड़ ज जो दूधीभुपड़ा है यह अदुधत है इसकी भाजी आप खाते हैं रोज बहुत अच्छा है तरकारी खाते हैं बहुत अच्छा है लेकिन अगर इसका रस पीए दूदी बौपड़े का तो आपके शरीर की five बिमारी लोओं को अकेला दूदी बौपड़े का रस्ठीट कर देता सबसे खरार बीमारी जिसको हिर्दय घार हाँ हिर्दय घार हाँ हिर्दय घार हर कटेट कार्ड यह गरस इतको भी हुए या हुआ है या होने की शक्तिता है उन सबकी सबसे अच्छी आउशद है दूदी बोपड़ का रस क्या करना है दूदी बोपर यह काटना चोता चोता पीस फिर चक्नी बनाना फिर उसको कपड़े में निचोणके रस एला manipulating मिक्सर लिए चोटे पीस का,टके रस कल से अब यह जो दूदी वोपड़े का रस है, इसमें थोड़ा कोत्मीर का रस मिलाएं, एक गिलास दूदी वोपड़े के रस में, आदा चम्मच कोत्मीर का रस, फिर इसमें आदा चम्मच कोत्मीर का रस, फिर इसमें आदा चम्मच कोत्मीर का रस, फिर इसमें आदा चम्मच आ और यह सम जिलाके जो रस तैयार हुआ इसको सुबह सुबह पीन हुए तो इससे क्या-क्या ठीक होने वाला है हिर्दय भार कितना भी खराब स्कुषी का हो तीम महिने से कुछी ने सटक ये पी लिया उसको जिन्दुगी में भुबारा हिर्दय घाथ को भी नहीं हो और उसी दिन से दूधी भुबड़े का रस्कीना शुरू कर दीजे तीन दिन भी अगर प्ती लिया तो मेरी गारेंटी है कि अगले तीस साल हर्ट्रेट है कभी भी नहीं है तो हिर्दय घाथ की सभी बीमारियों में सबसे अच्छी हो सब है उने भुबड़े का रस कभी कभी डॉक्तर आपको ये कहता है कि आपकी हिर्दय में ब्लॉकेज है आर्ट वीब आपकी ब्लॉक हो गए है 90 परसेंट ब्लॉक हो गए तो भी डॉक्तर को नमस्ते करके घ्रा जा जा वह तो बोलेगा अभी operation करा लो नहीं तो कभी भी मर जाओ गए तो डॉक्टर को कहना है कि जीना मरना सब इश्वर के हाथ में है आपको लमस्ते आप में हमको सुझाओ दिया दिन्निवा गर आके दूदी बोपड़े का रस चालू कर दो दुबारा उस डॉक्तर के पास जाने की जरेजी नहीं पोई कि इस सबीबारियों में सबसे अच्छी होन दे दोली बोपड़े से और अरे रोग चीख होता यह संधिवार घर्वंदे का दर्ड है क़मरका गर्वे का दर्ड है दूदी बोपड़े का रस पीते रहिए तीन-चार मतले में्ट यो बसारी कर रेती कि इसी तूदी बोगोरे से एक और रों को रहा है और आपके रक्त बिकार के रते। सबसे खड़ाब होते हैं इतने खदरनाग रोग आते हैं जिसको ठीक कोई ना कर पाथ सोराइस हो सकता इचियों से सो सकता एक्जीमा हो सकता इन सबी रोगों में आधार भूत आशदी हैं दूदी बोपड़ कर अगर आपको ब्लद प्रशा बहुत उचा होता है बहुत आई ह पाथ से ब्लद प्रशा नहालित कर देता है मोटा को बहुत हो गया है और श्चार न और वजर्ण कम कर देता है नीद नहीं आती रॉप प्रशा पिजodel बहुत अच्छी निदा है भूख नहीं लगती दूदी बोपड़े कर हम इस पीजिये भूख बहुत अच्छी इन डह लेकिन इसको जादा भी लेंगे तो कोई तक्रीव नहीं आने वाले चार महीने तो कम से कम लेंगे लेकिन अगर चार से आख मीनी भी लेंगे तो कोई हरकत नहीं दूदी पोपड़े का लेकिन आप लगाएंगे तो कम से कम सब्सकेड़े तो गयर में लगा लें इतनीolis सीजगे में हो जाते हैं तो Gumbler में भी मिलेगी परिजाद में बहुत जल्दी होगा इसमों थोड़ा देर दो 40 मिनित तक कुछ खाने सकते दूदी बोपले का रस लेने के बाद 40 मिनित तक कुछ खाना पीना नहीं कुछ भी खाती सकते नहीं बिल्कुल मैंने बोला क्या नमट मिलाया तो उसका सब ताकत खतम हो गया नमग नहीं जी नहीं मिला तो कोटमीर का चलेगा कोटमीर का भी नहीं मिला तो तुनसी का रस तो कभी भी मिलेगा उतना तो डाल दीजे आल का रस तो कभी भी मिलेगा उतना तो डाल दीजे चलेगा पत्ते डाल दीजे निकसर में जब पीस रहे तो पत्ते सीधे डाल दीजे तो भी च मेरी आपको सबको एक छोटी सी सूचना है कि कोई भी मरीच कोई भी पेशन्ट डॉक्टर के पास गया और डॉक्टर ने बोला कि क्योंकि मैं आपको बताता हूँ कि ऑपरेशन कराओ या मत कराओ इस्थिति आपकी वही रहने वाली है कि ऑपरेशन होने के बाद यह है कि दो डाही लाक रुपर डॉक्टर आपसे ले लेगा यारंटी कुछ नहीं देगा वो कहेगा अगले दिन भी हर्टेक आप सकता है तो क कुछ नहीं होता कि ऐसे मेरे पाद बहुत पेशाइंट है जिनोंने ऑपरेशन कराया एंजियो प्लास्ति कराया माईपास सेंजरी कराया फिर से हरेटेक और दुबारा पैसा नहीं था इसलिए ऑपरेशन नहीं करा पाए और दूदी भोपड़ा लेना शुरू किया और वो होती है इसलिए ऑपरेशन कराने की दिखुल कोशुश मत करिए क्या होता है मैं समझाता हूं डॉक्तर करता क्या है हिर्दय को रख देने वाली जो वाहिकाये हैं इनको आर्खीस कहते हैं अम लोग अंग्रेजी में उनमें एक स्प्रिंग डालता है और वो इस्प्रिंग व करनता है और डॉक्तर जब आपको हिर्दय घाथ के ऑपरेशन में इसको डाल रेता है तो तीन लास रुपए ले लेता है तीन रुपए की चीज़ेगा और आपसे रही तीन लास ले लेगा और बोलेगा गारेंटी कुछ नहीं है कल भी रटेगा सकता तो फाइदा क्या उस कि प्रिपी ठीकोज आइए मुफद की जवाय है जादा करचा नहीं है तो लग अप्रकार के तो मैंने देखे एक तो बोल होता है और एक लंबा होता है यह सबसे अच्छा है तो लंबावाला जो बोपड़ा है उसका अरश सबसे अच्छा है गोल वाला जो है इसको हाँ अगर बीच कम होगा तो सबसे अच्छा होगा और कडू है तो उसको प्रयोग कम करिए कडू होता होता है जब पक जाता है पका हुआ दूद्य भॉपड़े का तस जादा अच्छा नहीं माना है तो उसकी पहचान कैसे करना एक दूद्य भॉपड़ा हाथ में लिजे उसमें नाफुन लगेंगे, तो आसानी से नाफुन अगर घुज गया, तो बहुत अच्छा है, और नाफुन घुज नहीं रहा है, तो बिंगुल बेटा है, ठीक है, आगे चले, जी, निरोगी मानुस भी इसका रस पी सकते, बहुत अच्छे से पी सकते, अगर निरोगी मानुस इसको पीएंगे, तो क्या होगा, शरीर के अंदर जितनी भी टॉक्सिक वेस्ट को क्या कहना चाहिए, विजातिये द्रव, या विजातिये तक्तु, जो शरीर के अंदर घुसे हुए है, जिसको जहर कहा जाता है, दूधी बोपड़े का रस, इस पूर जहर को पेशाग के रास्ते निकाल दे, ये शरीर की ऐसी सफाई करता है, जैसे कोई नहीं कर सकता, बहुत अच्छी सफाई करता है, प्रक्त की सफाई करता है, जोइंट्स जितने भी हिर्दय के आसपास के वहां सफाई करता है, शरीर के जितने भी जोइंट्स है, वहां बहुत पानी डाल के ना पी यह तो अच्छा है और अगर कोई मैपूरी है तो थोड़ा पानी डाल दीजे ज्यादा मैंगा इतना मत पानी डाल दीजे कि मोखड़ा ना रहे पानी रहे जाए तोड़ा सा मामुली उतना जब आप उसको तीस रहे हैं तो थोड़ा पानी तो लगेगा बिना पानी के पिसेगा नहीं उतना के उतना एक उसेहर से मिल्य mira 60 गिलास इतना काफिUS और बीमारी वालों को तीम सौ मिली मेडे round कृन ही कि सालबर रहिए सकते हैं कोई हरकत नहीं कोई हरकत नहीं तकली नूव कि अगे चले। कुर पान को सब को राया है कि चाली सी चालीस मिनट बाद कोई भी और पसको भूब ने कि कि नहीं रखिए साधा साधा चुना मिलाया हुआ पानी बात में पीजिए गरम पानी बने पोमट पानी हल्का गुर्पना पानी ले सकते हैं आगे अबी चलता है जैसे डूदी होगी बहुत अधवुत है ऐसे ही एक बहुत अच्छी आउशद स्वयन पाती है वह भी बहुत अधवुत है उसका नाम है फंडिक बहुत अगर गले का खोई भी त्रास हो जया है खासी होती है, बार-बार खासी होती है, सर्थी होती है, बार-बार सर्थी होती है, बच्चों को कई बार वो टॉंसिलाइटिस हो जाता है, दर्द होता है टॉंसिल्स का, ये गले के सभी तरास की सबसे अच्छी आउशद है हरत, हरत लेने के दो तरीके पर, आप हरत को गरम फानी में डालके लेसके हैं या गरम लूद में नालके लेसके हैं। और राध में जाड़ का फोऊपने बिलेशकर हैं मेरा तो पानी हो दूद में लीजिए आप दॉक्तर के पास जाएंगे वो तुरन कहेगा ओपरेशन कराओ बच्छों के टॉंसिल काटके निकाले कभी मत करा ना उनको थोड़े दिन हड़क पेगेंगे हमेशा के टॉंसिल की तकलीफ कटम होगे और ज्यादा टॉंसिल की तकलीफ है कुछ बच्छों को तो सूखी ह जो होती पाउडर के रूप में उसको सीधे गले में डाल दीजे अंदर चमच में बरिए गले के अंदर तक चमच ले जाएगे और छोड़ दीजे पास-साथ मिनट में लार के साथ मिलकर वो अपने आप नीचे उतर जाएगी और हफ्ते में दो बार भी आपने ऐसा किया त अच्छों को हड़का दूप पिलाते रहें तो रखत में कभी भी कोई दोश नहीं आता रखत में कोई विकार मिन रखत विकार ना हो तो चरी में कोई रोग नहीं आता और हड़व एंटी वाइरल है एंटी बायोटिक है एंटी पारिटिक है एंटी इंट्लिमेट्री है पांच गुण एक साथ पड़द में हैं कहीं चोट लग जई है तुरंत हड़द लगा दीजे फूल बंदो जो सेवलों लगाने की जुरूरत नहीं कोई अटिसाथ क्रीम ल हरना चाहते हैं तो तो हरत च्छी कोई वस्तु कूरी दुनिया में दोनियमित रूप करना है जिंप सज्ब्सास करना है तो दूनियमित रूप षया और लब्ली नहीं कर सकती वो हरद के लिए आधा चमभब से लेना पड़ेगा ज्यादध कि ली नपाध फेर यूज नहीं करती मैंने फेर नव्ली तो लगाकर देखा एक मशी को और टीवी में बोगस जाहिरा और महंगी इतनी आती है फेरल लबली 25 ग्राम 40 रुपई की तो हिसाब निकालेंगे तो सोने सो रुपई किलो आती है अभी सोने सो रुपई किलो के फेरल लबली लाएं उससे अच्छा है 20-25 रुपई किलो हड़ ले आई उसकी ताकत बहुत है और आपको एक और महीची देता हूं जिनको शरीर की अकीफ ऐसी है कि सूरी के प्रकाश में थोड़ा भी निकलें तो नहीं का में जलन होने लगती है इन सब लोगों को मेरी विसकी है कि हरव लगाइए तो कभी भी तशॉचा में जलनलबन करूंगे सभी भी नहीं होगा सबस्ट्रोग कभी नहीं है ग publi, और ऐसे लोग जिनकों जीवन में भ्रहमजरे का पालन करना है, अपने शरीर की श॥ी और वीरे को सुरक्षित रखना है, वो नियमित रूप से हरत काई तो भ्रहमजरे को बहुत अच्छे से आप पालन कर सकते। और आपके शलीर के वीरे को बहुत अच्छे से सुरक्षित रख सके हैं और इसी हड़त का अद्वुत उप्योग है दुनिया की सबसे खतरनात भीमारी जो किसी ऑउशद से ठीक नहीं होती है वो हड़त से ठीक होती है और उसका नाम है कैंसर माहिटी है आपको हड़त अमेरिका में पेटेंट करा ली डयी अमेरिका सरकार में हड़त पर 33 पेटेंट लिए और यह सारे पेटेंट Cancer Treatment से लिए है हड़त का उपयोग कैंसर में होता है अब कौन सी हड़त का उपयोग होता है हड़त आपके धर में जो काम आती है वो सूफी हड़त है पाउडर के रूप में एक ताजा हड़त आती है लेली हड़त कहते है आमपा हड़त कहते है ताजा हड़त कहते है जो खेट में से निकलते सीधे आते हैं उस हरत की चट्टी बनाएं उसमें से रस निकलता है वो रस कैंसर के मूट में काम आता है कैंसर के किसी भी बरीच को जिसको गने का कैंसर है पोट का कैंसर है आहार नवी का कैंसर है ऐसे किसी भी कैंसर के बरीच को तो रस मत मिला के देंगे तो cancer में बहुत तेज काम करते हैं अभी तक जितनी research हुई है दुनिया में रस उन research का यह कहना है कि हरत में कर्टू में नाम का इत्यमीकल है जो cancer को ठीट करने की आफ़त रखता है और यह सिर्फ भारती हरत में ही है और दुनिया के किसी देश की हरत में नहीं है पाकिस्तानी हरत में यह नहीं है बंगला देश की हरत में नहीं है भारत की हरत में तो हरत राप घर में रखी ताजा हरत मिले और घर में कोई cancer का मरीज हो तो उसका रस रिकाल के थोड़ा मत मिला कि उसको नेमित रूप से पिलाते हैं पर मत ना मिला सके किसी कारण से तो हड़गवा गुर मिलाते काट भी मिलाते उसको देते हैं अब एक और बसाते हैं अपने स्वेंटाट घर में ऐसी ही बहुत अच्छी आउश्ग है उसका नाम है जीरा जैसे हलद है वैसी एक है जीरा जीरा बहुत अच्छी आउश्ग है पित्त के जितने भी रोग है आपकी शरीम में ये सब जीने से चीक वजाए पित्त के रोग आप सब समस्ते पेट में गैस बनना पेट में जलन होना खटी खटी ड़कार आई गोजल का पचल नहीं होना इं होना इस पित्त के रोगों की सबसी आछ시 हैं उसका नाम है जीरा जीरे में को ले लिजे आदा चब और आदा कानी ले लिजे उसमें मिला दीजे पानी को फूब गरम कर लिजे में कुछ पानी को चाय की तरह से पी लोजे और जो जीरा उसमें है उसको चबाके ठाले जाए तो दियमित रूप से अगर सुवह सुवह आपने लेना शुरू किया तो ये जीरा पित्त के सभी रूपों को आपके शरीर से बिनकों जूर करें गैस बनना बंद हो जाएगी खट्टी जितनी भी है जिनको भी कहते है न पित्त बिगड़ गया है पित्त बिगड़ गया उन सब को भूलिया जीरा खाए ऐसी डिटी वह इस तो जीरा बहुत अच्छी और अभी आगे चलता है ऐसी जी जीरा आदा चंबाच हो इसमें आप तीन चार महीने ते ज्यादा कोई भी जोरुदत कोई पढ़ती है ऐसा पाउडर खाय तो भी चलेगा चलेगा है जी जी हल्बी थाइराइट को तो बराबर नहीं करती थाइराइट को बराबर करने वाली अलग ओशनी है अपनी धर में उसका नामत कोथम भी अभी बात आ गई है तो इसी को बता देता हूं को जो है यह थाइराइट की सबसे अच्छी नौशन है जिनको भी थाइराइट बढ़ गिया ड्ट्र केहता आपका धाराइट बढा हुआ तो आप आप मिलता है तो घोज़की sì कन फोतमीर जब पाजह मिलना है तो थो यह सकते हैं मेले ऐसे बी आते हैं जब नहीं है धनी अव करते हैं मसाले में इस्तेमाल करते हैं वह पानी में डालते हैं कि आपके स्वाइंपाद घर की मुख्य मुख्य आपको पता हो जाए एक बहुत अच्छी आउशद अपनी स्वाइंपाद घर में हैं उसका नाम है नमक बहुत अच्छी आउशद यह नमक क्या काम में आता है जिसको भी ब्लेड प्रेशर कम हो गया हो लो रीपी उसकी सबसे अच्छी आउशद है नमक क्या गरना है इसको पानी में मिला के पीना जिनको भी लो ब्लेड प्रेशर की शुकायत है उनको नमक पानी में मिला के पीना स सबसे अच्छी होश है कितना नमक और कितना पानी एक इलास पानी में आदा चम्मच नमक मिला सकते हैं या आदे चम्मच से थोड़ा कम उतना अगर में दूरूप से पिएंगे तो लो ब्लग प्रेशर की बीमारी बिल्कुल ठीक करें और यही नमक हाई ब्लग प्रेशर को भ इस्नान करना पानी से नमक पानी से इस्नान करना पानी से नमक पानी से इस्नान करें एक बाल्टी पानी में 100 ग्राम नमक बिला दीजे इस नमक पानी से इस्नान करें इस्नान करते समय पानी को खभी सिर्प मढ़ डालिए सिर्प को छोड़कर पूरु शरीर पर डालिए और इसनान करने के बाद शुरीप को पांक साथीने पैसे ही चोड़ बीजे उसको पोचने का नहीं नमक लगा है तो लगा रहने दीजिए पड़े पहल लीजिए और कभी भी साबुन मत लगाई है तो आपको हाई ब्लड प्रेशर 15-20 दिन में ठीप हो जाए नमक पाणी थे स्मयन है यहाँ बहुत उच्छा सवाल आपके पूछा कौम सा नमक? सबसे अच्छा जो नमक आता है वो सेन्धा नमक सबसे अच्छा दूसरे नमबर पे जो नमक आता है काला नमक और तीसरे नमन पर नमन आता है, वो Crystal फॉ सॉम का नमत था पाउडर नहीं है, वो जो चोटे चोटे देले में आता है न Crystal, वो नमट, यह जो पाउडर वाला नमक आजकल बाजार में आ रहा है, आयोबी, नियु, यह तो बहुत ही ख़तरना है, है कि सब्सक्ताइए जबर्जस्ती सब्सक्राइब कर समय स्ब्सक्राइब हुआ के सब्सक्राइब कोई बने युजे जाने इसको और यह कोई भी नम हैं जिनमें आयोडीन युक्त नमक दीस साल पहले बेन कर दिया है कारण उसका क्या इन सभी देशों में आयोडीन युक्त नमक खाने से एक गंभीर बीमारी आई जिसका नाम है नपुन सकता इंपोटेंस है तो वहां के वैख्यानिकों ने रिसर्च करके रिपोर्ट डिया कि इंपोटेंसी का नपुन सकता का सबज़े वापारा है युक्त नमक खाने तो अमेरिका में जर्ममी जपान में सबी देशों में लिया खी नमस भारत आ लिया आग है खर भारत भारत ले नमस Nisamad ब्हारत में सबने खे才ए के जबर्दर्जस्ती हें तो हम मुगद्बा किया है सर्कार की खिला है तो एक दिन पर जाए कि बहारत सरकार का फैमिली प्लैनिंग पे लोग और जंसेंग्या बहुत बढ़ने हैं तो हम सबको जबर जस्ति आयोडी नमक दिलाएं चार पास साल में नकूल सकता आ जाएगी तो बच्चे पैदा होना अपने आप कम हो जाएगे तो भारत की समस्या का परिवार समानान हो जाएगे ऐसी हराम तो सब्सक्राइब है इसलिए में हैं आपको छोती सी मिलनती है कि आप यह नमक दिल्फुल मत लाइए तो वह सेदा नमक लाइए पत्थर वाला या तो काला नमक लाइए नहीं तो वह क्रिस्टल पांग का जो नमक आथा वो लाइए उसको धोकर और चूटकर पी इस पर दिखा हुआ है आयोडाइजड वो कभी मत लाइए और मैं आपको एक माहिती मेता हूं कि आप बोलेगे कि घेंगा रोग हो जाएगा राइटन हो जाएगा कभी नहीं होता है मैंने आज तक आयोडीन युप नमक लिखाया मुझे घेंगा नहीं मेरे परिवार में कि आयोडीन की जरूरत जितनी हमारे शरीर को है उतनी आयोडीन सभी दालों में होती है यह जो तूर की दाल है मुंग की दाल है मसूर की दाल है उडित की दाल है सभी में आयोडीन है हल्दी में भी है हरे पत्ते की सभी सब्जियों में आयोडीन है गाजर में आयोडीन है मूरी में आयोडीन है पटाटों में आयोडीन है जमीन के अंदर से जितनी सब्जियां निकलती है सभी में आयोडीन है शेंग दाने में तो सबसे जादा आयोडीन है इसलिए जीवन में जो भी हम भोजन कर रहे हैं जादातर भोज़पदार्पों में आयोडीन है तिर बाहर से आयोडीन देनी की कोई गरज और जरूरत नहीं है यह जबरजस्ती सरकार में अभियान चला रखता और इस अभियान के पीछे दो उद्देश हैं एक तो भारत में वड़े पहलाने पर लोगों में नफूट सकता लाने ताकि लोग संख्या कम हो दूसरा उद्देश यह है कि 15 पैसे किलो के नमक को 7 रूपए किलो दिखवा जो साधा नमक है वो 15 पैसे किलो आ लेकिन उसको 7 रूपए किलो सरकार में बना दिया यह आयोडीन युफ्त नमक के नाम है और आपकी येवग मूट रहे हैं। आपुशी से मूट वारें तूकि आपको मौईटी नहीं। आपको ये माहिटी नहीं है कि आयोदीन तो घ्रतौीं हे सब्जबू वह को इंपता दार्तों में है। हरे पकति की सभी सब्जियों में आयोदीन ह"?Spot तो इसलिए अत्रिक पायोडीन की शरीर को कोई गरज और ज़रुरत नहीं है लेकिन अगर अत्रिक पायोडीन शरीर में आ जाए तो नपुन सकता आ जाते हैं यह पक्का है इसलिए आप अपनी जीवन को सुरक्षित रखना चाहते हैं तो आयोडीन युक नमक बिल्कुल बने पत्त खिलेंगे जानबरों पता तक्रीफ क्या रही हैं बहुत सारे शितकरी मुझे शिकायत करते हैं कि उनकी गायोडीन नमक खिलाओ तो वो घर्वबती ही नहीं होती गायोडीन मश्रीवी घर्वावस्ता में नहीं आते हैं कि इसलिए आप इसको ना खाएं तो अच्छा नमक कौन सा खाएंगे तल से तय कर लिजे वो सेना नमक सब जगें मिता है ठोड़ा मेह आता वो ले आइए और एक नमक आता पाकिस्तानी नमक नाम से देलनी नमक वो भी अच्छा है नहीं तो प्रिस्तन वाला नमक गर्प इसको कहते हैं तो आपको मैंने आपके स्वयंपाग घर में क्या-क्या है उनके और यह बात मैंने कहता भारत के सबसे महान चिकिपसक उनका नाम था चरक उनों ने करी तो चरक रिशी आज से लगवाद पांच हजार वर्श पूर और उनका यह मानना था कि भारतिये स्वयंपाग घर कि दुनिया का सबसे बड़ा ओश्यक्त के इंद्र अर्था सारी ओश्यक्त स्वयंपाग हम अगर हम उसका दिहान से सदूपयोग कर सकें तो वघन से विरीश परो दिश्यक्त सबसे ज्यादा ओट्योगी है तो कर म Не मैं आपको ऐसी ही कुछ शट की मायती दी थी और सुमपाग घर में है ऑनिद्र और और जीने बारे में के बारे में ब्लाट ओछेजू नमक के बारे में बताया, आपके स्वेमपाग घर में कुछ सब्जियां इस्तेमाल होती हैं, भाजी पाला तरकारी के रूप में, दूधी बोबले के बारे में मैंने आपको कुछ माहिती देती, ऐसी ही कुछ माहिती, आज जो कल छूट गई, अदूरी रह गई, और मैं आपक कल की पूरी माहिती स्वेमपाग घर के बारे में जो है, इसमें आपके मन में कोई जिग्यासा हो, प्रश्न हो, आपको कोई बात समझ में नहीं आई हो, कल जिसना मैंने बताया, आज तो जो मैं बताऊंगा, वो तो ठीक है, कल जो मैंने बताया, उसमें आपके मन में कोई ज कुछ न अच्छा होता है तनिस्पस की उसको गलत करने से मैंने आपको कुछ बोला और आप में उसको कुछ ठीक से समझा नहीं और गलत प्रयोग पर लिया और आपको लाब होने की ज़गे नुकसान हो गया तो फिर आप उगे जाली देंगे इराजी भाई मैं ऐसा बोला था मैंने कुछ बोला था लेकिन आप में कुछ और सुना और उसकी वज़े से तक्लीफ हो सकती तो कल जितना मैंने आपको बताया है आपके मन में अगर कहीं समझ में नहीं आया हो कोई दिभ्यासा हो प्रश्न हो तो तुरन पूछ लीजे दस मिनट के बाद शिर मैं नया विश मैं आपके मोंको आपके जा आपके बाद जो स्याद का दो जाजसे है आपए आपके मैं आपके महहाया थाई आसे हो प्रुछ प्रुछ भीज साथा। बोजन के बाद वेल्डोडा लवंग खा सकते हैं लवंग खाने में कोई तक्लीट नहीं है बोजन के बाद आप बड़ी सौफ खा सकते हैं बोजन के साथ बोजन के बाद छोटी सौफ खा सकते हैं लवंग खा सकते हैं इलाइची खा सकते हैं बोजन के बाद आप पान खा सकते हैं बोजन के बाद आप चूना खा सकते हैं बोजन के बाद आप बुर खा सकते हैं पोजन के पास बहुत कुछ खाया जाता है, पानी नहीं पिया जाता है, तो आपके बहुत सारे रोगों में बहुत पाइदा होता है, चूने से जो रोग ठीक होते हैं, आपको कहीं भी घुद्बे का दर्द है, कमर का दर्द है, या तो मन के का अत्रास है, आपको कहीं भी नीद अच्छे नहीं आती है, सुगा उटने पर आलश से बहुत रहता है, शुरीर में फूर्ती नहीं है, बोख अच्छे नहीं लगती, शुरीर बहुत बारीक है, अच्छा भोजन करने पर भी बजन नहीं बढ़ता है, ऐसी सभी बीमारियों में चूने से बहुत लाग होगा आपको आपने बहुत दिन लंबे समय तक शराफ पिया है शराफ पीने से शरीर के अंदर के अंग खराब हो गए तो भी चूना आपके लिए बहुत दोकारी है बारवार आपको सर्दी जुकाम होती है शरीर की प्रतिकारक शक्ति बहुत कब हो वही है उस का भी बहुत अच्छ एलाज पिश्टी में से होता, गर दर के छोटे बच्चे हैं जिनकी उच्छाई नहीं बन रही है, उनको चूना खिलाईए तो बहुत अच्छाई बढ़ती है, जो मतीमन्द बच्चे हैं, जिनकी मान से की इकलांगता है, इनको तो चूना चिलाई है, वो भी बहुत है, तो चूना एक, मैंने 48 लोगों में उप्योग करके देखा है, बहुत अच्छे परडाम इसके आपे, और इसका साइड इफेक्ट सिर्फ एक ही व्यक्ति को होता है, तो इस तरही भी हो सकते हैं, पुरुष भी हो सकता है, जिनको मूद्खडा की शिकायत कैंके अगर वो चुना खाएंगे तो मूद्खडा और ज्यादा होगा, और इसका साइज बरा हो गया है, अगर वोhteस्यों हो सकता है, पाँच मिली मी्टर हो सकता है, तो बस एक ही लोग हैं, यक्ति हैं, इस्त ही आपरुष जिनको चुना नहीं खा लिए उसके बाद आप भी चुना पत सकते हैं, एक आंक से ज़रा भूकापन दिखता हो चाहिए, कोईसा उप जागा न कीए, यह तो मैं अभी आगे बताऊगा, कल मैंने जितनी बात कही है, उतने कोई प्रश्क करिए, और पिर कि ऐसी जिए है, सबसे अच्छी दवाह है, ज जीने को पानी में डालिये, पानी को उबालिये, उसको फिर हलका ठंडा करके पी लेजी, तो अच्छी देटी की सभी तकलिफ आपकी खतम हो जाए, और पानी का जो नियम मैंने बताया है, ठाने के जिड़ गंटे बाद पानी पीना, पानी हमेशा भूद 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 बर जोड़ा करके पीना, तो बहुत के ही सबस्क्राइब पानी पीना, और ठंडा पानी कभी ने पीना, ये चार नियम का पादिल करेंगे तो कभी जिन्दुजी में एस्टि नहीं आए, चुना खाने का प्रमान, और किसके साथ खाने चाहिए हो वे लेकल बताया है, एक ग्रा जाए आप पांजार में जाए पान की दुगान से चूने से एक छोटे की तोड़िया मिलते हैं। उसमें लगबत 10 ग्राम चूना होता है। उसके 10 हिस्थे करेंगे तो एक ग्राम निकलेगा। वो एक ग्राम चूना और जही में मिला के खा सकते हैं। एक कफ रही में या एक गिलाज पान में मिला के खा सकते हैं। इपने लेड़ेश करेंगे। 6 साल का लड़ता है इसको चुणने का एक शुरू कन है। व पानी में तो नहीं लेंगा। नहीं में रही में आथ में.. नहीं तो कोई ग्रूस में और वो किती में नहीं लेता है तो एक तो दाल में उनके मिलाजी। दाल में या 5 Sublim अफ्का इस फेंचुर समेरा यूखा हुआ है। पहस्या है। आए कि अभ्ला ना को भुण देख अजए हुआ है। अभुण से करे में ओध दो नहीं हुआ हुआ पकर आइगा। तुदा ल्टो ने ओर मन जानी प्राव अगे आगर वरो दो करें पर बन कर फिर अंदर अगर अंतर आया है डिस ना खाने से बराबर गेस बहर जाएक नहीं जो हो आए अंतर फिसको इन को हो आपको आप इत्फा अध़या कहां से और गेफ कमब डर्न la 나 प्रमेट परो कणयां मौ तो उसपहए कि अधिम करनार नाग कि अधिम कि अभी बताता हूं इसको तु आज के विशह मैं ये बताऊंगा कन जो मैंने बोला उसमें पर प्रट्म करें दमे के बीमारे अले बोले का मैं बताऊंगा जी अगरत पीती हुई हां उसमें मज जा लगी हां को गरम करके हां मुने तो ज्यादा है अपरमा में गरम करें तो लिगर सुना किया दो चमत आया तो चलेगा नहीं चलेगा कभी भी मद अगर मिला दिया है किसी चीज में तो उसको गरम नहीं किया जा सकता आप अगर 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 के रस को पहले गरम करिए बाद में मद मिला ये तो चलेगा अ अकेली दुनिया की चीज où बिना गरम किये ही खाई जाती है अगर आपने उसको गरम किया यैंकिसी गरम चीज में डाला तो वीरश में बदन जाता है जहर इसलिए अधरख रस में बद मिलाना है तो ऐसा इसलिए मिलाए या तो अधरख रस को गरम करिए बाद म Hmad कि वोड़ेज परसे उसके लिए सामय नेता गुर्गा जुखी यह बिमारी बहुत हो इस प्लोगे में दिखाई जाती है उनकुर यह बैट्टे उट्टे समय या बाक्ते क्लावेट में जाते समय वो गुर्गा उसका सिदा होता नहीं और चलने में भी मुशिवत जाती है तो परिजात के पेल के पांच-छे पत्टे तोड़िए उसकी चट्ट्टी बनाएए एक गिलास पानी में मिलाएए पानी को खूब गरम करिए इतना गरम करिए कि पानी आदा हो जाए तिर उसको ठंडा होने के लिए रख दीजे रात बहुर उसको रखा रहनी दीजे सुगा उसको खाली पेट पीना है तो परिजात के पत्ते का चट्टी का बनाया हुआ रस किसी भी व्रद्व व्यक्ति को जिनकी उमर 90 वर्श है 95 वर्श है वहां तक ये दिया जा सकता है और ये देते ही आप देखेंगे तो तीम चार दिनकी अंदर तो अद्वुक परिनाम क्यां तो परिजात के पत्ते में गर्मी बहुत होती है तो एक महीने से ज्यादा इसको देने की जरूरत नहीं है कि अधार जाने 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 के बारे में आपके घर में सबसे अच्छी और इसका नाम है महती का दाना आप इस महती दाने को पानी में रात को डालिए एक चमच महती दाना एक दिलास पानी में डाल लीजे सबेर उत्तर उस महती दाने को चबाके खाईए पीछे से उस पानी को पी जाए अगर ऐसा 3-4 महीने नियमित रूप से आपने किया बहुत जल्दी आपकी diabetes ठीक होगी ये एक उपाय है इसी में एक दूसरा उपाय भी है आप चाहें और अच्छे से और जल्दी diabetes ठीक करना है आपको ऐसा लगता है जिने तीन महीने महीं तो मैथी दाने की जितनी मात्रा है इतनी ही मात्रा त्रिफला चून उसमें मिला देगे त्रिफला चून आप समझते हैं फरके अपन्खवेडा आवला इन तीनों को मिलाकर बनता है त्रिफला तो त्रिफला चूल की मात्रा और मैथी दाने की मात्रा दोनों बराबर दे लिए या तो मैथी दाने का पाउडर बना लीजे एक चमच मैथी दाना पाउडर एक चमच त्रिफला पाउडर दोनों एक किलास पानी में राथ को बाल दीजे तुबह उठकर उस पानी को पी कि एक चमच नियमित रूप से लेंगे तो तीन महिने के अंदर ही आपकी जो शुगर लेवल है वो बिल्कुल सामान ने हो जाए आपको ऐसा बिल्कुल लगेगा नहीं कि आपको कभी जिन्दगी में डाइबिटीस का तो यह जूसरा उपाय है डाइबिटीस का एक और उपाय जी में हम लोग सब उसे ऐलोविरा कहते हैं तो खोर पड़ अगर है आपके घर में तो इसका पत्ता काटिए चाप उसे और उसका उपर से छिलका उतारिए जैसे ही आप छिलका उतारेंगे तो उसमें से रस निकलना शुरू हो जादा है उसको ऐसे थोड़ी देर लटकाए सब पूरा रस निकलाएगा तो तीन से चार चम्मच उसका अगर सुबर सुबर ठाली पेटा आपने पी लिया तो भी तीन से चार महिने में आपका डाइबिटेस जीग करते हैं तो यह तीन चीज़ें हमारे सोम पाक घर में हैं एक तो पोर पड़ हैं दूसरा आपके पास म जालाइए उसया हैं उसरां जो स्वैंपा घर में हैं वैसे तो मैं आपको इतनी दूआईं बता सकता हूं आप उनको ढूंबते रिये बाजार में लेकिन मैं यह नहीं चाहता कि आप बहुत पैसे खर्च कररें फिर ठीक हो बहुत पैसे खर्च करके ठीक करने वाले तो बहुत डॉक्टर 40 गाओं में बैठे हैं मैं वैसा आपनी नहीं हूँ जो आपके पैसे खर्च कराऊ मैं ऐसा इलाज आपको बताना चाहता हूँ ऐसे उपाय बताना चाहता हूँ जो आप बिना किसी खर्चे के आसानी के साथ अपने घर में बैठके कर सकें स्वानपाद घर के बाहर आपको ना जाना करें जी टी स्पूर जब भी मैं कोई चम्मच की बात करूँगा तो हमेशा याद रखें वो टी स्पूर नहीं हो भी कभी भी मैं बोलो एच चम्मच ये तो उटी स्पूर नहीं होगा भी बाज आपको नहीं के बॉला की बोला कि इस रखें पर दोए तुने पर पानी जाता है बिल्कुल आसान है इसको छूट करना थोड़े जिन चूना खिला दीजे। मैने आप से कहा था कल कि सर्वी होना मने प्रतिकारक शक्ती बहुत कम है। बार बार सर्वी होना, पतप सर्वी होना, ये उनी लोगों को होता है जिनकी प्रतिकारक शक्ती बहुत कम है इसको बढ़ने की सबसे अच्छी दवा है चूना, रही में मिला के थोड़े दिन खिला दीजे, सर्वी होना बिल्कुल बंद हो जाए चर्ड लो बीपी और हाई पी के लिए मैंने बोला था कि तमख को पानी में मिला के पीना लेकिन कौम सा नमक, मैंने आपको बोला था संचर नमक एफ होता है और एक आप वो नमक जिसको उपवास में इस्तिमाल करते हैं क्या कहते हैं, सेंदा नमक, कोई लोग उसको सेंदा नमक कहते हैं, कोई लाहोरी नमक कहते हैं, कोई पाकिस्तानी नमक भी कहते हैं मूल बात उसमें यह है कि वो पत्थर से बना हुआ नमक है नमक दो तरह का है पूरी दुनिया में एक तो दरिया के पानी से बनाया हुआ जो मैकिट में मिलता है आप जिसको आयोबी नियुक्त के नाम से जानते हैं ये सब दरिया के पानी वाला नमक है और दूसरा नमक है जिसको संचर नमक, काला नमक, सेदा नमक, तुपवास वाला नमक, ये पत्थर से बना हुआ है तो ये जो पत्थर वाला नमक होता है, ये दुनिया में सबसे अच्छा माना जाता है इसलिए ये थोड़ा महिंगा बिखता है तो जिसको भी ब्लड प्रेशर की शिकायक है, उनके लिए ये नियम है कि वो नमक को पानी में मिला के पीए एक गिलास पानी और उसमें एक पाव चम्मच, चम्मच माने टी स्पून नमक मिलाते, आप पीते रहिए, तो जिनको भी लोग ब्लड प्रेशर है, वो छीप हो जाएगा हाई ब्लड प्रेशर के लिए मैंने बताया था कि जिनको उचा दवाओ है रस्त का, उनके लिए नमक की पानी से इसलान करता है एक बाल्टी पानी है, उसमें कम से कम और इसनान करने के बाद शरीर को पोचना नहीं है, त Glasya इस्तेमाल मत करिए कोई कपड़े से शरीर को रगड़ना नहीं, जैसे पानी है उसको सूखने दीज़े और ये सूखने के बाद आप पस्त्र पहन लिज़े, कपड़े पहन लिज़े और जिनको high blood pressure है उनको साबुन भीकुल इस्तेमाल नहीं करना है तो इस पद्धती से अगर रोज इस्नान करेंगे तो पंद्रे दिन में ही आपका high blood pressure ठीक हो जाए आयुरुवेग में दागवट सहिता में एक सूत्र है high blood pressure के लिए और low blood pressure के लिए संस्कृत में तो सूत्र में ऐसा लिखा हुआ है कि जिनको high blood pressure है उच्छ रखत दबाओ उनको समुद्र इस्नान करना चाहिए अब 40 गाओं में समुद्र कहां से आएगा इस्नान करने चाहिए तो इसलिए मैंने आपको सरल करके बता दिया कि आप पानी को जब इस्नान कर रहे हैं तो उसमें नमक मिला दीज़े समुद्र तयार हो गया समुद्र कह माहने है नमक का पानी तो बाल्टी का पानी है उसमें नमक मिला दीज़े समुद्र तयार हो गया इस पानी से इस्मान करें, तो ये high blood pressure की सबसे अचूप, सबसे सरव, सबसे अच्छी दभाण, high blood pressure के किसी भी मरीज़ को नमप मत खिलाए, नमख के पानी का इस्मान करएग, अर low blood pressure के किसी भी मरीज़ को नमख खिलाए ज्याजा से ज़ा, पर पर तो दिए आ लेका है कि बीच में पासा दिन ब्रेक करके फिर महीने बर नहां सकते हैं पर प्रेक यहां अब बताओं ने जो कहां उसकी बाद यह अभी में बताने वाला उपाओं की नस सूचती है या पेट में दर्वें कि आइवेड में एक बहुत बड़ा अध्याय है इसका नाम इदीड चर्या। इदिन चर्या के अध्याय में सब्षेर Samsung सोने में क्या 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 करना चाहिए उसके सारे निम्यर तो उस अध्याइ कि अनुसार हमेशा इस्नान करने का सबसे अच्छा समय है, सुबह का समय, उसमें उठने का ये है कि साले चार बजे के आसपास उठ जाना चाहिए, और इस्नान का समय उसमें है छे से साले छे बजे का, तो सुबह छे साले छे बजे के आसपास आफ इस्नान करने हैं, अभी घर शुप मेझाद सुबह चड़ना कि सब behavior that तो हुआ है इस को शाम का बढ़क किली उचये में कुछ खास मिरीं जिन और अग्डा हम को शाम का सैस्थ नां बहुत अप्जा होता है। में सभी स्वस्थ मौ उप Most मरीजों को 15-20 दिन आप नमक पानी पिलाएए नमक पानी पीने ही वाला ना इसनाम करने वाला तो मरीने वर्कट कर सकते पीने वाला अगर नमक पानी है तो 15-20 दिने उसके बाद उनका ब्लड प्रेशर चेक कराएए अगर सामा में आजाता है तो फिर आगे देने की ज़रूरत नहीं अभी इनोंने एक प्रेशन पूछ लिया है अभी चर्चा हो रही थे नहीं इसनाम की तो इन्होंने पूछ लिया कि गरम पानी का इसनान या ठंडे पानी का इसनान आयरवेग में बहुत इसपश्टता से लिखा गया है कि गरम पानी से कभी भी इसनान नहीं करना चाहिए गरम पानी पीना चाहिए इसनान में हमेशा ठंडा पानी ही रखना चाहिए फेंडे पानी से मतलब जो सामान में तापमान का पानी है वही पानी से इसनान करना अच्छा होता है और अगर आपको कोई बहुत बड़ी मजबूरी है नान दीजे आपको जोर्म है जोर्माने फीवर है बुखार है बहुत तेज बुखार है और आप नहाना चाहते हैं तो ऐ जोटज सक्ति के साथ एक सुत्र लिखा गया है बागवात संहिता में कि सिरक'े ऊपर गला है गरम पानि अगर आपके जीवन अएंगे बानिसिक रोग भी हो सकते हैं वो और शारीरिक रोग भी हो सकते हैं इसलिए सिर्प के ऊपर तभी भी गरम पानी बढ़ आई वैसे तो गरम पानी से नहाई है मत में आपसे कैसा लेकिन आपका दिल नहीं मानता शरीर नहीं मानता आदत बुरी पड़ गई है बाहराशने के लोगों को इस बहुत पुरी आदत है, गर्मी में भी गरम पानी से भाते हैं तो अगर आदत पुरी पड़ गई है, शरीर को लग गया है इसका तो आप ऐसा करिए., इसका गरम पानी, चरीर के diese यंग पर डाले हैं पानी से बचने चाहिए क्यों बचने चाहिए कारण में बता देता हैं यह सिर और आंख जो जो है ना कफ का इस्थांट है हमारे शरीर में तीन दोश होते हैं ना वात पिछत और कफ तो यह जो सिर है सिर यहां सबसे ज़्यादा कफ रहता है आँख और सिर में सबसे ज़्यादा कफ रहता है और कफ और गरम पानी की खतरनाथ दुश्मनी अगर गरम पानी दें तो कफ और तेजी से बचता है इसलिए सिर और आँख दोनों को गरम पानी से बचाना चाहिए आखों को कभी भी धोना हो तो फंड़े पानी से घुटोई ताकी शरीर को थोड़ा गरम पानी डाले से चलेगा नहीं तो मेरा सुझशाओ है कि गरम पानी डाले दाले जी मस्ट फंड़े पानी से नाये आदट डाल दीजे शरीर में आदट पढ़ते हैं जी ठंड काल में ठंड काल में भी आप कोशिश ये करिए कि बहुत गरम पानी ना रहे कोमट पानी रहे हलका गरम पानी रहे गुंगुना पानी रहे बहुत गरम पानी उस समय भी अच्छा नहीं है शरीर से पानी का ठंडी से कोई संबन नहीं आपके दिमास में बहुत बड़ी गैर समझ है वो ही है कि ठंड पानी से नहाएंगे तो सर्दी हो जाएगी सर्दी का पानी से कोई रिष्टा नहीं है सर्दी का रिष्टा पोट से है बोट खराब होगा तो जरूर सर्दी होगी जिनको संडा साफ नहीं होती बार बार जिनको कोश्ट बद्दता रहती है मल बद्दता रहती है कबजियत रहती है उनको ही सर्दी सबसे ज़ादा होती है पानी का सर्दी से कोई संबंद नहीं इस बात को दिमाग से निकाल दीजे कि ठंडे पानी से नहाने से सर्दी होती है बिल्कुल नहीं होती सर्दी उनको होती है जिसको फोट साफ नहीं होता उन्हीं को सर्दी होती जिसके इसमयल में धरम पानी के लिए उन्हों पानी से नहाई की तरह गाई यह उनके लिए है जिनको शरीर में कोई भयंकर दर्द है अगर शरीर में आपको मसल्स पेन है वो तरह के पेन होते हैं एक तो बोंस में है हड्डियों में और दूसरा माश पेशियों माश पेशियों का अगर कोई भयंकर दर्द है तो ठंडे गरम पानी से नहने पर बहुत आ खाली थंडे साही नहाना की चले आगे बढ़ें कल मैंने आपको जितने रसोई के स्वेंपाद घर के ओशग के बारे में माहिती भी थी उसी के आगे की थोड़ी माहिती मैं और देता हूँ कल मैरे आपको कुछ ऐसी आउशदियों के बारे में बताया था जो बहुत ही अच्छी है उन्मे से एक महिती का दाना था एक चूना था एक डालचीनी थी एक हड़ती एक नमप था ऐसे ही कुछ-कुछ बाते थी आज मैं आपको ऐसी कुछ माहिती देता हूँ जो ऐसी ही अध जबुत आउशदियां है और अपने स्वैंपाक ज़र के बिल्कुल मजडीत में उख लख है उन्मे से एक आउशद है उसका नाम है तुल्सी हम सब के घर में हैं ऐसा कोई भर शायद नहीं मिले जहां तुल्सी ना हो तुल्सी दो प्रकार की होती है एक तुल्सी ऐसी है ज लाइट ग्रीम है और जो श्याम तुल्सी है उसका रंग बहुत यहरा हरा होता है तार्क ग्रीम कभी कभी वो दिखने में ताली भी दिखाई देखी इसलिए उसको श्याम तुल्सी कहें तो यह जो श्याम तुल्सी है इसी के औशदिय गौन है राम तुल्सी में ज्यादा तो घर में लगानी हैं आपको तो हमेशा सोच विचार कर श्याम तुल्सी ही लगाईए तुल्सी की विशेष्टा यह है कि यह कभी भी लगाई जा सकती है साल के किसी भी महिने में आप इसका रूपन कर सकते हैं और दूसरी विशेष्टा यह है कि यह सभी समय मिलती है वोई भी समय में आपको जी मिलती तो आप जमले में लगा सकते हैं घर में लगा सकते हैं अब यह जो श्याम तुम्सी हैं इसके क्या-क्या उप Yupイog आपकर सकते हैं इसका सबसे बड़ा उपयोग है किसी भी तरह के दुखार को अंब करने हैं। पीवर, किसी भी तरह का फीवर आपको है, वाइरल फीवर है, वैक्तिरियल फीवर है, या ताइफाइड का बुखारा आ गया आपको, या सरदी जुकाम के कारण को भुखारा गया, या कई बार ऐसा होता है, कि शोνε securely से बहुत जादा श्रम किया, बहुत काम किया, तो भी तो किसी भी तरह के बुखार को तोड़ने में श्याम पुलसी का बहुत बड़ा योगदान है इतना बड़ा योगदान है जो शायद किसी दूसरी चीज का नहीं तो आप इसको हमेशा घर में रखे और किसी भी तरह का बुखार आए तो इसका भरबूर उप्योग करें इसका उप्योग करने का तरीका बहुत सरल है 15-20 पक्ते इसके तोड़ी है श्याम पुलसी के चट्मी बना के उसका रस्ले काल लीजे इस रस्को गरम कर दीजे इसमें थोड़ा गुड मिला दीजे और अगर आप शहद खा सकते हैं मद खा सकते हैं तो थोड़ा सा मद मिला दीजे और इस रस्को मद के साथ मिला कर नहीं तो गुण के साथ मिला कर एक-एक चम्मत सुगद उपर शाम अगर लेंगे तो किसी भी तरह के बुखार को तोर सकते अंग्रेजी की दमा पेरसीता बोल जो काम करती है वही काम ये तुलसी करती है बहुत अधूत तुलसी का सबसे बड़ा उप्यूग है किसी भी तरह के बुखार को तोड़ने में अगर 104 डिगरी 105 डिगरी बुखार आ गया है तो तुलसी का काढ़ा बना के दीजिए बुखार कुरंत 105 से 102,101 के आ जाए काढ़ा कैसे बनाना है तुलसी के पत्ते बंगरभी स्टोड़ कर पानी में डाल दीजिए आधा कप पानी में खूँ उबाली है इस पानी को इतना उबाली है कि ये आधा रह जाए पिर इस पानी में थोड़ा गुड़ मिला दीजिए और गुड़ मिलाकर पीने लायक जितना गरण है इतना इसको बनाते पी लिजिए तो ये काढ़ा है तुलसी का इस काढ़े से कितना भी खराब से खराब बुखार है तुरंत नीचे आता बहुत ताकत है तुलसी में बुखार तोड़ने के इसी तुलसी का बहुत ज़्यादा सदूपयोग सभी माताएं कर सकती है मासिक पारी से जुड़े हुए एक बहुत खराब रूज में इस तुलसी का बहुत अच्छा उपयोग होता है सफेद पानी आना पांडरे पानी की शुकायत है जिसको हम सब लोग आजकल बहुत परिशान है काफी माताओं को ये तकली आजकल हो रही है तो पांडरे पानी जाने की शुकायत जिनको है अंग्रेजी में जिसको लिकोरिया कहते हैं इसकी सबसे अच्छी आउशब है यही तुलसी श्याम तुलसी का बरबूर उपयोग करी है आपको इस भीमारी से दिल्कुल आसानी से निजाद बिन जाए इसको लेना कैसे है तरीका मैंने बताया है कि इसका काहा बना के ले सकते हैं नहीं तो चट्नी बना के रस निकाल के ले सकते हैं और जिन माताओं को ज़्यादा दिनों की ये शिकायत है प्वेत प्रदर की लिकोरिया की उनको इस तुलसी के रस के साथ थड़ी शक्तर जरूर खानी चाहिए तो जिन्दभी भर के लिए आपको ये बीमारी खतम हो जाए तुबारा कभी नहीं आए इस तुलसी का दूसरा सबसे बड़ा उप्योग इसी तुलसी का एक तीसरा उप्योग भी है बुजुर्गों को जो अधिक उम्र के व्यक्ति हो गए हैं जिनको पेशाग की अकसर शि सब्सक्राइब के लिए इस तुलसी का अधूत उप्योग है तरीता मैंने बता दिया एक ही है या तो काड़े की रूप में नहीं तो उसका रश और ये तुलसी एक काम में आती है अगर आपके बाल में बहुत जादा डेंडरफ है बहुत परिशान है खोड़ा केते हैं कि यह बहुत हो गया डेंडरफ हो गया खुझली बहुत आ रही है तो यही शाम तुलसी का रस निकालिए चट्नी बना कर और यह बाल में लगा लिए एक पास के बाद बाल को जो सब कोंड़ा निकाल देंडरफ आपका इंडरफ ठीक कर देती है और इस तुलसी का एक अच्छा उप्योग है कभी माताओं को मासिक पाड़ी के समय बहुत जास्ती रक्त जाने की शिकायत है आपको तीन दिन रक्त जाना चाहिए लेकिन पांच दिन जा रहा है साथ दिन ज कंशा में लिए इसका व्हारी या इस अटाइस बहुत अच्छा उप्योग है कीडे का इस उस जन्तु के कारण वो बहुत परेशाद जाती है। अक्सर ऐसी परेशानी उनको आती है कि आप तो बहुत अच्छा-च्छा खाना चिलाते हैं। लेकिन वो सब खाना उनके जन्तु खा जाते हैं। शरीर को नहीं लगता। अगर ऐसी जराबी संभावना लगे कि बच्चों को शरीर में जंदू है तो यही तुलसी का रस और उस काड़े से जंदू सब निकल जाते हैं इस तुलसी का बहुत बहुत अच्छा होगी हो कई कई बीमारियों में आप कर सकते हैं और एक आखरी बीमारी शरीर को कहीं पर कोई घाव हो गया ब्रण जिसकों से और इतना भेंकर घाव हो गया कि भरता नहीं उसमें से लसी भी निकलती है उसमें से रत्त भी निकलता है घाव भरता नहीं तो यह जो तुलसी की चट्नी बना के आप लगा गया तो खराब से खरा गंले में लगाकर रखिए और घर में थोड़ा बड़ा बगीचा है तो ज्यादा बड़े इलाके में लगाके रखिए बहुत काम आईगी हमेशा काम आगे चलते हैं अपने घर के स्वैंपाक घर के नजबीक में ऐसी ही एक बहुत अच्छी और तुन्सी जैसी उसको मैं थोड़ी देर पहले बता रहा था खोर पड़ एलो विरा वार बाठा अद्वुट है ये बहुत बहुत बीमारियों में काम आता है आप इसको भी गंले में लगा सकते हैं बहुत आसाने इसका लगी है खोर पड़ का रस हमेशा इस्तेमाल किया जाता है तो उसका पत्ता काटेंगे पत्ता काटते ही रस निकलना शुरू हो जाता है और उसको छील देंगे तो और ज्यादा रस निकलता है ये रस इकठा करते ही आप इसको कई तरीके से उप्योग क कर सकते हैं सबसे बड़ा उपयोग इसका है डाइबिटीज में जिनको भी शक्कर की बीमारी है उनको यह थोरपड का रस इकठा करना और चार पाक चमच सुबह खाली पेट पीना बहुत अध्वूत काम करता है दूसरा यह खोरपड का रस ऐसे लोगों की सबसे अच्छी दवा है जिनको नपुन सकता है इंपोफैंसी की बीमारी जिनको बहुत है ऐसे सब लोगों को खोरपड का रस बहुत अध्वूत काम करता है आप उनके लिए भी बोल सकते हैं कि तीन चार चमच रोज सुबह इसको को पिना तीसरा ये कनके काम आता है जिनके शरीर में भोडें बहुत होते हैं मुटत खुंसियां कि अकथर आप ने देखा है कि गरमियों के दिन में कई चोटे बच्चे को ऐसे हैं जिनको हमेशा कभी आप हेां कभी पाल आपके बहुत जड़ते हैं, बहुत ज्यादा ठूटते हैं, समय से पहले आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत ज्यादा बाल ठूट रहे हैं, कारन आपके कुछ समझ में नहीं आरा तो इसमें भी कोरपड कर बहुत अच्छा काम करता है, बालों में लगाईे, एक तास के ल कि उक्तरिये बाल एक दम अच्छे हो जाए अगर समय से पहले दिना किसी कारण से जेनेटिक प्राब्लम भी नहीं है तो भी किसी को बाल अगर सफेद हो रहा है उनको बोलिया कि कोर्पड का रस लगाए बाल एक दम काले करते आए इसी कोर्पड के रस से परीर के अंग का कि अगर कोई भी बीमारी आ गया तो अलुपती का डॉक्टर एक भी बात आपको बुलेगा कि शरीर का यह अंग काट के निकाल को यह सड़ा हुआ शरीर का अंग फिर से जीट करने की ताकत दुनिया में जो सौशत में हैं तो यह यह कोर्पट कर कितना भी खराब अंग सड़ कर देखेंगे अजबुत पढ़ना माता है कि इसी कोर्पट के रसका और अच्छा एक उप्योग है जिनको भी रख्त का दूशन हो गया रख्त का दूशन बहुत तरहका होता है जैसे आपके रख्त में एसिडिटी बढ़ दें रख्त में अमलता बढ़ दें और रख्त की अमलता बढ़ने से क्या बीमारियां होती है चर्म रोग सबसे जादा आते हैं सुराइसिस नाम का एक चर्म रोग है इचियोसिस नाम का एक चर्म रोग है एकजीमा नाम का एक चर्म रोग है ये सारे के सारे चर्म रोग रख्त की अमलता बढ़ने से आते हैं तो ऐसे किसी तरह उसकी मालीश भी कर सकते हैं. और जल्डी ठीक कर देखा है। इसी कॉर्पट के रस से आपके शरीर का अंदर के कई रोग ठीक होते हैं। जैसे आपको अलसर है, अलसर आप समझते हैं पेट में घाव हो गया। अल्सर है या पैक्टिक अल्सर है इसको ठीट करने की ताकत खोरपड के रस्मे हैं तो जो जो अल्सर के पेशेंट है जिनको पुल्सराइटिस है वो भी इस कोर्पर्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं यह एक कोर्पर्ट मैंने इसका उप्योग करके देखा है कम से कम 53 बीमारियों में 53 डिसीज में इसके बहुत अच्छे रिज़र्ट इसलिए आप अपने स्वेंपाख गर के नजदीक में एक गमले में कि ऐसे दरद हो कान में आप कोरुपट के रस्की एक ध्यम इसके लिसीज है निकलना बदूए लिस पीमारें नहीं चांट हिए फिस चार दें सपच डालेंगे लस्न निकलना बंदूए इसी कोर्पट का और कई जड़े उप्योग होता है आपके मुं से बहुत बास आती है फुबह उपते ही आपको ऐसा लगता है कि मुं से बद्बू आ रहे हैं आप खोर्पट के रसको मुँ मैं मालिश करें मुँ में मतलब मसूडों पे मालिश करें उसके बाद कुली कर लीजे तो मुँसे बासाना बन कर आदे अगर आपके मसूरों से खून आता है पायरिया नाम का रोग अक्सर हमारे दातों से खून आता है मसूरों से खून आता है तो कोर्पर्ट के रसको हलके हलके मालिश करिए तीन-चार दिन के अंदर ही पायरिया को सबसे जादा भारत नहीं होता है अगर इस पूर्पट का कोई बिजनिस करें तो एक ही साल में कोटी पती हो सकता है कि इस कोर्पट का अमेरिका में एक हजार रुपर लीटर बिखता है गाय के तूप से भी महना गाय का तूप बिखता है सो दोसो धाई सो रुपर लीटर और ये इतना महना क्यों बिखता है क्योंकि दुनिया के दूसरे देश्वां में ये ज्यादा होता नहीं है लेकिन इसकी डिमांड बहुत है जितनी भी कॉस्मेटिक्स इंडस्ट्रीज है कॉस्मेटिक्स के सामान बनने वाली कंपनिया सबको ये चाहिए अमेरिका और यूरोप में सबसे जादा इसकी बांग है लेकिन वहां उप्तन होने ही बाता जादा ज्यादा ये बारत में होता तो अगर आप वास थोड़ा खेत है खेती है तो किनारे किनारे कोर्फट लगा दीजे इसको पानी नहीं देना पड़ता इसको खत नहीं देना पड़ता कुछ नहीं देना पड़ता ये अपने से बढ़ता रहता है काटते जाए रस निकालते जाए पाटली में दरके आप सीदे एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं बारत की बजार में भी बेच सकते हैं बहुत बड़ा बिजनेस है और ऐसा बिजनेस है जिसमें घाटा कुछ नहीं होने वाला मुनाफ़ा ही मनुद्फा है इसके दो फाइदे होते हैं अगर शेट के चारो तरफ आप ये खोरपड लगा दें चारो बादू में तो उस उस पूरे शेट में कोई भी जन्तु नहीं आता तो जन्तु नातक औशदी की जरूरत नहीं और खोरपड बड़ा होने के बाद हजार रुपए लीडर का भाव दे देता है इसको आप रस के रूपना भी बेज सकते हैं बाइरिक भी बेज सकते हैं जी रस कैसे निकलता है इसका रस निकालने के लिए एक बहुत छोटी सी मश मशीन आती है वो मशीन आप अपने घर लगा सकते हैं मशीन से रस निकल सकता है और मशीन नहीं लगाना हो तो हाच से भी रस निकलाता है निकालने का तरीका मैंने बता है इसका पत्ता कातना फिर उसको चाफू से छेलना फिर छोटे छोटे चोटे पीस उसके करना और उसक करके रस निकलाता है जी मिक्सर में निकलाता है क्रेशर आता इसका एक उसमें भी निकलाता है तो इसको आप जरूर अपने घर में रखिए कम से कम गंबले में लगाते रखिए यह बहुत तरह के उख लोग में आपको आने वाला जी काटे रहते हैं इसके पत्ते में काटे रहते हैं चोटे-चोटे काटे रहते हैं इसके आगे एक औशभी की महीति देता हुआ जी इसका रस का कोई नहीं की नहीं आपा सब्सक्राइब भी खरास नहीं होताएं जैसे जन्से चार चम इंचाता हुआ इसके च्णा के जैसा एक़ अच्छ एच्छा उख थानिए जो आपने संपार के बिल्कुल को सकता जेंदे का फूल, जेंदा मराटी में क्या कहते हैं जेंदू, जेंदू का फूल, जेंदे का फूल, अंग्रेजी में हम सब उसे मेरी गोविट कहते हैं, ये दुनिया की सरवोर्तम उशदियों में दिना जाता है, बहुत अच्छे उशदियों, इस जेंदू के फूल का इतना का ताकत है आपको याद है कई बार हमारे भारत देश के सैनिक जब सीमा पर लड़ते हैं युद्ध लड़ते हैं अभी थोड़े समय पहले आपको चाहिद याद होगा कारगिल रुद्ध हुआ उसकारगिल युद्ध में भारत के 680 सैनिकों को तो भीरगती प्राफ को आप किसी भी मिलिटरी हॉस्पीटल में जाएं तो आपकी आँखों से देखेंगे कि जिन सैनिकों को भेंकर चोट लगती है गाव होता है पूली लगती है बम लग जाता है उन सब को यही दिया जाता है जेंडू के फूल का रस जेंडू के फूल की चट्मी जेंडू के फ स्पीने को दिया जाए और जल्दी भर जाए तो जब कार्गिल युद्ध के समय अपने सेनिकों को जिनको घायन होने की सूचनाएं की सब को हस्पितल के अंदर यही उफियोग में लाया गया और दौद अख्यू परेना में इस जेटू के फूल को हमेशा धर में बना के रख और अगर जेटू के फूल की चट्नी बनाएं और इसमें थोड़ा खूरपड का रस मिलाएं तो बिलकुल सोने में सुहावी जैसा ठाम करते हैं बहुती अद्बूत कॉम्बिनेशन है जेटू के फूल की चट्नी और खूरपड का रस्लिक्स करते खराब से खराब धाव पर लगा दीजे पूरा शरीर सर गया है ऐसे लोगों को लगा दीजे मैंने इसका उप्योग किया है कोडियों पर आप जानते कुछ लोग कोडियो हो जाते हैं शरीर का अंग उनका गलना शुरू कर देता उनके शरीर के गले हुए अंगों पर जब मैंने यह लगा दिया तो उसी के बाद उनका गलना बग दो गया है तो आप इसको घर में लगाते रखे जर्डू के फूल का सबसे अच्छा उप्योग है शरीर के बाहर के जंडु में कहीं भी चोट लगे किसी भी तरह से गोली लग गई हो बंब लग गया हो एक्सिगेंट की चोट हो जल्दी से उसको भरना हो ली करना हो तो यह बहुत अच्छी आउशद है जिसको आप जंडू का फूल कहते हैं इसी तरह से अपने स्वैंपाट धर के नजबी तो है पालक और इथे मैंथी इसको बाजी पाले के रूप में आप सब उप्योग करते हैं यह दोने अध्रोट हैं मैंथी और पालक का सबसे रख्ट को तिर्जी से बढ़ाना शरीर में जिनको भी शरीर में रख्ट अलपता जिसको अंग्रेजी में कहते हैं एनीमिया फू शरीर में रख्ट की कमी आ गई है किसी भी कारण से फून नहीं बन रहा है शरीर में रख्ट की कमी है उनको सबसे अच्छा है मैंथी का रस और पालक का रस देना शुरू कर देजिए जूस के रूप में दे दीजे बहुत अच्छा काम करता है नहीं तो सीधे पत्ते चबा करके लिए मुक्तरा उनको ये ना खाय तो अच्छा है जिनको ये नहीं खाना चाहिए जिनको बार बार सेंडाज जाने की तकलिफ हो जिनकी लार्ज इंटेस्टाइन थोड़ी सी बढ़ गई हो उसमें थोड़ा एक्सपेंशन आ गया हो उनको पालक और मेथी से बचना चाहिए और और एक लोगों को बचना चाहिए जिनको मूत खड़ा है जिनको भी मेथी और पालक खाने से बचना चाहिए बाकि कोई भी इसको खा सकते है किस्त्री भी खा सकते हैं पुरुष भी खा सकते हैं बच्चे भी खा सकते हैं बड़े भी खा सकते हैं और जिनको संदास नहीं आती है आसानी से पेट साफ नहीं होता है उनके लिए तो सबसे अच्छी आउशद है ये पालक सबसे अच्छी आउशद है पालक की भाजी रोज़ खाईए मैथी की भाजी रोज़ खाईए मैथी की भाजी जितने दिन मिलती है उतने दिन खाईए कम से कम साल में तीन चार महिने तो मैथी मिलती ही है कम से कम साल में 3-4 महीने पालग तो मिलता ही है तो भोजन लंच में पियात और डिनर में एक बार चाहे मैं थी और एक बार पालग नियमित रूप से 3 महीने खाएं तो अगले 9 महीने तक आपके खरीर में बहुत सारी भीमारियां नहीं आएं उसकी गारेंटी ये जो सब्जियां देती है तीन महीने खा लिया तो अगले 9 महीने के लिए फूर सकते तो बहुत अच्छी है सस्ती मिलती है ज्यादा महंगी नहीं है और घर में भी लगा सकते हैं थोड़ा भी आपके पास अगर खेत है घर के आजू गाजू में थोड़ा भी तो वहाँ पर आसानी से पालक लगाए जा सकता है मैती लगाई जा सकते हैं ये मैती और पालक बहुत अच्छे से आउशक के रूप में काम आते हैं उनको जिनको एक बीमारी है दहुमूत्रता दहुमूत्रता मनें बार बार पेशाब जाना बार बार लगवी के लिए जाना बार बार लगवी के लिए जाना एक तास में दो तीन बार लगवी के लिए चले जाएं रात में या दिन में ऐसी बीमारी को बहुमूत्रता करते हैं इस बीमारी की सबसे अच्छी होशद की रूप में ये है पालक और मैथी अद्बुत है आप इस तो उप्योग करें जिनको आपों की रोश्मी कम हो गई हो कम दिखाई देखा है उनके लिए भी ये सबसे अच्छी होशद है पालक और मैथी जिनको सवेरे ही सोते हैं सोकर उतने से बहुत चक्कर आते हो उनके लिए भी ये सबसे अच्छी ओशद है पालक और मेथी शरीर में रक्त के दूशन से कोई बीमारी जिनको बारबार होती हो उनके लिए भी ये सबसे अच्छी ओशद है पालक और मेथी और आखरी जिनको diabetes है उनके लिए तो ये सरवक्तम आउशोद है diabetes के हर एक मरीज को रोज मेथी खानी चाहिए बाजी के रूप में रोज पालक खाना चाहिए जितना ज़्यादा मेथी और पालक की बाजी खाएंगे उतनी जल्दी diabetes आपके शरीर से खतम हो जाए ऐगे चलते हैं एक बहुत अच्छी आउशद ऐसे ही आपके घर में है लेकिन वह स्वेमपान गर में आती है हम शायद उसको गंबले मैं नहीं लगा सकते हैं वह भाजी के रूप में आती है बेंगत, मराठी में क्या कहते हैं? इसका रन, इसका कलर, इसका जो कलर है, वो वाइलेट कलर है, बेंगनी रन है, और पूरी प्रकरती में बेंगनी रन सबसे अच्छा माना जाता है, बेंगनी रन का, वाइलेट कलर का कोई भी फल, अगर आप खाते हैं, तो आप दुनिया में सबसे अच्छा फल खाते हैं, ऐस यहां लेगन यही वाला है इसका कलर वायलेट एक ऐसा भी ग्रीन क्रहका वह जादा अच्छाने उन्कुल अच्छ सबसे अच्छा है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि सूरी के प्रकाश को सबसे जादा अव्शोषित करने की ताकत इसमें है वांगे और सूरी प्रकाश दुनिया में पूरी की पूरी प्रकरती का ब्रह्मांड का उंजा केंदर है इसलिए वांगे की सब्जी मेंगन की सब्जी बहुत अच्छी है बहुत लोगों को यह मन में गहर समझ हो गई है कि वांगे की सब्जी अच्छी नहीं है पादी करती है थोरी भारी होती है ऐसा कुछ नहीं है वांगे की सब्जी आप भर्पेट खाई है ना बादी होती है न कौन सी सबसे खराब तो बागवट रिशी की भाजी में सबसे ऊपर इसका नाम है वांगे का जो सबसे अच्छी भाजी है सबसे खराब भाजी में जो नाम है तो इमली है इमली इमली सबसे खराब भाजी में माना जाता है और सबसे अच्छा ये वेगन या बांगे की सब्जे के आप इसको भर पेट खा सकते हैं और इसका बेस्ट जो कॉम्बिनेशन है बांगे का वो जवारी के साथ जवारी की रोटी और बांगे की सब्जी अगर मिल गई तो सोना मिल गया ऐसा समझ ली दूसरा इसका बेस्ट कॉंबिनेशन है दाजरी दाजरी की रोटी और वांगे की सब्जी गेहूं के साथ इसका दुश्मनी गेहूं के साथ है माने गेहूं की रोटी के साथ बांगे की सब्जी ना खाएं तो बहुत अच्छा है अगर बांगे की सब्जी खा रहे हैं तो इसको जवारी की रोटी के साथ खाएं बाजरी सी रोटी के साथ खाएं और यह मक्की की रोटी के साथ भी खाया जा सकता है गेहूं के साथ सबसे क आप आपके आप्स और जो भाजी आती है उसमें से ऐसी ही एक बहुत अच्छी भाजी है अि को श्राइब आजारा नयुए डिद९ि करने जुलातन ररी होता क्वाशत अस führt कि ये तेस्ट विल्य ये माटर किसी काँ अब तहें रेके वरना उसमें तॉढ़ा डर्ख कोई गो सबस्ऻ कर देशंति-टॉप प्रफ़ेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें इतना ज्यादा टमाटर आप खाएंगे उतनी जल्दी डाइबिशीज कम होगा लेकिन टमाटर वही हो जो मैं आपसे कह रहा हूं देशी टमाटर जवारी टमाटर मिलता नहीं है आप थोड़ा धूंडेगे तो मिलता है मेहना मिलता है देल से मिलता है और आप शेथकरी के साम बोलिये हमको देशी टमाटर चाहिए तो वो देगा अभी शेथकरी नागरिपों को मैं कहता हूं तो वो कहते राजीपड़ कोई डिमांड ही नहीं करता सब देखने में अच्छा टमाटर चाहिए तो यह विदेशी ही है आपको देखना अच्छा ना हो लेकिन क्वालिटी अच्छी हो ऐसा तमाटर देशी है तो आप बोलिये भाजीपाला वाले को वो शेतकरी को बोलेगा शेतकरी उसका वीज लगाएगा वीजा रूपां करेगा तो आपको बिलेगा नहीं तो आपके पास अगर थोड़ी शेती है तो आप इसमें देशी टमाटर जरूर प्लेट निए उन सबीकों टमाटर में काली मिर्च मिलाकर खिलाई तुमाटर काटि ये तक्छा और उसमें काली मिर्च का पाउदर डालके रोज एक प्लेट बरके सुब़े सुब़े किलाई चार महीं अगर लगा कर खिला दिया तो आँखों का चुश्मा उतर जए जह जही इस बहुत आलिए खाली तमाटर खाली मिर्च उसके ऊपर डाल कर कच्छा टमाटर के छोट छोटे फीस काटकर देशी तमाटर के एक प्लेट बर के प्लेट बरने से मतलब मेरा है कि खाने के बाद उनका पेट बर गया बच्छों का अंध्राइब के जिसनी भी बच्छों को चड़े हैं आखों पर अगर टमाटर और खाली मिर्च नियमित रूप से चार माईने खिला दें तो उनके चश्मों उतर जाएं इसे तमाटर का एक और अच्छा सुदू क्यों है कई बार चोटे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको मैं अक्तर देखता हूं डेली का डेली संदा इन दिन बाद, दो दिन बाद, तीन दिन बाद, कई बार ऐसे बच्चे मिर्फास इलाज के लिए आते हैं उनको खाली तमाटर बेशी तमाटर का रस देना शुरू कर देजे, जूस देना शुरू कर देजे, सूप देना शुरू कर देजे, तो रोज का रोज उनका पोट स गृज से तुम हो गया हो सब्सक्राइब मात्रा कम हो गई हो तो regulation Revia नियन में रूप से आप्वा का लिसाने में ऊसके दाना कंगई हो अर इसके बाद आपका लिपिट प्रोफाइल चेक करें तो ट्राइग लिस्राइग कब हो जाए कोलेक्स्टॉल जो खराब कोलेक्स्टॉल है जिसको बैट कोलेक्स्टॉल कहते हैं NDL और BNDL यह बहुत बढ़ गया हो तो चार महीने नियमित रूप से प्लेट भरके करें हैं देखिए प्रकर्पी का कुछ नियम है उसमें से एक नियम हमेशा ध्यान रखिए कि वरक्ष को जब तक स्वयं फल की जरूरत है तब तक वो उसको पकड़ के रखता है जिस दिन उसकी जरूरत पूरी हो जाती है वो ख और एखिए कि अबी मार्थ करिया सुने आशिक फोटो सिं्धसिस प्रकास संचलेशन्ट की करिया मैं तोल के हरे पत्त। और हरे पत्तों के साथ फल जो हरे रंगे हैं वो जोनों मदद करते हैं भूजन बनाने और पेड़ को भूजन की सकलाई होती जब तक पेड़ को भूजन की जरूरत है तक उसके उपर फल हरे रंगे रहते जिस दिन पेड़ को वो भोजन की कमी नहीं रहती ज़रूरत उतनी नहीं रहती वैसे ही वो टमाटर लाल हो जाता है आम पीला हो जाता है और दूसरे फल के रंग बदल जाते है और पट से पेड़ उसको छोड़ देता है फिर वो आपके सामका हो जाता है तो जब तक वो अफ्रक्श के ताम का है, तब तक मत तोड़िये। है जिस दिन वह उसके काम नहीं है वह अपने आफ छोड़ने वाला है, आप उसको उठा लीजे। तो तमाटर को ब्रक्ष तभी छोड़ेगा जब लाल बंका वो हो जाएगा इसलिए तमाटर का माने ही है लाल तमाटर एक और ऐसी ही भाजी है अपने घर में हम चाहें तो उतियोग करें चाहें तो ना करें इसमें मेरा आग्रह नहीं है आपके option के लिए छोड़ता हूँ उस भाजी का नाम है कांदा इसको चाहिए चाहिए कुछ को नहीं चाहिए जो जैन धरम को पालन करते हैं चुस्त वैशनम है उनको ये कांदा नहीं चलता लेकिन जो जैन धरम का पालन नहीं करते हैं उनके लिए कांदा चलता तो मेरे आपक उप्योग करिये चाहें तो छोग दीजे इसके बारे में जानकारी जोग देजेता है। ये कांदा जो है पित्ट को शांत करने वाली सबसे अच्छी और दुनिया। अगर पित्ट खराब है किसी का। पित्ट खराब आप समझते हैं। जैस करना, खट्टी-खट्टी डकार आना, मुँमे पानी आना, सतफ जड़ड़ होना, खाने को पाचन नहीं होना, ये सब पित्ट की तकलिफ है। Woman होना, purity होना, vomited होना, ये सब पिट्ट की तो पिट्ट को सबसे जादा संफलिप करने की ताकट जिसमें है, वो कांडें debid तो कांडा आप चाहें तो खाईे आप बोलेगे पिट्ट शांत करने की और भी दवाइं हैं, बहुत सारी दवाइं हैं, मैं बता दूँ लेकिन कांदा अभी बता रहा हूं, कांदा पित्ट को शांत करने की सबसे अच्छी उश्चड है, पित्ट की खराबी से शरीव जितने भी रोगों में फस्ता है, सब रोगों को ठीक करने की ताकत कांदा में, जैसे गर्मी है, और गर्मी में सन स्टोक हो गया, लू लग गया अब लू के बाद आपको बहुत कुछ तक्लीफ पाने वाली है, वो सबी रोगों में कांदा आपके लिए ओपे होगी, सबी रोगों में, लू लगने के पार, इसी तरह से आखों का एक रोग होता है, जिसको कैटरेक्ट पहते हैं, मोटिया बिंदु, मोटिया बिंदु को वो गलाने की टाकत अगर दुनिया में किसी चीज में है तो वो कांदे की रस में बिना ओकरेशन अगर आपको आखे ठीक रखनी है तो कांदे का रस सपत आँपों में डाले जिन्दगी बर आप चाहते हैं कि आखों को चश्मा ना चड़े और कभी भी आखे आपकी खराग ना है तो कांदे का रस आप अपने आखों में डाले आप में से किसी को भी मोतिया बिन्द हो गया हो और आप नहीं चाहते कि आपका ऑपरेशन हो या आपके पास ऑपरेशन कराने के लिए पैसा नहीं तो आप कांदे के रस से मोतिया बिन्द को गला सकते हैं और आखे ठीक कर सकते हैं इसको कितने दिन लेना है, कैसे लेना है, इसका सूत्र में बता देता ओ, कागज पहनों तो लिख लिजे, क्योंकि ये बहुत काम आएता एक चम्मच पांद्रे कांजे का रस, देखिए कांदा एक ही काम सा है जिसको पांद्रा कांदा कहते हैं यह लाल वाला किसी काम करने है, आउशदीय गुर्ण जो है, वो सफेद प्याज में ही है, पांद्रे कांदे में ही है, लाल वाले में कोई आउशदीय गुर्ण नहीं है, वो तो खाने के लिए आप खा सकते हैं, आउशदीय गुर्ण उसमें नहीं है, आउशदीय गुर्ण एक चम्मच रस ले ली जिए को इसमें लिगुगा रस बिला दीजिए प्रेश्य में यह जी नहीं हुद भीज नहीं होते हैं वह बहुत अच्छा है प्रिष्प इसमें आप मद मिलाती थे लगवग तीन से चार चमच मद और इसी में एक चमच गुलाब जल मिला देचा ये चारों को मिलाकर एक बाटली में भरके रख लिए और खुब अच्छे से हिलाकर एक-एक थे मांख में डाली थे एक महिने लगाकर टाल दिया तो मोतिया बिंधा कंट्व में इजल प्ता कोत प्ते ल चनल जाए गुलाब जल एक चमच मच जतना आपका कांदे का रस उतना इन उतना इन भुकष लेकिन मद इसमे से तीन से चार पॉट गयाती है इसको रूम टेंपरेचर पर भी रखा जा सकता है, जरूरी नहीं है कि हमेशा इसको फ्रिज में रखना, खाली सीधे रूम टेंपरेचर पर रखना, राफ में सूते समय एक एक दो दो थे हम आँख में डालते रहें, एक सवा महिने के बाद आपका मोतिया बिंद कर देगा, और एक बीमारी है आँखों के, जिसको ग्लुकोमा कहते हैं, ग्लुकोमा, ग्लुकोमा मने काला पानी, आँखों में हमेशा काला काला दिखता है, और कुछ दिखता ही नहीं, उनकी भी ये सबसे अच्छे उश्र, और एक बीमारी है आँखों में, जिसको रेटिनल अगर कोई जहन है चुस्त जहन एक तो वो कांदा यूसरे नहीं कर सकते हैं और दूसरा मद नहीं कर्ण। गाय का मुत्र इकठा कर लिजी किसी बाट दे, और उसको रख लिजी, इसी को एक एक थेर्म आंख में डालना, बस, लसी दे स्य को अम्रों गाये माने देश्य गाये, ते सिए गाये का मुत्र होगाई को प्रीकिली, एक एक तेम रूย रात में डालिए बाएं सोते संद। तो एक से सवा महिने में ये ली आपका catwork ठीक कर देगा, सवा दू महिने में glaucoma ठीक हो जाता है, और तीन महिने सपर डालें तो retinal detachment ठीक कर देगा, चार महिने लगाते हा है रडामे तो चश्मा उतार देगा. मर्च हो जाता है या बाहर निकलता है? को ये तरह से फैट वह साही तो वसा जल जाता है जल जाता है तो वहीं अंदरी खत्म हो जाता है दार नहीं निकले जी अगर दगाय बड़ी है जो तीम-चार बार माँ बन चुकी है उस गाय का मुत्र लेंगे तो फ्रीटर करनेंगे और गाय की बच्छडी है तो वो डायरेक्ट भी डाल सकते हैं क्योंकि वो बहुत शुद्ध होता है और काफी कुछ फ्रीटर होके जाता है आखों के रोग में मैंने इस से अच्छी कोरी आउशद अभी तक नहीं देखी वो मुत्र से अच्छी एज़ंट एक्स फ्री, कॉस्ट फ्री साइड इफेक्ट नहीं है और एक्सपाइरी देख कुछ भी नहीं हर गली हर गाओं में उपलग देख और गाओं माता इतनी अदुवत है कि वो कभी भी मुत्र देने के लिए पैसे नहीं लेदे आप दबा लगा दो भर लो लेकिन रखने का है काच्छी बाटली तो काच्छी बाटली में अगर आप इसको भरके रखें ये तो ये कभी भी खराब मी होता द होगो मुत्र दस साल, 15 साल 20 साल 4 rule साल सुरक्षित रखता रहता है उसमें कभी भी जन्त नहीं पड़ता है 2-3 ऐसा कहा जाता है कि गंगा जल में और गाइम नोक्मे कभी जन्त जन्त परते हैं तो इस गोमुत्र का आप भरपूर इस्तेमाल करिए आखों के अब बात शुरू ही है तो आगे और बढ़ता है इसी गोमुत्र का और कहां कहां इस्तेमाल आप कर सकते हैं आँखों में तो करी सकते हैं, एक एक ट्रॉप डालें, एक एक फेंग डालें, कान में अगर कोई भी तकलीफ है आप, कोई भी तकलीफ, लस निकल रही है, दर्द हो रहा है, कान में खुझवी बहुत आ रही है, कुछ-कुछ उसमें फोड़े फुंसी कान में हो गए है, तो एक एक थेंग गोमूत्र कान में डाल सकते हैं, दोनों ही कान में डाल सकते हैं, और एक एक थेंग गोमूत्र छे-साथ दिन ही डालेंगे, तो कान के सब रोग ठीक कर देता है, इसी गोमूत्र को और क्या कर सकते हैं, जिनको दमा है, अस्थमा है, ब्रॉंकियल अस्थमा है, सास बहुत भरती है, इतनी सास भरती है कि दस कदम चलके बैठना पड़ता है, फिर दस कदम चलते हैं, फिर बैठते हैं, इतनी गंबीर हालत जिनकी है, उनको गोमुत्र पीना चाहिए, आधा कप, सवेरे सवेरे खाली पेख, अब आप यह कुछेंगे कि गोमुत्र कैसे थी ह उसमें बात आती है, तो दारू कैसे पीते हैं, उसमें भी दो बात आती है, अगर दारू के बोतल की बोतल की गटक सकते हैं, तो गोमुत्र पीने में क्या तक लेता है, तो कम सकम दारू से अच्छा है, तो जिनको भी दमा है, अस्तमा है, सास भरती है, दम बरता है, अगर सकत आदा कब गोमुत्र पीना शुरू करेंगे तो तीन से सवा की महिने में दम भरना, सांस भरना, यह सब ठीक हो जा है, और गोमुत्र जिनको ट्यूबर कुलोसिस हो गया, टीबी, और कंफर्म है कि उनको टीबी है, डॉक्टर बोलता है कि आपको टीबी ही है, तो मेर आपकी डारेंटी है, मेरी तरफ से आप यह कर लीजे कि सब दवाएं छोड़ दीजे, टीबी की कोई दवा मत आई, बस आधा कप रोज गोमुत्र सबेरे सबेरे पीते जाए, चार महिते के बाद ट्यूबर कुलोसिस जड़ से खतम हो जाएगा, जड़ से, रूट से, जिन बढ़ के रख लीजे, बहुत तीन दिन पुराना भी चलता है, लेकिन ताजा होगा, तो सबसे अच्छा, मैंने पिछले दो साल गोमुत्र के बहुत परिक्ष्यं करके देखें, इवर कुलोसिस के बहुत सारे पेशों जो सहकार की दवा खाते हैं, आपने जगा, वो जगा खाते हैं, आपने अच्छे रिजल्स को डॉट मैं कभी नहीं आते हैं, आपने जवा क्या दोई, मैंने गा इंगा, इनको डॉट्स दिया ही नहीं, इनको तो खाली गोमुत्र के लाए, तो डॉक्तरों को इंट्रस्ट हुआ कि इसमें ऐसा क्या है, एंटी टीबी, इ सीवी आराई लखने, उन्हें इस पे बहुत रिसर्च किया, और उनका ये मानना है, कि ट्यूबर कुलोसिस की दुनिया में आज तक जितनी गवाएं बनी हैं, उनसे बीस गुना ज्यादा ताकतवर हैं बहुंद होते हैं, बीस गुना, डॉक्तर की गोलिया आती हैं, सरकार इस दुनिया में हैं, उन सभी से बीस गुना ज्यादा ताकतवर हैं जाय कमा, ट्वंटी टाइम्स, जिन बच्चों को बालस को दमा हैं, बहुत सारे बच्चों को जनम से दमा होता है, उनको आप एक ही चमच दीजे, बड़े लोगों को आधा कप, छोटे बच्चों को एक चमच, जोदा जाल्टी बच्चों को एक चमच उसको दो चमच तक दे सकते हैं, 14 साल का बेटा या बेटी किसी को बिच, तो आप गोमूत्र अधुद हैं, इसको उपयोग करिए दमामें, अस्थमामें, थूबर कुलोसिस में, ब्रॉंकियल अस्थमामें, इसी गोमूत्र क और प्रयोग है, मैंने बहुत लोगों को देखा है कि उनको इलर्जी होती है, कई लोगों को कई कई चीज से इलर्जी होती है, किसी को धूल से इलर्जी है, किसी को परफ्यूम से इलर्जी है, किसी को से इलर्जी है, किसी को अगरबक्ती के धुएं से इलर्जी है, किसी को कांग्रेस घास से लगी है किसी को किसी से लगी दुनिया में ये जितने लगी वाले लोग है जिनकी सबसे अच्छी गवाह गायव का मूत्र किसी भी एलर्जी के आप मरीज है आप गुमुत्र पी लिए चार महिने लगातार पी लीजेए उसके बाद आप एलर्जी पेस्ट कराइए आपकी तरी किसी भी टरह किले और ये गोमुत्र किन की लिए काम आता है शरीर में तवचा के जितने रोग आते हैं इचियोसिस है, खुजली हो गया, सोरैसिस है, एक्जीमा हो गया फोड़े, फुंसी, ये सब तरह के तवचा रोगों में सबसे अच्छी होज़े दिया है गोमुत्र कैसे करना, मालिश करना इसी, और मालिश करके थोड़ी देप के लिए सूर्य प्रकाश में बैठना और उसके बाद इसना अंदर, बस इतना ही ज्यान रखना है कि जिनको गोमुत्र की शरीर पर मालिश करने की ज़ज़दवा है माने जिनको तवचा का रोग है और गुमूत्र शरीर पर मालिश करना है उनको कभी भी साबुन नहीं वापरना चाहिए किसी भी तरह का साबुन मत लगए तो सारे रोग आपके भुझिली ठीक होगा किसी गुमूत्र का और उप्योग आप कर सकते हैं बालों में अगर बाल बहुत जड़ते हैं गिरते हैं गोमुत्र मालिश पर ये बालों में एक गंदे के बाद बाल दो दीजे एक ही हफ़ते में बाल तूटना बंदो जाए अगर आपको शरीर का कोई बे अंग जहां जॉइंस में है मने जोड़ में दर्द देरा जिसको आप संधी बात कहते हैं बुर्गे दुखना कमर दुखना आप गोमुत्र पी लिजे 15-20 दिन में जोड़ों का सब दर्द चीप कर देए जिनको संदास नहीं आती खुलकर नहीं आती पोट साफ नहीं होता कोहत ज्यादा मल बद्धिता है उनको मेरी विंती है कि गोमुत्र पी लिजे एक अफ़ते में ही पोट बिखुल साफ कर देए इस गोमुत्र का उप्योग करके मैंने अब तक 48 बीमारियों का इलाज किया और अधुद परणाव इसके है और ये 48 बीमारियां अक्सर हमें होते हैं सर्दी है खासी है जुकान है बुखार है सबकी और दो मुत्र है कि दावी तेज गुखार आ रहा हो गोमुत्र दे दीजे एक से सवा गंटे में बुखार उतरना शुरू हो जाए बहुत अच्छी ऑफशर है बस इसमें सावधानी एक ही रखनी है कि गाय का मुत्र मनें देशी गाय का जर्सी का नहीं जर्सी और देशी का अंतर आप सहस्त शुरू है जर्सी गाय के पीट कर खांदा नहीं होता तो इसए सपाटो कर देशी गाय के फीट पर ऐसा श्यूम्ड़ कुख गूमूत्र माने देशी गाय साथ यर्चिया का जो कभी माने पनी है तो वह सबसे अच्छा ऐस लिए और बठीव गश्णी है और काले रंकी है त तो सरवक्तम खालरंप की बचलि अगर है उसका मूत्र चांसर जैसे विमारी को ठीकरणे की थाई कौलेकर हैं और पेट तर्मी के थीन कनसरों में गवयां करके देखा अंग शेक्रती और नाथ आप बोलेंगे कैंसर में खाली गोमूत्र से हो जाता है गोमूत्र के साथ एक छोटी सी आउशद और देनी पड़ते हैं कैंसर में सिर्फ कैंसर में और वो है हड़का रस आमबा हलने ना ताजा उसका रस में और इसलिए अमेरिका की सरकार में वो मूत्र पर पेटेंट करा लिया उनको यह मालूम हो गया और अमेरिका की सरकार में हड़क पे भी पिर्टिंट करा रही है क्योंकि वो कैंसर में उफ्योग हो रही है तो हमारे आईरवेट चिकित्सा के अनुसार जिंदगी की खराब से खराब कोई बीमारी खराब से खराब रोग है आपको कही जानी की जरूरत नहीं है या तो स्वेंपाग घर नहीं तो स्वेंपाग घर के नजदी का जो इलागा है इसी में आपके सभी रोगों के इलाज़ दो सकते एक भी रोग ऐसा नहीं है जिसके लिए आपको कहीं बाहर जाना पड़ा अब पुरा और आगे बढ़ता हूँ जिसी कौमूतर से आप मूढ वयाद बगासीर और भागंडर ती मों झाले को छीक कर सकते जिनको मूढ वयाद है बगासीर है भगंडर है वह रोग जादा कब गोमूतर बी है और उसके एक तास के बाद केले में कपूर रखके खाएं केला है पका हुआ केला उसको काटे और थोड़ा करपूर उसमें रखके केले को खाएं साथ दिन अगर केला और कपूर खा लिया तो आपकी बवासीर खूनी हो या बिना खूनी ठीक कर देगा तंद्रह 17 दिन अजर खा लिया तो मुड़ गया दो बबंदर भी करें लिगन गोमुत्र के साथ ऐसे ही आपके शरीर में रख्त की कमी आती हो रख तल्पता हो जाती हो तो भी गोमुत्र आप उप्योग कर सकते हैं बार बार खासी होती है तस साल पुरानी खासी है पीस साल प वी रोग नहीं है जो गोमुत्र से ठीक ना हूँ इसलिए चरक्षांता है चरक्रिषी में बागवठ्य सहिता में बागवठ्यू रिशी ने गाय मुत्र को ब्रहमानमी की सबसे अच्छी और शोगी कहा है तो आप इसका इस्तेमाल करिए गाय है चालीस गाउं में देशी गाय है मैंने देखा है जोकिन दिन में घूंके कई लोगों के पास बेशी गाय है आपके कास अगर थोड़ी भी क्यापसिटी है तो एक गाय खरीद लीजिए गर के सामने रख लीजिए गर के सामने जगे नहीं है तो कहीं खेत में एक गवशाला बना के सब लोग सामने को रूप से गाय पालब कर सकते हैं इसका मूत्र आपको और सभी के रूप में काम आएगा और दूद भी काम आएगा दूद बचेगा जो जही बनेगा तूद भी बनेगा सब कुछ काम आएगा मेरे अपने गाओं में जहां मेरा जन्म इस्थान है इतर प्रदेश में अलीगर जने में गाय का मूत्र पांसो रुपर लीटर बिख्ता और गाय का दूप संद्र रुपर लीटर रही बिख्ता को बिखता है कि मेरे गाओं में किसी की वी मुट्र जो है खरीदने के लिए इकठा करने के लिए मारा-मारी रहती है क्योंकि गोमूत्र का असरान करके उससे और बनती हैं और भारत के बहुत सारी इस्थानों पर वो बिखती है अगर आप भारत सरकार गोमूत्र के बनाने का लाईसफे देना भी अभी शुरू कर दिया है तो किसी को भी साड़े तीन सो रुपर में लाइसेंस मिल सकता है अगर आप गाय पालते हैं देशी गाय और वो दूद ना भी दे तो भी उसका मूत्र बेचकर आप साल में दो लाख रुपई की आवंदनी कर सकते हैं एक गाय से एक गाय का एक साल का मूठ रिकठ्ठा करें तो दो लाख रुपई की ओशब इससे बनती है और बाजार में आँसानी है इसलिए मेरी सब को विंती है कि गाय पालिए यह स्कूटर और साइकल बेची है और गाय खरे हैं यह स्कूटर मोटरसाइकल कभी भी बंद हो जाए गा आ तो कैसे चलाएंगे आप अभी थोरे दिन में अम्रीका और इरान का युद्ध होने वाला है तो पेट्रोल का भाव सो रुपाइके भी उपर चला जाएगा तो मोटर साइटी कैसे चलाएंगे इसकूटर कैसे चलाएंगे इसी है आप बेच दीजे इनको इसकूटर मोटर साइटी को जितनी जल्डी हो गाय परीब लेजे गाय हमेशा जिन्दा रहेगी और आपको भी जिन्दा रखेंगे और मेरा सब शेतकरी नागरिकों को ये विंदी रहती है कि गाय को कसाई को कभी म कशेजार रूपई में कसाई काठ के उसका मास बेच देता है हर साल हिंदुस्तान में चार कोटी पचास लाग गाय का कसल होता है हर साल सारे चार कोटी और ये सब कतल होने वाली गाय शेतकरी के घर से जाती है कि परी है हिंदु और बोलता है जो माता कीजें और बेचता है गाय कसाई को वह ले जाके काट देता है कतलता है तो पूरे देश को दर वर्शी 15-20 हजार कोटी रुपर का नुपसान होता है गाय कटने से तो अगर सब शेतकरी नागड़कों को ये माहिती हो कि गाय के दूट से जादा कीमती उसका मूत्र है शेतकरी बाई क्या बोलते हैं मुझे वो गते राजीब भाई गाय दूट नहीं देती है अभी क्या करने का बेच दो उसको तो मैं उसको गोलता हूं कि दूट नहीं दे देगा और उसको पालो गया तो मूत्र के रूप में दो लाक रूपए की इंकम आने वाली है तो दीरे-धीरे कुछ गाओं में शेतकरी नागरीकों को ये समझ में आ रहा है वो गाय देच नहीं रहे हैं उसका मूत्र इकठा कर रहा है उससे और बन रही है वह उसको देश वर्की बाजारों में दिक रही है ऐसे कई केंडर भारत में शुरू हुए है आप चाहें तो 40 गाओं में भी तुरू हो सकता है इसके लिए गाय चाहिए बस देशी गाय चाहिए वो दूद दे या ना दे मूत्र देने वाली चाहिए उसका मूत रिकठा करें और 47 आउशद बनाया गोमूत्र गुलावजल पांडरे कांदे का रस और अजरक का रस मने आल का रस और लिंगू का रस यह पांच चीज़ें मिलाते हैं आँख में इतने अच्छे परिनाम है उसके अध्वुत और वह औशदी की पूरे भारत में दिमांड है कोई भी बनाके कहीं भी उस आप गाय को पालेंगे तो साल में जास्ती से जास्ती पंद्र भी सजार का चारा किलाएंगे तो दो लाख रुपई की इंकम तो मूत्र से दे देगे तो आप गाय को नहीं पालेंगे वो आपको पालेंगे तो अगर संभव हो आप मैंसे किसी पे लिए भी तो एक एक गाय जरूर रख लिजे धर के सामने थोड़ी की जगह है तो गाय रख लिजे और नहीं तो आपस में मिलकर एक समीती बना लिजे एक गौशाला बना लिजे कहीं चालीज गाओं के लास पास कोई बड़ा शेथ मिल जाए तो वहां पे गाय रखना शुरू करिए दूद शहर को मिलेगा फेले को और मुत्र की आउशदी बने तो गो मुत्र की आउशदी का कभी भी उपयोगा आप करिए कोई भूका नहीं है कोई साइड इफेक्स नही है किसी भी तरह के कॉंपीटेशन उसमें नहीं है हर तरह से वह अच्छी है और कभी भूका नहीं किसी भी तरह का दोगा आज तक गो मुत्र शरी में मैंने नहीं देखा गंबीर से गंबीर पेशन्ट को मैंने ट्वीट्मेंट दिया है वो मुत्र का कोई दोगा आज तक न तो पहले तो मेरे समझ में आता था विच्पन में अब समझ में आया तो एक दिन मैं सोचता था कि गाय के गले में शंकर भगवान का लिवास है ऐसा बोलते हैं सूट्रमे इसका परिक्षं करके देखो इसका अर्फ क्या है तो मैंने एक जिल सोचा शंकर भगवान का क्या बोह देख पिए हैं उनके गले के नीचे नहीं उतरता तो मैंने मेरे एक गाय को जहर देना शुरू किया दो जन्ने जान बूझकर देखना है कि इस में शंगर वगवान है क्या तो उसको सतब जहर देना शुरू किया और जहर क्या? कौपर सल्के से, मिला थोटा जिसको आपके से, चारे में थोड़ा थोड़ा मिला के देना शुरू किया, और हर दिन में क्या करता था, कि थोड़ा उसको जहर खिलाता था बोजन में, इतना है कि वो बरे भी नहीं, इतना ही, और उसका दूद निकालता था, उस जहर मेंसके सब्सक्राइब Hmm मद्रण मकलब मर गई लेकिन दूदंग मूत्र चेहर में मरने के बाद हम दो इसका किसेक्शन कराए तो हमने देखा कि सारा जहर उसके गले में ही रुका हुआ है तो मने मान लिया कि गाय के गरदन में है शंकर भगवाल का निवास है गाय की क्वालिटी देखिए कि वो जहर खाएगी लेकिन दूद में नहीं आने देगी उसको वो जहर खाएगी मुत्र में भी नहीं आने लेगे इसको इसका माने गाय के गरदन में कोई बहुत बड़ा फीलिटर है जो जहर को रोकने जाहुत तो आपके मन से मैं गलत सम्म हرج नहीं चाहता हम यह समज हमारे मन में हो कि ही इसका मुत्र खराब हो जाएगा कभी चिंता मत कर ये कुछ भी खराब नहीं होता है गाए पॉलितिन खाए या शरीर का खराब से खराब कच्रा जो आप छू नहीं सकते गाए उसको भी खाए तो भी उसके मूत्र में उसके दूद में उसके शेड में कुछ भी जहर नहीं आता गाए अधुत है इसलिए उसको आई सरीखा मानत किसे थी दूसरे जान्वर को भी देश में है आई का धुर्वा नहीं , सिर्फ गाय को भी मशी से अच्छा दूद मशी देए चया अच्छी मशीर长 बशी मौसी है बहुत जल्दी अमराज के पास पोजाएगी आपस गाय के शरीर में ऐसे कुछ हर्मोन से हैं ऐसे कुछ केमिकल से हैं जो किसी भी तरह के जहर को शरीर में ही रोक लेते हैं मूत में दूद में खेल में नहीं जाने देते इसलिए सलग पर ओमने वाली गाय अगर आपको लगता है कि कुछ कच्रा खा रही है उसका मूत्र आपको लेने में मन में कोई हिचक मत रखना है मेरी गारिंटी उसके मूत्र में कुछ तकलिफ नहीं है क्योंकि शहर के लोग मुझे कई बार बहाना ये बनाते हैं याजी वाई हमारे याँ गाय तो है लेकिन कच्रा खाती रहती है इसलिए उसका मूत्र कैसे लेना आप बिल्कुल मत गवराइए वो कितना भी खराग से खराग कुछ खाए आपके लिए वो जहर नहीं देने वाली वो जहर अपने हिस्से में रखती है अमरुत आपको देती है इसलिए उसको आई देती है इसलिए उसका गर्जा आई के बराबर है और इसलिए माना जाता है कि उसमें 33 कोटी देवता है तो गोमूत्र का चिकित्सा के रूप में है भरपूर उप्योग आप करिए मेरा इसके पीछे एक स्वार करें मेरा स्वार किये है कि अगर जादा से जादा लोगों को गोमूत्र चिकित्सा की माहिती है और वो अपने जीवन में उसको उप्योग करें परिनाम उसका बहुत अच्छा निकले तो वो उसका प्रचार बहुत कर सकते और यह जो माउथ पॉब्लिसिटी होती है यह बड़ी जबर्चस्ट होती है तो एक के मुँसे बोला दूसरे के दूसरे के मुँसे तीसरे के तीसरे के यह जो माउथ पॉब्लिसिटी बहुत गहरा असर करती है तो यह गाउं गाउं गली-गली माउट पॉब्लिसिटी शुरू हो जाए गाई के मूत्र के बारे में तो उसका अंतिम परिनाम क्या निकलेगा शेतकरी गाई बेचना बंद कर देंगे क्योंकि अभी वो गाई बेच देते हैं क्या सोचते हैं दूट तो देती नहीं अब उनको पता चलेगा कि भले दूट ना दे मूत्र तो देती है और दो लाग रुपई की इंकम मूत्र से होती है तो दूट से भी जादा कीमती है तो जब शेतकरी गाई को मूत्र के लिए पाल लेंगे तो गाई बिकना बंद हो जाए और गाई बिकना बंद हुई तो कसाई खाने अपने आप बंद हो जाए और कसाई खाने बंद हो गए तो साड़े चार कोटी गाई इस देश की दरवर्ष बचेगी तो गाई की संख्य तो वेल की संख्या भी पर वेल की संख्या बढ़ेगी तो करी को सिसकति करने के लिए तो गेंडे दिन के बाद वो चला भी नहीं पाएगा जब वीजन सो रुपन लीटर हो जाएगा तो बैल से ही खेती करना पड़ा और गाई बैल ढूनों रहे खेती के लिए तो शेयन और मूथ गाई और बैल दोनों का मिलेगा और शेयन और मूथ रोको खत के रूप में उपयोग करें तो रासा नेकहत यूरिया डियटी की जुरूरत नहीं पड़ेगी तो शेतकरी समाज का दरवर्षी तीन लाख कोपी रूपए पचट हो जाएगा जो यूरिया डियेपी में खर्च होता है और मेरा ऐसा सपना है कि हरे एक शेतकरी गायचेशन और मूत्र से शेती करे तो यूरिया डियेपी का जहर शेत में नहीं जाएगा तो वो जहर हमारे अन्ड में भी नहीं आएगा तो अन्न हमको शुद्ध खाने को मिलेगा तो बीमारिया हमारी ऐसे ही सब खतम हो जाए तो हम सुखी हो जाएंगे यह शुखी हो जाएगे हम कितने सुखी हो सकते हैं अगर हमारे शरीर से बीमारिया खतम हो जाए तो दर वर्षी हमारा पांच लाख चालीस हजार कोटी रुपई का खर्चा बचेगा और शेकरी समाच गाय का शिरन और मूत्र डालना शुरू करे तो उनका तीन लाख कोटी रुपई बचेगा मने आठ लाख अस्य हजार कोटी रुपई हर साल देश का बचत हो इतने रुपई से अगर सोना खरीद लिया जाए तो सोना इतना आता है कि भारत की एक एक गाउं की सलक सोने से बनाई जासे माने एक ही वर्ष में भारत फिर से सोने की चलिया बनेगा अगर हमारी गाय बचे तो गाय बचने का विएकी तरीका है कि गाय के मुत्र का प्रचार हो हम सब मिलकर दो मुत्र का प्रचार करें इसका उपयोग करें इस द्रश्टी से मैंने आपको यह महिती दी आप इस महिती का दूसरे लोगों को जादा से जादा देने का काम करेंगे तो गाय का भी भला होगा आपका भी बला होगा और देश का भी बला है हम गव माता की जै बोलें तो गव माता बचने भी चाहिए खाली जै बोलने से नहीं तो गव माता आपकी बचे तो गव माता की जै बोलने का लाग है खाने वाले भी कम होने चाहिए ना, खाने वाले अपने आप कम हो जाएंगे, गाय का मास नहीं खाएंगे, देखिए बात सीदी सी है कि अगर कसाई के हाथ में गाय नहीं गई, तो कटेगी तो नहीं, कसाई के हाथ में नहीं कटे तो मास नहीं मिलेगा, जैसे पीने वाले कही और अगर नहीं मानेंगे तो गांदी जरी अपनाएंगे, उनको भी रास्ते से लाइए, लेकिन ये एक बार चल पड़ेगा, तो बहुत होगा, मैंने मेरे छोटे से गाउं में इसका प्रयोग करके देखा, आज से पंद्रे साल पहले हमारे गाउं की सब गाय कटने के लिए क अगर अगर पहले हमारे गाउं के शेटकरी गाय दूट ना दे तो सब बेचते, जब से हमने गोमुत्र राऊशदी बनाने का केल्डर हमारे गाउं में शुरू किया, उसके बाद से आज तक एक भी गाय कटने को नहीं देख, क्योंकि हर एक शेटकरी को मुत्र का भाव मिल इसकी स्वाभाविक मरत्यू होती है, तो गाय हमारे गाउं में मरती है, लेकिन कसाई के हाथ अपनी जाती, दीरे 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 ऐसे भारत में छोटे छोटे हजारों गाउं हो रहे हैं, जहां गाय के मूत्र का सदुकियों हो रहा है और शबी के रूप में, मेरा आप सब को इन दोगन है कि आप भी 40 गाउं में और इसके आसपास के एरिया में, गो मुत्र का, गाय के दूप का इतना प्रचार करें कि यहां भी एक काम शुरू हो रहे हैं, और यह शुरू हुआ, तो आपका जो भला हो गई, देश्टा उससे भी जादा भला है, गाय के गोबर से ब मच्छर भगाने वाली अगर्वत्टी बनती है, यह जो मच्छर अगर्वत्टी आते हैं बाजार में कच्छुआ चाफ अगर्वत्टी और यह तो सब जहर है, आप यह मत जलाईए, आप गाय का शीन लिए और उसको सुखा लीजे, जब वो सूख जाए, तो उसका वो बना लीजे, क्या दोता है, गवरी, वो बना दीजे, और इसको थोड़ा घी डालके जला दीजे, तो इसमें से जब धुआ निकलता है, सारे मच्छर भाग जाते, और गाय के शेंटी गवरी जलाते समय, उसके ऊपर थोड़ा, सूखे हुए करूल इनके पत्टे डाल जाएं, त खराब से खराब मच्छर भाग जाते, पंद्रही मिनट पर भाग जाते, और इसका असर छे तास रहता, घर में गाय की गवरी आपने जलाई, फोड़ा उसके ऊपर सूखे कडूल इनके पत्टे डाले, पंद्रह मिनट अगर इसका धुआ पूरे घर में भर गया, उसके बा प्रफोजल दिया है बनाके, कि पूरे देश में दरवर्शी मलेरिया आता, और मलेरिया का कारण है मक्छर, और वो मक्छर है, एडीज जिप्ताई, जाती का एक मक्छर है, यही मलेरिया लाने का सहयत है, इसी से बंग्यों आता है, और इसी से वो आता है, चिकन गुनिया, तो अगर हम गाओं गाओं ये अभ्यान चलाएं कि गाई की शेन उसको सुखाईए गवरी बनाईए घी डालके जलाईए थोड़ा उसकर कडू लिंके पत्ते डाल दीजे तो सब गाओं में ये प्रचार अगर हो जाए तो एक चिकनगुनिया से बच जाएंगे मलेरिया से बच गाएंगे तो कि एडी जिप्ताई मच्छर को बगाने की ताकत इस गाई के शेन से निकले हुए धुए में है और उसका बहुत अच्छा उप्योग से और अभी एक उप्योग और करने के लिए एक्सपरिमेंट हो रहा है इस देश में गाई के शेन में से गैस चल सकता है आपने देखा बहुत बार गाड़ियां LGG से चलते हैं जो घर में हम गैस जलाते हैं LPG उसका सिलिंडर कार में लगाए कार भी चलते हैं तो LPG की जगह है गोबर गैस अगर भर्द है जिसको मीथेन गैस कहते हैं उससे भी जाली चलते हैं और वो चला के देखिए मैंने भी देखिए हमारे कई दोस्तों में देखिए दिल्ली में IIT में ऐसी चार गाड़ियां हैं जिन में गाए के गोबर की गैस रोज भरी जाती है और वो रोज दिल्ली में बहुंती है और एक दिन में आराम से धाई 300 km चलती है एक सिलिंडर भरा तो एक सिलिंडर में ल उसी सिलिंडर बर यह साथ किलो तकाते हैं लेकन यह काम उठाइं करते हैं जितना LPG करते हैं आपका LPG का सिलिंडर पांच लोगों के परिवार के भोजन को लगब लग मही महीने तक बना सकता हैं साथ किलो गाएक के शेन से निकलuju बहुंता गैस बर जेंस हैं टायश पस और शेम से गैस बनाए दोनों का देश के लिए सदुफ लोग होता है लेकिन इसमें रुकावट कहां है रुकावट एक ही जगह है इसका प्रचार कम है और इसका प्रचार कोई टीवी चैनल के पास गया कि आप इसका प्रचार करो तो वो कहते है पैसा कौन देगा हमको गो या गाई के शेम का प्रचार करें तो कई से कौन देने वाला गाई तो देने वाली नहीं तो इसलिए उनको इसका प्रचार कर लें में कुछ इंट्रस्ट नहीं है तो मैंने सोचा इसका एक ही तरीका है वाक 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 एंट टॉक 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 तॉक जाएं लोगों को बताएं समझाएं वह अपनी चिकितसा भी करें प्रचार भी करें तो इसलिए मैंने भी आपको थोड़ी जांकरी गुबर वो मुत्र काई के जोटे में निकले मेरे बाऊं मेरे उसका है तो किसी भी जाओं में हो सकता रहा को बहुत चोटा है दो हजार की लोक संध्या पर गाओं उसका में और करक्रदेश ने जूड़ीर। तो मैंने पिछले 5-6 साल गोमूत्र पर गाय के दूद पर गाय के तूप पर जितने एक्सपरिमेंट किये गाय के तूप किये मेरे कम से कम 25-30 एक्सपरिमेंट है जितना पुराना गाय का तूप है उतनी अच्छी आउशदी है अगर कभी आपको दो साल पुराना, तीन साल पुराना, पाच साल पुराना, दस साल पुराना गाय का तूप मिले किसी भी भाव में आप मुझे दे दीगे, मैं खरीदने को त्यार अगर 20 साल पुराना किसी के पास गाय का तूप हो तो सोने के भाव में मैं उसे खरीदने को तयार मिले मुझे क्योंकि ये इतनी अच्छी ओशद है कैंसर जैसे रूग में अद्वुत परिणाम देती है 20 साल पुराना गाय का तूप कैंसर की बीमारी को जड़ से खतन करने की ताकत रखता यह सिर्फ गाय का तूपी रखता नशी कान के इसलिए गएकट तूप गाय का दूप गाय का शेरन गाय का मुत्रिये डिया सबका ज्यादाशे ज़ादा देश में उपयोग हो सदूपयोग हो प्रचार इस द्रश्टी से एक छोटी पुस्तक हमने बनाइई है उसका को दीए वो तिर चौघल हो जाए तो बहुत बड़ा उंतेश है देश का हमारे समाज का किसमें से प्षान होगा चिकित्सा तो होगी ही चयरमा उस्सें ज्यादा बड़ा उतेश है गाय क सतना बंद हो जाए कसाई खाने बंद हो जाए गाय बिकना बंद हो जाए वह हमारे लिए बहुत अब है और अगर गाय कटना बंद हुई तो दर वर्शी देश का 15-20.000 कोटी रुपए सीधे लाव होता है सीधा सीधा तो इस प्रश्टी से मैंने कुछ कहा आपने सुना मैं आपका आभारी अगर आज का जो कुछ मैंने बोला इसमें कोई शंका हो समाधान हो तो अभी पूछे क्योंकि कल मैं बिलकुल अलग विश्व पर बात करूँगा अभी जितना मैंने कहा उसमें कोई शंका हो समाधान हो प्रश्ण हो ज़रूर पूछे तुलसी के पत्ते खाए तो चलेगा लेकिन तुलसी के पत्ते का ध्यानी रखिए कि दाथ से चवाना नहीं कभी गे क्योंकि उसमें बहुत अधिक मात्रा में पारा होता तुलसी के पत्ते खाना है तो चूसते रहे और थोड़ी देर चूसते चूसते उसको निगल जाए अंदर जाने के और नहीं तो तुलसी का रस पत्ते का सबसे अच्छे केले में कापूर बहुत मामूली एक कापूर जिसको आप पूजा में उप्योग करते हैं उसके चार-पांच हिस्से कर दीजिए एक हिस्सा एक केले बहुत मामूली दारी देख़ेए तो आप मुझे कल उसको डिखाई तो मेरा फोन नंबर और पता उनको दे दीजे वो मुझे संपर्ख करें इजिक बार मैं देखनों तो फिर पता सकता है और कोई प्रश्टी पूछें और करेंदे, जिम को बच्कों को ये शिकाईत है, अक्सर बच्छों को ये शिकाईत होती है तो इसकी सबसे अच्छी औषचद है खारिक ऑखर गा खजुर, खजुर को दूद में डालिएं एक गिलास दूद में है तीम चार खजुर डालिएं इसको उबालिए दूट को उबाल के ठेंडा करिए फिर बच्चों को कहिए कि वो जो खजूर है उसको चवा के खाएं और उसी दूट को पी लें खुit भी राग को सूटे समझ तो अगर 15-20 दिन सकत आप में कर दिया तो बच्चों को लगवी राट में होना बंदो जाएब बिस्तर के होना बंदो जाएब की कि डोनों से जो मिले खजूर ख़एए खाऊरिक मिले और खजूर ख़एखाईग पर ख़璧ॡD or हखाएखना मिले तो क्षुवारा क्या समस्केश रूक황 होगाट बाजार में आता निक्समिश के जैसा शुवारा शुखाऊ रुप हाथना निट पूछे परसे वावा उसको पूछे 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 जिनको भी नाक से बहुत पानी जाता है उनकी दो और शदी है एक में पहले बता चुका हूं कि उनको दही में चूना मिलाके खिलाएं रोज 100 ग्राम दही एक ग्राम चूना 15-20 दिन में चीक हो जाएं दूसरे उनकी ओशद है कि गाय का तूप राग को नाक में डाली है सोते समय से एक एक तेम दोनों नाक में तो तीम दिन के बाद ही पानी जाना बन्यों जाएं गाय का तूप इनका सर्दी बहुत होती है चीक बहुत आती है नाक से पानी निकलता है ऐसे किसी भी मरीज को एक एक तेम गाय का तूप राग को सोते समय नाक में डाल लेजाएं नीद बहुत अच्छी आएगी और नाक से पानी निकलना चीक आना सर्दी ये सब बंदोते हैं रहिए मैं आपको एक छोटी सी जानकरी है थी कि ना आयूर्वेड कि किसी भी तरह की दवा मस्तिष्क के कुछ एक हिस्से तक कभी भी नहीं पहुंचते लेकिन गाय के तूप की ताकत यह है कि वह मस्तिष्क के हर हिस्से तक पहुंच जाता है हर हिस्से तक पहुंच जाता है यह अधूत है इस पर अभी रिसर्च कर रहे हैं हम लोग कि ऐसा क्या है गाई के तूप में जो मस्तश्क के उस हिस्से तक भी पहुँ जाता है जहां तक कोई और शभी नहीं पहुँचती इस लिए मस्तश्क की गंबिल से गंबिल कोई बिमारी हो उसमें गोल का गाए का तूप सबसे अच्छा है रात को आप में डाल दीजे एक एक थे वो दिमाग के वहां तक पहुंच जाता है जहां कोई नहीं पहुंचता है बहुत अच्छे परणाम देता है उसमें रोज गाय के मूत्र का एक एक खेम डाली है फिर मुझे बताई है और कोई प्रस्ट नहीं जी जो राप को सोते समय बहुत खर्राटे भरते हैं उनकी भी यह उसद है कि उनको गाय का तूप एक एक दिन लगेगा दूसरे दिन से खर्राटे आएंगे ही नहीं जिनको परलिसिस का जहक्पा आया हुआ है शरीर के किस अंग में आया है तो देखिये लेफ्ट या राइफ्ट तो राइफ्ट में अगर पैरलिसिस का जहक्पा है तो लेफ्ट मावस्थं बाही नाथ में, डावे बाजू की नाथ में गाय का तूप डाले, राइट में है, तो लेफ्ट में है, तो राइट में डाले, तीन-चारवेने सतप तूप डाले होने वाला, कल पर तो होने दो